तो यूटिल्स के अंदर मेरी चार फाइल्स आ चुकी हैं, network utils, open weather JSON utils, sunshine date utils and sunshine weather utils. आप सिंपल क्या कर लेंगे गाइस, जो हमारी ये चारों फाइल्स हैं इसका जो कोड था वो कॉपी कर लेंगे। तो नेट सबसे पहले क्या है हमारी Network यूटिल्स, तो यहाँ पे मैं किस पे आया, Network यूटिल पे आया। एंड कहाँ से कॉपी करना है गाइस हमें, आप चाहो तो पूरी कॉपी कर सकते हो। मैं क्या करता हूँ इसको इंपोर्ट से कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पास पैकेज नेम ऑलरेडी है। आप चाहो तो पूरा भी कॉपी कर लो गाइस, कोई इशू नहीं है एज लॉन्ग एज। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे पब्लिक क्लास से मैं यहाँ पे पब्लिक क्लास से कॉपी कर रहा हूँ क्योंकि मैंने पैकेज नेम कॉपी नहीं किया। जो पैकेज नेम कॉपी करे तो वो ऊपर से कॉपी करे, राइट। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, इसे पेस्ट कर दिया एंड यहाँ पे हमारी कोई एरर भी नहीं आ रही है एंड ये सक्सेसफुली क्या हो गया, कॉपी पेस्ट हो चुका है। कौन सा, Network यूटिल्स। फिलहाल के लिए मैं इसे बंद कर दूंगा एंड इसके बाद किस पे चलेंगे अब हम, यहाँ से Network यूटिल्स भी बंद कर देंगे। इसके बाद हम चलेंगे ओपन वेदर जेसन पे। मैं इसे फिर से यहाँ पे किससे, इंपोर्ट से कॉपी कर लूंगा। कहाँ, पूरी ये सब फाइल आखिरी कर्ली ब्रेसेस तक कॉपी कर लेंगे। और ये कौन सी है, ओपन वेदर जेसन में है। तो यहाँ पे open weather, open weather JSON आ गई। यहाँ पे मैं इसे पब्लिक से कॉपी पेस्ट कर दूंगा एंड आप देख सकते हो इसमें कोई भी कोई एरर नहीं। अच्छा, एक एरर आ रही है, दो एरर हैं, उसमें काफ़ी सारी एरर्स आ गई हमारी गाइस। इसको अभी देखेंगे क्या क्या एरर्स हैं। ओके, इसमें हमारे पास क्या आ रहा है, मेथड कह रहा है कि मेथड क्रिएट नहीं है। इसको अभी फिक्स करते हैं तो इसको बंद नहीं करते क्योंकि गाइस पहले क्या देखेंगे हम, ये देखेंगे कि एरर्स जाने चाहिए हमारी। इसको फाइल को अभी बंद नहीं करते हैं। ओके, कॉपी पेस्ट कर लिया है हमने, लेकिन इसे बंद नहीं करेंगे। फिर हमारी अब ये नेटवर्क ओपन वेदर जेसन वाली कॉपी हो चुकी है एंड इसके बाद क्या आ गया, हमारी सनशाइन डेट यूटिल्स वाली क्लास आ गई है। एंड इसके बाद मैं यहाँ पे इंपोर्ट से फिर से कॉपी कर लूँगा। यहाँ पे आई छूट गया तो एक बार दोबारा कर लेता हूँ गाइस। एंड यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, फिर से एक बार एंड तक कॉपी करना है। मैं यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ एंड इसे बंद कर देते हैं। ये भी कॉपी हो गई हमारी और ये आ गई हमारी सनशाइन डेट यूटिल्स वाली वो। यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, कॉपी पेस्ट कर दिया है। सनशाइन डेट यूटिल्स आ गई। अब अगर आप इसमें देखो, इसमें भी क्या है, हमारी एरर्स हैं, स्ट्रिंग में एरर आ रही है इसमें, तो इसको भी क्लोज नहीं करेंगे हम, यहाँ से क्लोज नहीं करेंगे जब तक ये एरर्स सारी हमारी क्या नहीं होती, दूर नहीं हो जाती। अब हमारे पास आखिरी क्लास है कौन सी, सनशाइन वेदर यूटिल्स। मैं इसको भी यहाँ इंपोर्ट से नीचे तक क्या कर लूँगा, पूरा कॉपी कर लूँगा। थोड़ी बड़ी फाइल है तो इसको पूरा नीचे तक कॉपी करेंगे। तो सिंपली मैं यहाँ से इसे कॉपी कर लेता हूँ एंड एक बार चेक कर लेते हैं हमारा इसमें कुछ छूट तो नहीं गया है। एंड सिंपली मैंने सब कॉपी कर लिया, थोड़ी सी बड़ी फाइल थी एंड सब कॉपी हो गया। आप सिंपल किसमें जाते हैं, अपने सनशाइन वेदर यूटिल्स में जाके इसे क्या कर देंगे गाइस, कॉपी पेस्ट कर देंगे। एंड यहाँ पे हमारी क्या आ गई, एरर्स आ गई बहुत सारी, टू बी एग्जैक्ट 85 एरर्स हैं। ओके, कुछ ज़्यादा ही एरर्स हैं। तो ये तो आ गई गाइस हमारा जो कॉपी करने का था वो सब हो चुका है यहाँ पे। एंड इसे मैं बंद कर दूंगा। अब इसकी अभी मैनिफेस्ट फाइल देख लेंगे गाइस, क्योंकि अभी मैनिफेस्ट फाइल नहीं देखी थी, तो इसे अभी खोल के रख लेते हैं एक बार।
ताकि हम इसे बाद में देखें। अब इसे मिनिमाइज कर देंगे एंड अब क्या करते हैं, जो हमारा रिसोर्स फोल्डर था उसको कॉपी कर लेते हैं। एंड गाइस इसको आप सिंपल क्या कर सकते हो, जो मैंने लिंक दिया था आप उससे डाउनलोड कर लेना, इस चीज़ को मत भूलना। सिंपल अब क्या करेंगे, ऐप में जाएंगे हम, और ये कौन सा फोल्डर है गाइस जो मैंने डाउनलोड किया है ऑनलाइन, मैंने गिटहब का लिंक दिया है, उससे डाउनलोड करके आप सिंपल यहाँ पे सोर्स पे जाके हमारा किस पे जाना है, अब हमें मेन पे जाना है। मेन पे जाके रिसोर्स फोल्डर पे जाके सिंपल जो हमारा पूरा रिसोर्स है, क्योंकि अगर आप इस वक्त देखोगे हमारे ऐप में रिसोर्स में कुछ नहीं है, राइट। ड्रॉएबल में देखोगे सिर्फ दो आइकन है, Layout में भी अभी सिर्फ जो डिफ़ॉल्ट हमारी Layout फाइल बनी है वही है, मैप मैप में भी जो डिफ़ॉल्ट आइकन होते हैं वही है, एंड वैल्यूज़ में भी हमारे पास कलर्स एंड स्ट्रिंग है। तो इसे अभी बंद कर देते हैं फिलहाल। अभी फिर से किस पे चलते हैं, हमारा जो सॉफ्टवेयर था, जो हमारा फोल्डर था कौन सा, सनशाइन जो हमने डाउनलोड किया था उसका रिसोर्स फोल्डर। तो इसको मैं क्या कर लूँगा, पूरे उसको कॉपी कर लूँगा सिंपल, एंड यहाँ से कॉपी करके इसे बंद कर दूंगा। एंड अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा ऐप है कौन सा, सनशाइन वाला, जिसमें हमने सारी कॉपी करे हैं, सिंपल इसके रिसोर्स फोल्डर पे जाके राइट क्लिक करके शो इन एक्सप्लोरर कर देंगे। एंड शो इन एक्सप्लोरर जैसे करेंगे तो इसकी रिसोर्स डायरेक्टरी खुल गई यहाँ पे हमारे पास। इसे ओपन करेंगे, सिंपली यहाँ पे क्या कर दूंगा मैं, कॉपी पेस्ट कर दूंगा क्या, जो मैंने वहां से बाहर से जो मैंने डाउनलोडेड फोल्डर था उससे जो कॉपी किया था, तो यहाँ पे मैंने सिंपल कॉपी कर दिया है। एंड यहाँ पे क्या है, मेरे पास आ जाएगी कि replace the files in destination, वो मैं कर दूंगा। एंड यहाँ पे हो गया हमारा कंप्लीट। अब मैं इसे फोल्डर को बंद कर दूंगा। एंड गाइस अब आप देखो जो हमारी एरर्स थी मैजिकली क्या हो गई, सारी दूर हो गई हैं, राइट। सारी एरर्स क्या हो गई, फिक्स हो गई हैं। हमारी सनशाइन में भी जितनी एरर्स थी ये भी दूर हो गई, ओपन वेदर उसमें भी अब कोई एरर नहीं है। तो हमारी जितनी एरर्स थी वो सब हो चुकी हैं खत्म। एंड गाइस ये वाली बेसिकली ये वाली जो यूटिल्स वाली फाइल है, डेटा वाली फाइल है, अगर आप देखोगे इसमें कोई भी मेथड या कुछ भी जो भी है सब क्या है, सब फेडेड आउट है, क्योंकि अभी तक हमने किसी का कहीं पे कोई यूज नहीं करा है। ये अभी हम क्या करेंगे, यूज करेंगे, ये सिर्फ हमने रॉ के लिए रख रखा है। आगे इसको देखेंगे कि क्या क्या लिखा हुआ है। एंड एंड ये बेसिकली है क्यों गाइस, ताकि हमारा छोटी छोटी चीज़ों में टाइम वेस्ट ना हो। फिलहाल हमें क्या समझना है, कॉन्सेप्ट समझना है, कंपोनेंट समझना है किसके, एंड्रॉइड स्टूडियो के, ताकि कौन से कंपोनेंट्स हम एंड्रॉइड स्टूडियो में मर्ज करेंगे। एंड कंपोनेंट्स हमें सॉरी एंड्रॉइड स्टूडियो के नहीं, ऐप के समझना है कि कौन से कंपोनेंट हम जो एक साथ यूज करेंगे। तो वो कंपोनेंट सीखना हमारा अभी क्या है, मेजर वो है। तो हम इन चीज़ों पे इतना वो नहीं करेंगे अभी। एंड अभी बहुत कोडिंग टास्क है गाइस इसमें, ऐसा नहीं है। तो अब किस पे चलते हैं गाइस, अपने आगे कॉन्सेप्ट्स पे चलते हैं। इससे अब क्या बेनिफिट हुआ, हमारे दोनों ऐप क्रिएट हो गए। अब हमें गाइस इसमें कोई कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एंड एक चीज़ और, इससे जाने से पहले एक बार मैनिफेस्ट और चेक कर लेते हैं अपना कि यहाँ पे सनशाइन ही शो कर रहा है, ओके। एंड यहाँ पे लॉन्चर हमारा सही लगा हुआ है। एंड यहाँ पे हम एक बार इस पे देख लेते हैं। एंड यहाँ पे बिल्कुल एग्जैक्टली सेम वर्क कर रहा है गाइस।
Okay, so we are done. किस पे चलते हैं गाइस, अपनी एक्सरसाइजेस पे चलते हैं। एंड अपनी फर्स्ट एक्सरसाइज हम किससे शुरू करेंगे, टॉय ऐप में शुरू करेंगे। तो मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और कौन सा ऐप खोलूंगा, अपना टॉय ऐप, क्योंकि सबसे पहले जो उसमें हमें चेंजेस करने हैं वो देख लेते हैं कि गाइस कि क्या क्या हमें चेंजेस करने हैं। सो गाइस हम आ गए हैं किसमें, टॉय ऐप में। एंड इसमें हम कुछ फंक्शनैलिटी देखेंगे जैसे स्क्रॉल व्यू, फ्रेम Layout और कुछ और चीज़ें। हम ज़्यादा इसकी डेप्थ में नहीं जाएंगे क्योंकि गाइस हम इन वाले ऐप्स को कैसे करेंगे, एक्सरसाइज बाइट करेंगे। अभी हम तीन या चार एक्सरसाइजेस में एक साथ करेंगे और फिर हम किस पे स्विच कर लेंगे, अपने दूसरे ऐप पे, फिर उसकी एक्सरसाइज करेंगे ऐसी, क्योंकि हम क्या समझेंगे, पहले एक कंपोनेंट समझ लिया हमने, फिर उसके बाद मैं एक दूसरे ऐप से आपको दूसरा कंपोनेंट समझाऊंगा, फिर उन्हें मर्ज करना देखेंगे। तो इस तरीके, इस लॉजिक से हम जो ऐप्स में है गाइस, हम क्या एक्सरसाइज बाय एक्सरसाइज चलेंगे। ये वाले जो हमारा स्टडी वो होने वाला है सेशन, ये थोड़ा हमारे जो पुराने वाले सेशंस जो अभी तक हमने करे थे, चाहे वो Beginner में, जैसे भी हमने Beginner में, चाहे वो गाइस यूजर Input हो या मल्टीपल स्क्रीन हो, तो उसमें थोड़ा सा डिफरेंट था और इसमें अब थोड़ा सा डिफरेंट होगा हमारा क्या पढ़ने का तरीका। तो फिलहाल अभी क्या कर लेते हैं, हमारा यहाँ पे देख लेते हैं गाइस हमारी layout file and bit by bit build करेंगे एंड देखेंगे इसमें क्या क्या चेंजेस हमें करने हैं। सबसे पहला जो चेंज करना है यहाँ पे, अगर आप टू डू लिस्ट में देखो गाइस, तो हमें क्या करना है, जो फ्रेम Layout है उसमें चेंज करना है इसे, किसको, कॉन्स्ट्रेंट Layout को, राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सिंपल जो हमारा कॉन्स्ट्रेंट Layout है इसको हटा दूंगा एंड यहाँ पे क्या लगा देंगे हम, फ्रेम Layout। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा फ्रेम Layout एंड सिंपली यहाँ पे क्या हो गया, चेंज हो गया क्या हमारा फ्रेम Layout। तो जो पहला टू डू था हमारा ये हो गया है, तो इसे क्या कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ। अब गाइस बेसिकली ये वाली सारी चीज़ें हमें क्या दोबारा सेट करनी है। यहाँ पे हमारे पास टू डू है कि सारे एट्रीब्यूट्स हटाने हैं, डिफॉल्ट टेक्स्ट हटाना है, टेक्स्ट व्यू को 16 डीपी डीपी देनी है और टेक्स्ट साइज क्या है हमारा 20 एस पी। ओके, तो सिंपल मैं ये जितना भी टेक्स्ट व्यू है, क्योंकि फ्रेम, और गाइस जिन लोगों को फ्रेम Layout के बारे में नहीं पता है, frame layout basically single view को या सिंगल चाइल्ड व्यू को शो करता है और इसमें क्या होता है, ओवरलैपिंग भी हो सकती है किसकी व्यूज की, एक के ऊपर एक, लेकिन जो चाइल्ड व्यू होगा वो शो एक ही होता है किसमें, फ्रेम Layout में। एंड यहाँ पे सिंपल इसे भी डिलीट कर देते हैं। अब क्या कर लेते हैं, एक अपना टेक्स्ट व्यू ले लेते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल क्या ले लेता हूँ, एक टेक्स्ट व्यू ले लेता हूँ। और मैंने पुराना वाला टेक्स्ट व्यू क्यों यूज नहीं करा, क्योंकि गाइस वो ऑलरेडी किसका था, कॉन्स्ट्रेंट का था, उसमें उसके एट्रीब्यूट्स भी थे, राइट। अब हमें उसके एट्रीब्यूट्स भी चेंज नहीं करने थे। अब हमने सोचा कि सीधे क्या कर लेते हैं, स्टार्टिंग से ही उसमें चेंजेस कर लेते हैं। एंड इन दोनों का क्या कर लेते हैं, हम रैप कंटेंट कर लेते हैं। एंड एक चीज और, इसकी जो आईडी है ये भी क्या कर देता हूँ मैं, रिमूव कर देता हूँ, मुझे इसकी भी जरूरत नहीं है अब फ्रेम Layout के लिए। यहाँ पे पहले इसका टैग बंद कर देते हैं। और इसमें क्या था गाइस, हमें पैडिंग ऐड करनी थी, चारों साइड में पैडिंग ऐड करनी है, तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, 16 डीबी पैडिंग दे देंगे। टेक्स्ट साइज क्या दे देंगे यहाँ पे 20 SP। तो ये क्या था, हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज थी जिसमें हमने, हमें क्या करना था, सिंपल फ्रेम Layout ऐड करना था। एंड अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे जो हमारा फ्रेम Layout है, राइट, वो क्या है, एक पूरा टेक्स्ट व्यू, एक पूरा चाइल्ड व्यू है। और जो हमारा फ्रेम Layout है उसमें जो टेक्स्ट व्यू है गाइस वो क्या है, एक व्यू जो है वो ये है। अब हमारे इसमें दूसरा वो क्या है एक्सरसाइज की गाइस, हमें जितने भी यहाँ पे टॉयज, अगर आप यहाँ पे देखो टॉय बॉक्स में, तो ऑलरेडी इस वाली क्लास में हमने एक मेथड क्रिएट कर रखा है जो क्या ले रहा है गाइस, रिटर्न क्या दे रहा है, सारे टॉयज के नेम दे रहा है, राइट। इसमें सारे क्या है, ऑलरेडी सारे टॉयज के नेम एडेड है। अब मैं इन सीधा टॉयज को डिस्प्ले भी करवा सकता हूँ किसमें, अपने लिस्ट व्यू में। तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे इस वाले टेक्स्ट व्यू में हमने ऑलरेडी देख रखा है गाइस कैसे हम यूज कर सकते हैं सिंपल लिस्ट व्यू का या टेक्स्ट व्यू का टेक्स्ट डिस्प्ले करवाने में, राइट। तो मैं यहाँ पे इसका यूज कर लूंगा। तो इसके लिए मैं क्या यूज कर सकता हूँ, आईडी यूज करनी पड़ेगी क्योंकि हमें रेफर करना पड़ेगा ये। अब क्या करेंगे गाइस, डिस्प्ले करना है हमें किसको, टॉयज को। तो यहाँ पे मैं क्या ले दूंगा, display toy TV toy names. और मैंने बेसिकली यहाँ पे आईडी क्यों दी, ताकि मैं इसे अपने जावा फाइल में यूज़ कर सकूँ गाइस। अब मैं किस पे चलेंगे, अपने जावा फाइल में चलेंगे एंड किसमें चेंजेस करेंगे, अपने ऑन क्रिएट में करेंगे, क्योंकि हमें चाहिए कि जैसे ही हमारा ऐप खुले हमें सारी लिस्ट दिख जाए। अब सबसे पहले क्या डिक्लेयर कर लेते हैं, एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं किस टाइप का, टेक्स्ट व्यू टाइप का, जो हमें क्या शो करेगा, इस जो हमारा टेक्स्ट व्यू है, कौन सा वाला जो हमने अभी क्या करा है, इनिशियलाइज बनाया था टेक्स्ट व्यू, राइट। अब मुझे इसे ग्लोबल बनाना है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इसे मैं कहीं पे भी यूज कर सकूँ। तो सिंपल मैं इसे क्या बना लूंगा, ग्लोबल कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे क्या ले लूंगा, प्राइवेट, और किस टाइप का है ये, टेक्स्ट व्यू टाइप का बनाऊंगा। एंड सिंपल इसे लिख दूंगा M toys list text view, okay. तो ये क्या बना दिया हमने, एक वेरिएबल बना दिया है किस टाइप का, टेक्स्ट व्यू टाइप का, जो क्या होल्ड करेगा, इसकी आ, सारे जितने भी टॉयज की लिस्ट होगी वो हैंडल करेगा। अब जो हमारा टेक्स्ट व्यू है हमें उस पर सेट करना है, किस पे, जो हमने ये वेरिएबल सेट करा है, राइट। क्योंकि कहीं ना कहीं तो जो लिस्ट है वो कहीं ना कहीं टेक्स्ट व्यू में तो शो करेगी। तो यहाँ पे कमेंट ऐड कर देता हूँ मैं, किस में शो करवाना है हमें, टेक्स्ट व्यू में, और कौन सा है हमारा एम टॉय टेक्स्ट व्यू। तो यहाँ पे क्या कास्ट कर देंगे, कास्टिंग कर देंगे हम, एंड सिंपली यहाँ पे क्या आ जाएगा, टेक्स्ट व्यू आ जाएगा, and find view by ID आ जाएगा यहाँ पे गाइस हमारा, और सिंपल में आर डॉट I D dot क्या आ जाएगा, टीवी टॉय नेम। तो जो हमारा टेक्स्ट व्यू था उसको मैंने यहाँ पे रेफरेंस देके सेव करवा दिया किसमें, M toy list text view में। अब एक चीज और गाइस, मैंने कभी आपको ये नहीं बताया कि हम यहाँ पे आर डॉट I D क्यों लिखते हैं। तो बेसिकली गाइस ये जो आर आर होती है ये भी क्या होती है, एक क्लास होती है, आर क्लास कहते हैं इसे। एंड आर क्लास बेसिकली किस लिए होती है, रिसोर्सेज के लिए होती है।
एंड बेसिकली ये क्या रिकॉग्नाइज करती है कि हम कौन सी फ़ाइल पे रेफर कर रहे हैं, क्योंकि रिसोर्सेज में खाली ऐसा नहीं होता टेक्स्ट फ़ाइल ही है। हो सकता है इमेज फ़ाइल हो हो सकता है गाइस ऑडियो फ़ाइल हो हो सकता है वीडियो फ़ाइल हो हो सकता है मैनिफेस्ट से रिलेटेड कोई फ़ाइल हो लॉन्चर हो राइट तो ये सारी किस चीज़ का हिसाब रखता है? आर क्लास जितने भी हमारे रिसोर्सेज यूज़ हुए हुए होते हैं हमारे ऐप में ही उसका रिकॉर्ड करता है। तो सिंपल हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, जब आर डॉट आई डी दिया तो क्योंकि Layout भी हमारी किसमें इंक्लूड होता है रिसोर्स में ही इंक्लूड होता है तो आर क्लास में इंक्लूड होता है। तो इसलिए हम रेफरेंस हमेशा किससे देते हैं? आर डॉट आई डी क्योंकि हमने किसमें Layout में दिया है आईडी के बेसिस पे तो बेसिकली आर क्लास क्या करती है? फाइंड करती है कि अच्छा आईडी हम कहाँ पे रेफर करेंगे हमेशा? कहीं ना कहीं क्लास में तो जितनी भी आईडी टाइप के हमारे होंगे रिसोर्सेज वो क्या दिखा देगा यहाँ पे? शो कर देगा। तो ये क्या होता है? इसका एक लॉजिक होता है कि कैसे हिसाब से हम शो करवाते हैं। अब मैं क्या करना है गाइस हमें हमें जितने भी जो डिस्प्ले करवाने के लिए जो हमारे टॉय बॉक्स वाली क्लास में हमने क्या नेम डिस्प्ले करा सेव करवाए थे किसके? यहाँ पे ऑलरेडी हमने एक स्ट्रिंग टाइप का वो बना रखा था एरे मेथड जिसमें क्या है, सारे नेम स्टोर है। अब मुझे किसमें लेना है? एक एरे में शो करवाना है। तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, एक स्ट्रिंग ले सकता हूँ जिसमें मुझे स्टोर करवा सकता हूँ ये। तो मैं यहाँ पे स्ट्रिंग टाइप की एक एरे बना लूँगा और इसका नाम क्या रख दूँगा? टॉय नेम टॉय नेम्स रख देंगे। एंड अब क्या करेंगे, क्योंकि नेम हमारे कौन सी क्लास में थे? टॉय बॉक्स में थे। तो सिंपल मैं टॉय बॉक्स से मेथड यूज़ कर सकता हूँ गेट टॉय नेम्स राइट तो यहाँ पे गाइस क्या हुआ? बेसिकली मैंने मेथड यूज़ करा क्या करने के लिए, जितनी हमारी लिस्ट थी उसमें रिटर्न क्या आ रही थी? पूरी लिस्ट आ रही थी इसकी। अगर यहाँ पे आप देखो स्ट्रिंग में मैंने क्या ऑलरेडी एक पूरा सेव कर रखा था एरे तो यहाँ पे बेसिकली मैंने उसे किसमें, कौन सी एरे में स्टोर कर दिया? आप कौन से वेरिएबल में? टॉय नेम वाली एरे के वेरिएबल में मैंने स्टोर कर दिया है ओके तो यहाँ तक होपफुली आपके समझ में आ गया एंड गाइस इस चीज़ का इशू मत लेना कि यहाँ पे क्या हो रहा है, क्योंकि कई कॉन्सेप्ट्स हमारे ऐसे हैं, जैसे अभी हम सारे कॉन्सेप्ट इस पर अप्लाई नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा एक दूसरा ऐप है सनशाइन ऐप जिसपे हम ऐसा करेंगे गाइस थोड़ा यहाँ से स्विच करेंगे, कुछ कॉन्सेप्ट उस पर सीखेंगे, फिर उस कॉन्सेप्ट दोबारा इस पर अप्लाई करेंगे। इसीलिए मैंने आपको दोनों ऐप एक साथ इंपोर्ट करवाया अलग अलग नहीं करवाया, वरना फिर कंफ्यूजन होता आपको। तो गाइस एक साथ करके अब क्या करेंगे हम, एक साथ स्विच करते रहेंगे दोनों के बीच में, जिसकी हमें फंक्शनैलिटी जिसकी समझ में आती रहेगी। गाइस क्या करना है, मुझे इटरेट थ्रू करना है पूरी एरे के थ्रू राइट क्योंकि मुझे चाहिए जो मेरा टेक्स्ट व्यू है उसमें क्या हो जाए अपेंड हो जाए, क्या हमारे जो नेम्स हैं एरे के। तो उसके लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, फॉर लूप यूज कर सकते हैं एज यूजुअल। तो यहाँ पे मैं क्या यूज करूंगा गाइस, फॉर लूप का शॉर्ट हैंड यूज करेंगे। यूजुअल वाला फॉर लूप यूज ना करके शॉर्ट हैंड वाला फॉर लूप यूज करेंगे। और यहाँ पे मैं क्या ले लूंगा, एक स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल ले लूंगा टॉय नेम के नाम से, एंड इसे यूज करेंगे। इसमें क्या डाल देंगे हम, टॉय नेम्स। एंड यहाँ पे क्या हो गया हमारा, ये डन हो गया। और सिंपली अब मैं क्या कर दूंगा, इसे अपेंड कर दूंगा। तो जो हमारी कौन सी थी एम टॉयज लिस्ट टेक्स्ट व्यू थी, सिंपल मैं उसे अपेंड कर सकता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे क्या करा हमने, अपेंड, और अपेंड किसमें करना है हमें, टॉय नेम में ऐड करना है। तो ये क्या आ गया हमारा टॉय नेम। एंड इस चीज़ का गाइस ध्यान रखना, जो हमने ऊपर टेक्स्ट व्यू डाला था वो किसमें डाला था, M toy list list text view में, राइट, जो हमारा टेक्स्ट व्यू था। फिर उसके बाद जो मैंने एरे जिसमें डाली थी सर मेथड के थ्रू जिससे हमें मिले थे सारे नाम, वो मैंने डाले थे टॉय नेम्स में। और जो शॉर्ट हैंड में मैंने यूज करा है नेम्स नहीं है, नेम है, ओके। एंड टॉय नेम्स से किस में जा रहे हैं, टॉय नेम में जा रहे हैं, अपेंड हो गए। एंड अब क्या कर देंगे, बैक स्लैश एन यूज कर लेंगे, किस लिए गाइस, ताकि जब हमारा एक वो अपेंड हो तो उसके बाद थोड़ी सी हमारे के पास स्पेस दिखे, राइट। इसको थोड़ा सा हम बाद में जैसे जैसे आगे कोर्स में बढ़ेंगे गाइस, इसका भी एक बेटर तरीका देखेंगे कि कैसे हम इस चीज़ को इंक्रीज करवा सकते हैं अपने डिस्प्ले को। तो गाइस यहाँ पे हो गया हमारा डिस्प्ले हो गया है क्या, जितने भी हमारे नेम्स थे। अब एक चीज़ और गाइस, अगर किसी को ये शॉर्ट हैंड नहीं पता है कि ये जावा में हम शॉर्ट हैंड कैसे यूज़ करते हैं एंड ये लूपिंग कैसे चल रही है इसमें, तो मेरी जावा क्लास पे रेफर कर सकता है, specially short hand for loop conditional operator पे। मैंने उसे यहाँ पे बहुत डिटेल में समझाया कि ये हम कैसे यूज करते हैं, कैसे वर्क करते हैं। बहुत बेसिक है गाइस ये चीज़, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब इसके बाद गाइस किस पे चलते हैं, अपने Layout पे चलते हैं। हमें एक चीज़ और चाहिए, क्योंकि अब हमारे जो टॉयज हैं गाइस बहुत सारे टॉयज हो जाएंगे, राइट। तो इसमें एक चीज़ और करते हैं, स्क्रॉल और ऐड कर देते हैं, स्क्रॉल व्यू, ताकि हम अपने, अ, जो हमारे जो टॉयज हैं उसको स्क्रॉल भी कर सकें लिस्ट को, ओके। तो यहाँ पे स्क्रॉलिंग ऐड कर देते हैं एंड सिंपली मैं स्क्रॉल व्यू ऐड कहाँ करूँगा, टेक्स्ट व्यू से पहले। तो यहाँ पे सिंपल क्या आ गया, मेरा स्क्रॉल व्यू आ गया एंड ये आ गया स्क्रॉल व्यू। इसके विड्थ को तो गाइस क्या करेंगे हम, मैच पेरेंट करेंगे, उतना ही चौड़ा होना चाहिए, लेकिन जो इसकी हाइट होगी वो क्या होगी, रैप कंटेंट होगी। एंड सिंपली इसका हमने यहाँ पे एंगल ब्रैकेट बंद करके एंड इससे क्या कर लेते हैं, कट कर लेते हैं स्क्रॉल व्यू के एंड टैग को, एंड कहाँ प्लेस करेंगे हम, यहाँ पे। तो यहाँ पे गाइस हमारा क्या पूरी हो गई, लिस्ट दिख गई हमें अपने टॉयज की, एंड स्क्रॉल व्यू भी ऐड हो गया, हम उसे स्क्रॉल भी कर सकते हैं। तो अपना ये यहाँ तक रखेंगे हम जो अपना ऐप था। अब इसके बाद किस पे चलते हैं गाइस, सनशाइन पे चलते हैं, उसमें कुछ कॉन्सेप्ट समझेंगे, फिर दोबारा इस पे आएंगे। एंड एक चीज़ और गाइस, बहुत लोग मुझसे एक क्वेश्चन पूछ चुके हैं कमेंट्स में भी एंड पर्सनली भी कि सर हम कॉन्स्ट्रेंट Layout क्यों यूज़ नहीं करते, राइट। क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हो, जैसे अगर मैंने फ्रेम Layout यूज़ करा तो कई लोग ये कहते हैं सर उसमें प्लेसमेंट भी ज़्यादा इजी होती है। अब गाइस जो हमारा कॉन्स्ट्रेंट Layout होता है, जो अगर आप इंडस्ट्री स्टैंडर्ड देखो तो एक्चुअली इंडस्ट्री स्टैंडर्ड आता कॉन्स्ट्रेंट Layout ही है। किसमें अगर बाय डिफॉल्ट देखो आप, कॉन्स्ट्रेंट Layout हमारे किसमें आता है, एंड्रॉइड स्टूडियो में आता है। लेकिन हम कॉन्स्ट्रेंट Layout 90% टाइम क्यों यूज नहीं करते हैं, क्योंकि हमें जो अपना Layout चाहिए होता है गाइस, वो क्या चाहिए होता है, रिस्पॉन्सिव चाहिए होता है। जबकि आप कॉन्स्ट्रेंट Layout में आप थोड़ा टेक्निकली सोचो कैसे वर्क करता है, आपने उस पर आइकन उठाया और प्लेस कर दिए एक एक जगह, राइट। अब गाइस कहीं जा एक तो दो इश्यूज होते हैं, एक तो जहाँ फिक्स Layout हो गया वहाँ पे हम कांस्टेंट Layout यूज़ करते हैं, लेकिन वहाँ पे भी एक इशू ये है, अगर आपने ओरिएंटेशन चेंज कर ली, अब आपने फिक्स बनाया है उसे, तो हो सकता है आइकन जहाँ पे आपने पोर्ट्रेट मोड में उसे प्लेस करा हो, जब आप उसे लैंडस्केप में करोगे तो वहाँ पे लोकेशन चेंज हो जाएगी, लेकिन वो चीज़ फिक्स करी जा सकती है और फंक्शनैलिटी से। बट फिर भी हम 90% टाइम कांस्टेंट Layout यूज़ नहीं करते। क्यों? क्योंकि गाइस वो एक literal, how should I से, लिटरल Layout है, वो फिक्स्ड है। अब आप सोचो जो हमारा Layout होना चाहिए, हमें चाहिए कि वो क्या हो, रिस्पॉन्सिव हो, चेंज हो जाए, अडेप्ट कर ले, चाहे वो स्क्रीन का साइज हो, चाहे वो गाइज, आ, कोई चेंजेस हो रहे हो उसमें टेक्स्ट व्यू में, उसके हिसाब से चेंज हो जाए। अब अगर गाइज यही चीज़ कांस्टेंट Layout में हो, अगर कांस्टेंट Layout में अगर आपने बना लिया, एक फ़ोन के लिए बना लिया है किसी एक स्क्रीन साइज के लिए, ओके, जैसे मेरा नेक्सस 5 यहाँ पे इमुलेटर लगा हुआ है, तो इसमें तो सही रन होगा। अब यही मेरा कोई और फ़ोन हो जाए तो गाइस वही वाला जो कांस्टेंट Layout है वो क्या हो जाएगा, क्योंकि गाइस उसकी जो वैल्यूज़ हैं वो फिक्स हैं, तो वो और फोन्स पे जाके क्या दे सकता है, उसके आइकन स्क्रीन से बाहर निकल सकते हैं एंड भी कुछ और प्रॉब्लम्स हैं। तो इसलिए हम अपने ऐप को हमेशा क्या रखते हैं, थोड़ा रिस्पॉन्सिव रखते हैं Layout को, कि वो कोई भी गाइस ऐसी वाली इशू ना हो, क्योंकि कई आप 90% कहीं ऐप में यूज़ करोगे, चाहे वो जैसे अगर रेलवे टिकट ऐप है, ऐप है राइट। अब गाइस जो टिकट ट्रेन्स हैं, ज़रूरी नहीं है हर वक्त 100 ट्रेन्स हो उसमें, कभी हो सकता है 50 ट्रेन्स हो, कभी हो सकता है 19 ट्रेन्स हो, कभी होता है 50 ट्रेन्स हो, राइट। तो उसकी लिस्ट चेंज होती रहती है, पोजीशनिंग चेंज होती रहती है। तो ये क्या आ, किसका एग्जाम्पल है, रिस्पॉन्सिव Layout का एग्जाम्पल है। अब अगर आप उसे फिक्स Layout कर दोगे तो वो सक्सेसफुल नहीं है। इसको थोड़ा सा और समझ लेते हैं किसके एनिमेशंस के थ्रू कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, और फिर किस पे चलेंगे, अपने सनशाइन पे चलते हैं, उसमें कुछ फंक्शनैलिटी सीखेंगे एंड फिर उसका किसमें इंप्लीमेंट करेंगे, अपने टॉय बॉक्स वाले, इसमें टॉय में फेवरेट टॉय में अप्लाई करेंगे एंड आगे भी इंप्लीमेंटेशन करेंगे गाइस उसका। तो गाइस इसी वजह से जो हमारे, मैंने आपको क्या बताया कि हमारे पास अलग-अलग रिस्पॉन्सिव Layout चाहिए होते हैं, राइट। हमें एक फिक्स Layout नहीं चाहिए, इसीलिए हम हमारे पास क्या है, डेवलपर्स ने क्या बनाया है हमारे रिस्पॉन्सिव Layout, जो जैसे क्या हो गया, लीनियर Layout हो गया, कॉन्स्ट्रेंट Layout हो गया एंड क्या हो गया हमारा ग्रिड Layout. एंड ये बेसिकली Layout हमारी फंक्शनैलिटी में इसलिए आया है क्योंकि गाइस हमारा जो स्क्रीन साइज होता है वो चेंज होता है और हमारे जो Layouts होते हैं उन्हें चाहिए कि वो अडेप्ट करें डिफरेंट स्क्रीन साइज के हिसाब से, ओके। अब ये सोचने में अच्छा लगता है जैसे आप कोई डिज़ाइनिंग कर रहे हो, राइट, चाहे वो आप, आपका स्पेसिफाइड पर्सनल फ़ोन हो जिस पे आप रन करवा के देख रहे हो या फिर इमुलेटर पर रन करवा के देख रहे हो, राइट। तो अगर जैसे आप बिल्ड कर रहे हो कोई ऐप एंड जैसे मैंने ये ऐप बिल्ड करा है इमुलेटर में, तो गाइस इसमें तो मुझे ये दिख रहा है पिक्चर परफेक्ट दिख रहा है। पिक्चर परफेक्ट मतलब कि मैंने एक एक पिक्सल बिल्कुल अच्छे से अलाइन करा है एंड बिल्कुल अच्छे से हर आइकन अपनी सही जगह दिख रहा है, राइट। लेकिन अब जब फोन चेंज होगा तो गाइस हमारी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या आती है कि हम फोन को रिसाइज नहीं कर सकते, कि जिस हमने अगर फिक्स Layout करेंगे, हम स्टैटिक Layout बनाएंगे, तो स्टैटिक Layout में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक वाली ये ये बात होती है कि आपके जिस फ़ोन में उसमें तो सही लग रहा है, लेकिन जहाँ उसका साइज़ इंक्रीज या डिक्रीज हुआ वहाँ पे ये वाला जो डिस पूरा का पूरा Layout है ये क्या हो जाएगा, ब्रेक अपार्ट हो जाएगा गाइस, मतलब डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसीलिए हम क्या नहीं करते, स्टैटिक डिस्प्ले कभी नहीं करते। इसीलिए सबसे हमारी एक बात हमेशा याद रखनी होती है हमें कि क्या स्टैटिक डिज़ाइंस क्या होते हैं, बुरे होते हैं। स्टैटिक डिज़ाइंस हमें यूज़ नहीं करने, हमेशा क्या यूज़ रखना है, अपने डायनामिक डिज़ाइंस। एंड ये वाले जो डायनामिक डिज़ाइंस हैं, इससे इसी की हेल्प से हम इसके जो डिसएडवांटेजेस हैं स्टैटिक उसके उससे अप्लाई उससे बच सकते हैं। अब गाइस अगर आप देखो थोड़ा सा पुराने उसमें हम जाएं तो हमारे पास ऑलरेडी जो फर्स्ट एंड्रॉयड फ़ोन था एंड जिस पे हमारा फर्स्ट वो आया था, तो वो क्या यूज़ करते थे, फिक्स Layout यूज़ करता था। लेकिन अब प्रॉब्लम ये थी उस वक्त इतने फ़ोन्स थे नहीं, राइट, जो एंड बिल्कुल स्टार्टिंग में जब वो आया था वो फिक्स फ़ोन्स के लिए आया था। तो गाइस उस वक्त कोई इशू नहीं था हमारा फिक्स Layout में। लेकिन जैसे जैसे हमारे एंड्रॉयड डिवाइसेस बढ़े, उनके साइजेस चेंज हुए, वैसे वैसे हमारा जो फिक्स Layout था उसकी जो डिमांड थी वो ख़त्म होती गई, क्योंकि हमें क्या चाहिए, एक रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन चाहिए। एंड ऐसा क्यों, क्योंकि उसके बाद हमारे स्क्रीन अलग अलग साइज़ के आने लगे, phones, tab, TVs and watches, right. तो जो हमारे ये linear layout, constant layout, grid layout, ये सब क्या प्रोवाइड करवाते हैं हमें, एक तरीके से गाइस हमें प्रोवाइड करते हैं डायनामिक Layout, जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, अपने Layout को ज़्यादा बेटर डिज़ाइन कर सकते हैं। एंड मेन इशू कब आता है गाइस, जैसे अगर हम एक बड़े स्क्रीन पे देख रहे हैं, हमें चाहिए कि हमारा ऐप ऐसा होना चाहिए Layout कि अगर जैसे इस वक्त मेरा ऐप पूरा सही से दिख रहा है कोई बड़े स्क्रीन में, जब इस हम स्क्रीन साइज को रिसाइज करेंगे तो भी ये इसमें जो डिज़ाइनिंग है हमारी वो क्या नहीं होनी चाहिए, डिस्ट्रॉय नहीं होनी चाहिए। अब वैसे तब भी एलिगेंट ही शो करना चाहिए। अब इस चीज़ में गाइस जैसे अपने अपने पेट्स में अभी जो पेट्स नहीं सॉरी अभी हमने किस में देखा गाइस, अपने टॉय वाले में। अब आप टॉय वाले में कहोगे कि हमने वहाँ पे फ्रेमवर्क फ्रेम क्यों यूज़ करा है, राइट। तो फ्रेम गाइस मैंने आपको क्या बताया था, फ्रेम Layout बेसिकली क्या लेता है, एक चाइल्ड व्यू लेता है। अब उस एक चाइल्ड व्यू में जब गाइस हमने क्या करा, उसमें हमने कहा ठीक है कोई इशू नहीं है, वो एक टेक्स्ट व्यू को क्या कर सकता है, ओवरलैप कर सकता है। तो जब हमने उस पर अपेंड किए थे, अगर आपको याद हो टेक्स्ट व्यू, तो बेसिकली हमने क्या करा, क्योंकि वो जो फ्रेम Layout में एक चाइल्ड व्यू होता है वो पूरे स्क्रीन को कवर कर लेता है। तो जहाँ पे हमें जैसी फंक्शनैलिटी चाहिए होती है हम वैसा एप्लीकेशन ले लेते हैं। जैसे लीनियर Layout होता है, लीनियर Layout क्या होता है गाइस, हमें लीनियरली स्टैक करता है हमारे व्यूज को। एंड ग्रिड क्या करता है, ग्रिड की फॉर्म में स्टैक करता है। कॉन्स्टेंट Layout में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ज़्यादा है ये करने में कि हमें रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन बनाने में, इसलिए अभी तक हमने इस कोर्स में कांस्टेंट Layout पे वर्क नहीं करा क्योंकि वो थोड़ा सा ज़्यादा टिपिकल है एंड डिज़ाइनिंग उसकी टफ है। लेकिन गाइस ये चीज़ हम सीखेंगे जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि अब हमारे जो Layout बनेंगे वो ज़्यादा टफ होंगे एंड उसमें फंक्शनैलिटी अभी अब हमें क्या करनी पड़ेगी, ज़्यादा ऐड करनी पड़ेगी। तो यहाँ तक का हमने एक Layout का क्या कर दिया, कवर कर लिया। अब किस पे चलते हैं गाइस, अपने सनशाइन ऐप पे चलते हैं। एंड जो अभी हमने जैसे Layout से स्टार्ट करा था किसमें, अपने टॉय ऐप में, तो अब शुरुआत कर लेते हैं अपने किसकी, सनशाइन ऐप की, किससे, Layout बनाने से गाइस।
सो गाइस अब हम किससे स्टार्ट करेंगे? अपने सनशाइन वाले ऐप के ऐप से स्टार्ट करेंगे एंड इस ऐप में सबसे पहले हम क्या चेंजेस करेंगे? अपने Layout में चेंजेस कर लेंगे। अभी हमें मेन को नहीं छूना है कुछ। एंड यहाँ पे हमने क्या आ गया? एक्टिविटी में आ गया। सबसे पहला काम क्या करना है? हमारा जो कॉन्स्ट्रेंट Layout था, इसमें भी कुछ टू डू फाइल्स हैं गाइस आप देख लेना हमें क्या क्या करना है। ओके सेम ही चीज़ है, कोई ज़्यादा उसमें नहीं है। तो मैं ये टू डू फाइल्स फ़िलहाल के लिए अभी डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। हमें क्या क्या चेंज करने हैं, हमें वो लिखा हुआ है सिंपली इसमें टू डू में ओके एंड सिंपली मैं जो कॉन्स्टेंट Layout है, इसे किसमें हमने फ्रेम Layout में करना है? तो मैं यहाँ पे सिंपल क्या कर दूँगा? फ्रेम यहाँ पे क्या कर दिया मैंने? फ्रेम Layout एंड इसके जो कॉन्स्टेंट Layout का टेक्स्ट व्यू था, ये मैं डिलीट कर दूँगा। जैसे हमने टॉय में डिलीट कर दिया था गाइस हम अपना अलग से नया बना लेंगे। एंड इसकी जो आईडी है, ये भी अब मुझे ज़रूरत नहीं है, इसको भी क्या कर दूँगा, मैं डिलीट कर दूँगा। और इसमें हमारे पास दो नेम स्पेस आपको दिख रहे होंगे, ये क्या है? फेडेड आउट दिख रहे हैं राइट तो गाइस आप इसे डिलीट भी कर सकते हो और छोड़ भी सकते हो, कोई इशू नहीं है। मैं यहाँ पे ऐसा करता हूँ, इसे डिलीट कर देता हूँ, हमें इन नेम स्पेस की टूल्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने सिंपल क्या कर दिया? डिलीट कर दिया है। एंड अब सिंपल क्या कर लेंगे, अपना एक टेक्स्ट व्यू बना लेंगे। तो यहाँ पर सिंपल मैं क्या कर लूँगा, टेक्स्ट व्यू। एंड यहाँ पे हमारी जो विड्थ होगी वो तो मैच पेरेंट होगी। एंड हमारी हाइट क्या लेते हैं, रैप कंटेंट ले लेते हैं। एंड गाइज इसमें विड्थ भी ऐसा करते हैं, रैप कंटेंट ही लेते हैं, क्योंकि हमें जो वेदर वो दिखाना है, शो करना है, राइट। हमें क्या एक टेक्स्ट व्यू में पूरी लिस्ट करनी है किसकी, वेदर की। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हमारे ऐप में क्या होने वाला है, वेदर की रिपोर्टिंग होने वाली है, राइट। तो हमें वेदर की वो दिखानी है, तो उसमें हमें उतनी ही उस पर वैल्यू दिखानी है जितनी उसकी विड्थ, मतलब जितना टेक्स्ट हो, राइट। तो इसे क्या कर देते हैं, रैप ही कंटेंट कर लेते हैं, इससे बेटर शो होगा। एंड इसका पहले टैग बंद कर लेता हूँ मैं। एंड यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा टैग बंद हो गया है। एंड एक इसमें क्या दे देते हैं, आईडी दे देते हैं, ताकि हम इसे क्या कर सकें, कॉल कर सकें। अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम वेदर रिपोर्ट के लिए बना रहे हैं, राइट। तो सिंपल मैं क्या कर दूंगा यहाँ पे वेदर डेटा एंड पैडिंग कितनी, यहाँ पे पैडिंग दे देंगे सिंपल, जैसे हमने उसमें दी थी पैडिंग, पैडिंग दे देंगे हम अबाउट 20 डीपी, या फिर इसे 20 की जगह करते हैं 16। एंड टेक्स्ट साइज दे देते हैं यहाँ पे, टेक्स्ट साइज आ गया हमारा, ये से 20 कर देते हैं, 20 एस पी। तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया, हमारा टेक्स्ट व्यू क्रिएट हो गया। अब गाइज पहले क्योंकि हम एक्सएमएल में है ही, अपने Layout में है, तो एक्स, आ, अपने Layout को ही कंप्लीट कर लेते हैं। तो क्या कर लेते हैं, यहाँ पे हमें क्या चाहिए, क्योंकि बहुत सारी वेदर रिपोर्ट्स आएंगी हमारी, तो हमें जो लिस्ट होगी उसे स्क्रॉल भी करना होगा। तो स्क्रॉल करना होगा तो यहाँ पे स्क्रॉल व्यू भी मैं हाथों हाथ कर देता हूँ, ऐड कर देता हूँ, ताकि मुझे बाद में ना करना पड़े। एंड इसकी विड्थ क्या कर देते हैं गाइज, मैच पेरेंट कर देते हैं। एंड स्क्रॉल व्यू कहाँ तक स्क्रॉल हो, जहाँ तक कंटेंट हो खाली। तो हाइट क्या करेंगे, इसका रैप कंटेंट कर देंगे। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, इसका क्लोजिंग टैग लगा दिया।
इसे यहाँ से कट करके मैं सिंपल गाइस कहाँ पेस्ट कर दूंगा, जो हमारा एंड ऑफ क्या था, टेक्स्ट व्यू था। और इसे एक बार कंट्रोल ऑल्ट करके, कंट्रोल ए करके, कंट्रोल ऑल्ट एल से मैंने इसे क्या कर दिया, रिफॉर्मेट कर दिया ताकि थोड़ा सा एडजस्ट हो जाए। तो यहाँ पे हमारा क्या कंप्लीट हो गया, जो Layout फाइल थी किसकी गई, हमारे सनशाइन ऐप की। एंड इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना गाइस, हमें सनशाइन ऐप में हमारा Layout में क्या चाहिए, हमारे जितने भी वेदर रिपोर्ट है उन्हें लिस्ट व्यू में चाहिए हमें। और उसमें क्या क्या चाहिए होगा हमें, डेटा क्या क्या चाहिए होगा। एक तो गाइस जो हमारा करंट वेदर है, मतलब उस डे का करंट डे का वेदर है, और बाकी डेज का करंट वीक का है, फिर उसके बाद अलग अलग दिनों का स्पेशली हमें डेटा चाहिए होगा। अब गाइस हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमारा Layout तो कंप्लीट हो गया है दिखाने के लिए लिस्ट व्यू में एक, क्योंकि फ्रेम Layout है इसमें हमारा एक ही चाइल्ड व्यू था, वो क्या है टेक्स्ट व्यू, उसी में हम अपेंड करते जाएंगे एंड डिस्प्ले करेंगे। अब क्या करते हैं गाइस, चलते हैं अपने किस पे, जावा वाले उस पे लॉजिक पे। एंड अब क्या करना है, जैसे हमने टॉयज ऐप में करा था, राइट, टॉयज ऐप में ऑलरेडी हमारे एग्जिस्टिंग टॉयज ऐड थे दूसरी जावा क्लास में, एक ऑलरेडी मेथड एग्जिस्टिंग मेथड था जिसमें क्या था गाइस, हमारे सारे टॉयज के नेम गिवन थे, हमने सिंपली क्या कर लिया था, उसे अपेंड कर लिया था। अब इसमें हमारे पास कोई ऐसे डेटा नहीं है, राइट, हमें क्या करना है, ऑनलाइन फैच करना है डेटा को। बट फिलहाल अभी ऐसा क्योंकि डेमो कर रहे हैं हम अभी, तो अभी फिलहाल हम नेट से कनेक्ट ना करके एक डमी डेटा बना लेते हैं अपना। ओके, तो इस डमी डेटा को जो हम बनाएंगे तो उसको भी अब हमें क्या करना है, शो करवाना है। तो जैसे हमने वहाँ पे एक प्राइवेट ग्लोबल वेरिएबल बना के उसमें डेटा स्टोर करवाया था, एक फील्ड बनाई, उस फील्ड में डेटा स्टोर करवाया, किसका, टेक्स्ट व्यू का, और फिर उसे शो करवाया अपेंड करके। तो वही चीज़ हम यहाँ पे करेंगे, बस यहाँ पे डिफरेंस क्या होगा, जो डेटा हमने लास्ट टाइम जो टॉय वाले ऐप में करा था। एंड एक चीज़ और गाइस, हो सकता है कुछ लोगों का जो टॉय वाला वो जो ऐप है वो रन ना हुआ हो। क्यों नहीं रन हुआ होगा, वहाँ पे एरर आ सकती है आपकी, अगर अपेंड करवाने के बाद आपने लिस्ट शो नहीं हुई होगी कई लोगों की, वहाँ पे बिल्ड में एरर आ रही होगी, तो वो बिल्ड में जो एरर आ रही होगी वो थीम्स की वजह से आ रही होगी, जैसे ये वाले जो कलर्स हैं तो इसके एट्रीब्यूट्स में, थीम्स में प्रॉब्लम आ रही होगी कुछ लोगों को। तो ये चीज़ कैसे हमें फिक्स करनी है ये चीज़ मैं आपको बाद में बताऊंगा, फिलहाल अभी इसे रन नहीं करेंगे इसी वजह से मैं आपको ये बताऊंगा कि बेसिकली इन्हें कैसे फिक्स करना है हमें, क्योंकि जब हमने इन्हें रिप्लेस करा तो गाइस जैसे मेरा जिन लोगों का ओल्डर वर्जन है उन लोगों को इशू नहीं आएगा यहाँ पे, इस वाली ये वाली एरर नहीं आएगी उनकी। लेकिन जो एंड्रॉयड एक्स चला रहे हैं, जो कैनरी वर्जन है 4.1 सबसे अपडेटेड वर्जन है, उनको यहाँ पे क्या आएगी गाइस, एरर आएगी। तो कोई इशू नहीं है ऐसा कोई खास अभी फिलहाल गाइस, क्योंकि सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, एक छोटी सी एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो जैसे ही हम इन्हें थोड़े से और आगे बढ़ेंगे उससे पहले इसे क्या करेंगे, फिक्स करेंगे, बट फिलहाल के लिए इसे अभी छोड़ रहे हैं। अभी फिलहाल हमारा क्या है, मेन कॉन्सेप्ट है क्या समझना कि कैसे हमारी जो मेन एक्टिविटी में हमें शो करवानी है, इसके बाद इसे भी फिक्स करते हैं। तो फिलहाल अब क्या करवाना है, मुझे एक प्राइवेट टाइप का फील्ड क्रिएट करनी है जो क्या करे, टेक्स्ट व्यू को स्टोर करे। कौन से टेक्स्ट व्यू को, जिसमें हमारा वेदर का डेटा आएगा। ओके।
क्योंकि गाइस इस चीज़ का हमेशा क्लियर रखना है, ये ऐप किसके लिए बना रहे हैं हम, वेदर का डेटा स्टोर करने के लिए एंड डिस्प्ले करवाने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक कमेंट ऐड कर देता हूँ एंड यहाँ पे कमेंट में सिंपल हम क्या करेंगे, एक प्राइवेट टाइप का क्या बनाएंगे, टेक्स्ट व्यू क्रिएट करेंगे, जो क्या होल्ड करेगा गाइस, जो हमारा वेदर वाला वो था टेक्स्ट व्यू उसको होल्ड करेगा। तो यहाँ पे मैं किस टाइम नाम से बना लेता हूँ, एम वेदर टेक्स्ट व्यू। अब क्या करेंगे गाइस, नेक्स्ट पार्ट क्या है, हमें सेट करना है जो हमने एम वेदर टेक्स्ट व्यू करा है पे हमें टेक्स्ट व्यू सेट करना है अपना, जो किसमें हमारा Layout वाली फाइल में था। तो सिंपल मैं यहाँ पे और किसमें करेंगे, अपने ऑन क्रिएट में करेंगे। तो यहाँ पे मैं कमेंट ऐड कर देता हूँ ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे जो हमारा एम वेदर टेक्स्ट व्यू है उसे क्या करेंगे, सेट कर देंगे। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या कर दूंगा, कास्टिंग कर दूंगा किसकी, टेक्स्ट व्यू की, and find view by ID से हम इसे किसमें सेव करवा देंगे, आर डॉट I D dot हमारा क्या है, टीवी वेदर ऐप। जो हमारा टेक्स्ट व्यू था वो अब किसमें स्टोर हो गया है, हमारे एम वेदर टेक्स्ट व्यू में। अब गाइस हमें क्या बनाना है, मैंने आपसे एक बात करी थी कि हमें एक क्या बनाना है, डमी डेटा बनाना है। तो अब क्या करेंगे, एक डमी डेटा बना लेंगे अपने लिए, किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का एरे, एरे टाइप के स्ट्रिंग डेटा में हम क्या कर लेंगे, अपना डमी डेटा सेव कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे कमेंट ऐड कर देता हूँ ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग टाइप की एक एरे बना लेता हूँ जिसमें क्या सेव कर लेंगे हम, इसमें सेव कर लेते हैं डमी वेदर डेटा। एंड यहाँ पे सिंपल क्या कर लेता हूँ मैं, लिख लेते हैं टुडे मे 17, और वेदर क्या होगा हमारा, क्लियर है 17 डिग्री सेल्सियस एंड 15 डिग्री, इतने के बीच में क्या होगा हमारा टेम्परेचर होगा। यहाँ पे सेमीकोलन। तो अब यहाँ पे क्या फिल आउट कर देते हैं ऐसी गाइस, जैसे यहाँ पे हमने क्या करा है, लिख दिया है कि कौन सा कितना डिग्री टेम्परेचर है। अब क्या कर लेते हैं गाइस, इस अपने डमी डेटा को फिल आउट कर लेते हैं। तो आप अपने, अगर अपने चाहो कि अपना कोई डेटा फिल आउट कर सकते हो तो अपना कर सकते हो, वरना मैं यहाँ पे सिंपल कर लेते हैं, टाइप कर लेते हैं। तो मैंने गाइस यहाँ पे क्या कर लिया, अपना पूरा डेटा टाइप कर लिया है। यहाँ पे मैंने today, tomorrow, Thursday, Friday, Saturday, Sunday and Monday तक का तो लिख लिया पूरा, जो हमारा एक क्या रहेगा वेदर रिपोर्ट लिख दिया है। उसके बाद सिंपली मैंने क्या बाय डे करा है, ओके, कि क्या क्या हो सकता है। तो ये क्या हो गया, एक हमारा डमी डेटा हो गया, किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का, एरे टाइप का। अब मुझे क्या करना है गाइस, ये जो डमी डेटा है इसको अपेंड करना है किसमें, जो हमारे टेक्स्ट व्यू में है। तो मुझे क्या चाहिए, सबसे पहले तो मैं इटरेट करूंगा, इटरेट करूंगा किसके थ्रू, अपने जो एरे है उसके थ्रू, और इस एरे को किसमें हमें अपेंड करना है, अपने टेक्स्ट व्यू में। तो बेसिकली गाइस इसका सिंपल लॉजिक क्या है, हम ऑलरेडी ये क्या कर चुके हैं एंड इसी के लिए मैंने क्या यहाँ पे क्या लिख दिया है गाइस, कमेंट लिख दिया है। सिंपल यहाँ पे क्या लगा देंगे हम, फॉर लूप लगा देंगे। फॉर लूप किस लिए लगाएंगे गाइस, इटरेट करने के लिए, किसके थ्रू, हमारी एरे के थ्रू। तो सिंपल यहाँ पे क्या लगा दिया मैंने, फॉर लूप लगा दिया, और यहाँ पे क्या आ गया, स्ट्रिंग टाइप का हमारा क्या आ गया, डमी वेदर डेटा, और सिंपल लिख सकते हैं डमी वेदर डे।
एंड यहाँ पे क्या आ जाएगा हमें, हमारा डमी वेदर डेटा। अब guys dummy data, dummy weather data कौन सा है जिसमें हमारा सारा सेव था, जो एरे थी हमारी, राइट। हमें एरे में ही तो इटरेट करना है, तो वो क्या कर लेंगे हम, इसके थ्रू कर लेंगे। एंड ये मैंने आपको बताया था ये क्या होता है, हमारा शॉर्ट हैंड होता है किसका, फॉर लूप का। अगर हमें किसी एक एरे के थ्रू सर्च आउट करना होता है, इटरेट करना होता है, तो हम ये भी कर सकते हैं। ये क्या होता है, शॉर्ट हैंड होता है उसका। और अब क्या कर लेंगे, जो हमारा टेक्स्ट व्यू था उसमें अपेंड कर सकते हैं डायरेक्टली। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या यूज कर सकता हूँ, M weather text view use कर सकता हूँ। और क्या कर लूंगा यहाँ पे मैं अपेंड कर लूंगा। और क्या अपेंड होगा यहाँ पे हमारा, जो हमारा डमी वेदर डे है। तो यहाँ पे सिंपल मैंने डमी वेदर डे ले लिया और यहाँ पे क्या कर लिया गाइस, बैक स्लैश एन कर दिया। ये क्या दे देगा, हमारे स्पेस दे देगा प्रिंट में। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारा ये चीज पूरी हो गई कि अब ये क्या करवाएगा गाइस, डिस्प्ले करवा देगा हमारा एक डमी डेटा। सो गाइस अभी तक हमारा यहाँ तक हो गया है। अब किस पे चलते हैं, अपनी एरर्स पे चल लेते हैं जिसमें हमारी एरर्स आ रही थी एंड उसको देख लेते हैं उसको कैसे डील करना है। तो हमारे पास दो क्या है यहाँ पे, क्या है थीम्स है गाइस, एक है नाइट, एक है खाली थीम्स, एक है नाइट थीम। ओके, अब यहाँ पे जो एरर्स आ रही हैं बेसिकली इसलिए आ रहे हैं गाइस क्योंकि ये बहुत पुराना वर्जन है एंड ये वाले जो कलर स्कीम्स थी वो पहले यूज होती थी, अब हमारे पास यूज नहीं हो रही है एंड्रॉयड एक्स में। तो अब इस चीज़ को सॉल्व करने का सबसे ईजी तरीका हमारे पास ये है कि अगर आप यहाँ पे वैल्यूज में देखो राइट, तो यहाँ पे एक हमारे पास colours dot X M L file है, क्योंकि ये रेफर किससे कर रहे हैं, एट द रेट कलर। अब हो सकता है किसी की यहाँ पे एक्स एम एल फाइल नहीं आ रही हो कलर्स की, तो आप सिंपल क्या कर सकते हो, एक क्रिएट कर सकते हो। एंड अगर मैं इसे ओपन कर दूंगा तो यहाँ पे बेसिकली मेरे पास क्या आ गए, सारे कलर्स आ गए हैं। तीन कलर है हमारे पास रिसोर्सेज के। तो सिंपल गाइस मुझे कुछ नहीं करना है, मैं सिंपल जो हमारे ऑलरेडी ये जो कलर्स क्या आ रही है, एरर आ रही है राइट, तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, इन कलर्स को यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ और हमारी एरर क्या हो जाएगी, उससे सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे वन बाय वन हम ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैं सिंपल कलर दे देता हूँ और यहाँ पे क्या देख लेंगे, नेम देख लेंगे। जो हमारा फर्स्ट है वो उसका नेम क्या है, पर्पल फाइव हंड्रेड एट अंडरस्कोर। तो यहाँ पे सिंपल मैं दे दूंगा पर्पल अंडरस्कोर 500 एंड इसकी क्या दे देंगे हम, कलर की वैल्यू दे देंगे। एंड मैंने इसकी क्या दे दी, यहाँ पे वैल्यू दे दी। इसके बाद नेक्स्ट कलर कौन सा है हमारा, पर्पल 700। तो यहाँ पे मैंने क्या ले लिया, कलर ले लिया purple, purple underscore seven hundred and इसकी वैल्यू यहाँ पे दे दी मैंने। एंड यहाँ पे सिंपल मैंने क्या कर दिया, कॉपी पेस्ट कर दिया। इसके बाद अब आप देख सकते हो गाइस जो यहाँ पे पहले हमारी दो एरर्स आई थी वो क्या हो गई, सॉल्व हो गई। कलर वाइट का कह रहा है ये, वाइट की दे देते हैं। सिंपल हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे कलर में दे देंगे। इसके और भी तरीके होते हैं आ, इसे करने के, सॉल्व करने के इस वाली एरर को गाइस, बट फिलहाल हम उस पर फोकस नहीं करेंगे। हम सिंपल सबसे इजी तरीका यही है फिलहाल आपको समझाने का। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, यहाँ पे क्या कलर आ गया, वाइट आ गया, तो मैंने वाइट दे दिया। अगला कलर देख लेते हैं कौन सा है हमारा, टील 200। ओके, तो यहाँ पे क्योंकि गाइस इस वक्त अभी हमारे सिंपल ये है कि हमारा मेन इशू है कि समझना, राइट। तो यहाँ पे हम लॉन्ग तरीके से ना जाके सिंपल इस वक्त जो हमारा आ, काम चलाओ वाला काम है हमें वो करना है, ना कि डिटेल में जाना है इस वक्त। और सिंपल मैंने यहाँ पे क्या ऐड कर दिया अपना ही, यहाँ पे ये भी ऐड कर देते हैं गाइस ताकि हमारे कलर डिस्प्ले हो जाए। एंड यहाँ पे क्या आ गया, हमारे कलर आ गए टील 200। अब इसके बाद हमारा कौन सा बचा है गाइस, टील 700 बचा है। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, कलर नेम टील 700 एंड यहाँ पे इसकी वैल्यू दे देंगे। सिंपल मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, कॉपी पेस्ट कर दिया है। एंड ये क्या आ गया, हमारा टील आ गया। आखिरी कलर बचा है गाइस, वो कौन सा है हमारा, कलर ऑन सेकेंडरी। तो यहाँ पे सिंपल आ गया कलर, कलर एक बार ये कैपिटल में था, स्मॉल में, कलर ऑन सेकेंडरी, ओके। तो बेसिकली यहाँ पे हमारा कैमल केस है कलर ऑन सेकेंडरी। एंड यहाँ पे गाइस हमने सिंपल क्या है, यहाँ पे कलर ऑन सेकेंडरी हमारा ब्लैक है। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या दे दूंगा, ब्लैक कलर का दे देंगे यहाँ पे। एंड सबसे इजी कलर होता है गाइस ये, इसका हेक्स कोड याद रखना। और यहाँ पे मेरा एक कलर छूट गया गाइस, कौन सा, पर्पल 200। तो पर्पल 200 क्या और ऐड कर देते हैं। एंड यहाँ पे क्या कर देते हैं, purple 200 and simple hex code दे देते हैं। फिलहाल अभी गाइस यही वाला हेक्स कोड दे देते हैं सिंपल इसमें भी, क्योंकि इसमें मैं अलग से ऐड नहीं कर रहा फिलहाल। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, ये पूरा हो गया। अब गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कोई एरर्स नहीं आ रही हमारे थीम्स में। यहाँ पे आप, आप गाइस इसका ढूंढ के भी लिख सकते हो। यहाँ पे पर्पल 200 का भी हेक्स कोड सिंपल आप क्या कर सकते हो, सर्च कर सकते हो hex code for purple 200, okay. And यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारी सारे जो कलर्स हैं उसकी एरर क्या कर दिया हमने, फिक्स कर दिया। अब जब आप इसे रन करोगे गाइस इमुलेटर में तो कोई एरर नहीं आएगी, राइट। पिछली बार क्योंकि अगर इससे पहले आप रन करोगे तो क्या एरर आएगी कि रिसोर्स फाइल मैचअप नहीं कर रही है या उसमें कोई एरर आ रही है, अब वो एरर नहीं आएगी। सिंपल जितने भी हमारे कलर्स हैं मैंने उसके हेक्स कोड यहाँ पे डाल दिए हैं, किसमें हमारी कलर्स डॉट एक्स एम एल में। एंड यहाँ पे क्या हो गया, हमारे फिक्स हो गए हैं गाइस एरर वाला पार्ट। यही चीज हमें किसमें करनी है गाइस, टॉय वाले ऐप में भी करनी है। तो सिंपल इस चीज का आप खुद अब कर सकते हो कि सिंपल उसकी कलर्स डॉट एक्स एम एल में जाके जो हमारे कलर्स हैं उसकी फाइंड करके उन्हें ऐड कर देना है सिंपल, राइट। कोई चेंजेस नहीं करने हैं हमें।
सो गाइस हमारा यहाँ पे एमुलेटर रन हो चुका है एंड यहाँ पे हमारा स्क्रॉल भी हो रहा है। एंड जो हमने डमी डेटा यहाँ पे क्या करा था, Input करा था किसमें, अपने सनशाइन में, वो सही से शो भी हो रहा है, राइट। तो गाइस यहाँ पे जो ऐसी वाली एरर्स होती हैं, जैसे थीम की वाली एरर हो गई, छोटी छोटी एरर्स होती हैं, इसको आप ट्राई करो कि थोड़ा सा आप खुद कोशिश करा करो कि इन्हें निकालने की, अगर इसमें ऐसी कोई एरर्स आती भी हैं। एंड इस चीज़ का ध्यान रखना गाइस, जो हमारा टॉय ऐप है उसमें भी हमें ये चीज़ फिक्स करनी है। तो आप यही चीज़ जो हमने इसमें सनशाइन में फिक्स करी है वैसे ही हम सिंपल क्या कर सकते हैं, अपने टॉय वाले में भी फिक्स कर सकते हैं, तो कोई इशू नहीं है। एंड गाइस इसकी, क्योंकि ये थोड़ी सी कुछ लोगों को प्रॉब्लम होती है इसकी एरर्स निकालने में, तो अभी तक हम एक क्या यूज़ कर रहे थे, लॉग यूज़ कर रहे थे, राइट। इन लॉग्स का भी देख लेते हैं एक बार, थोड़ा सा मैं डिस्कस कर लेता हूँ, क्योंकि अभी तक हमने लॉग्स का बेसिक तो देख लिया है कि हम बेसिकली एरर रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, लेकिन कितनी तरीके के लॉग होती हैं, कैसे वर्क करती है, क्यों यूज़ करते हैं, वो अभी तक हमने डिस्कस नहीं करा है, राइट। तो वो भी डिस्कस कर लेते हैं ताकि जो ऐसी एरर्स आती हैं आप उसको क्या कर सको, लॉग कर सको एंड थोड़ी सी आसानी से आपको वो शो हो जाए। तो बेसिकली गाइस जो हमारी लॉग होती है, लॉग क्लास होती है। एंड अगर आप अपने नीचे ऐप में नीचे देखोगे जहाँ पे ऐप मॉनिटर होता है, एप्लीकेशन मॉनिटर, तो बेसिकली उसमें क्या होती है, हम अपने कोड में, मैंने अलग-अलग कोड में आपको दिखाया कि हम क्या देते हैं, लॉग देते हैं। एंड लॉग बेसिकली कुछ नहीं होता गाइस, एक क्लास होती है जो क्या देती है, रिटर्न देती है अगर कोई प्रॉब्लम एरर आती है। एंड हम स्पेशली लॉग देते क्यों हैं, क्योंकि अगर गाइस जैसे कहीं पे कुछ गड़बड़ हो गई, राइट, अब मुझे चाहिए कि मुझे जो सिस्टम है वो रिट्रेस करके बताए कि एग्जैक्टली एरर है कहाँ और कौन से प्रोसेस में आ रही है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, लॉग यूज़ करते हैं। एंड लॉग के भी अलग-अलग टाइप्स होते हैं। अब यहाँ पे अगर आप डॉक्यूमेंटेशन में जाओ तो लॉग की यहाँ पे, एंड एक चीज़ और गाइस, यहाँ पे हमने क्या देखा है, यहाँ पे अगर आप देखो यहाँ पे टैग जो होता है, इसके अंदर एक टैग यूज़ करा है हमने। पिछले ऐप्स में भी मैंने बताया था आपको कि टैग होता है, टैग को हम क्या करते हैं, एक स्ट्रिंग टाइप में ऑलरेडी डिफाइन कर देते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे डॉक्यूमेंटेशन में इन्होंने क्या है, private static final string tag, और इसमें क्या दे दिया, माई एक्टिविटी। तो बेसिकली जो टैग होता है उसको क्या करते हैं गाइस, उसी क्लास का नेम देते हैं, उसी क्लास का मीन्स उसी एक्टिविटी का जो हम जिसमें हम वर्क कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि लॉग में एक प्रॉब्लम की बात होती है गाइस कि लॉग की जितनी भी, अगर हमारी अगर हमारी चार जावा फाइल्स हैं, राइट, चार क्लासेस हैं एंड चारों में कोई ना कोई लॉग टैग लगा हुआ है, राइट। अब गाइस उसमें इशू क्या है, अगर मैं टैग नहीं लगाऊंगा अपने उसमें ये बताने के लिए कि कौन सी क्लास में एरर आ रही है, तो बेसिकली जो लॉग की सारी इंफॉर्मेशन जाती है वो एक ही जगह डंप हो जाती है। जो लॉग की क्लास है वो एक ही जगह कलेक्ट करती है सारी एरर्स को। अब गाइस अगर मैं उसमें टैग नहीं दूंगा तो मुझे कैसे पता लगेगा कौन सी क्लास में कौन सी एरर आ रही है, राइट। तो इसलिए हमेशा हम टैग में क्या देते हैं, माई एक्टिविटी, जो एक्टिविटी हमारी होती है। अब आप कहोगे टैग क्या है एंड बेसिकली यूज ही कहाँ, क्योंकि अब गाइस इस पर थोड़ा सा और थोड़े से आगे बताएंगे, बात करेंगे कि बेसिकली ये टैग कहाँ यूज होता है और कैसे पैरामीटर्स में इसके यूज होगा। एंड इसमें अगर आप देखो तो हमारे पास जो एपीआई है आउटपुट के लिए लॉग की हमारे पास कई सारे गिवन है यहाँ पे, log V, log D, log I, log W, और जो जनरली हमने सबसे ज़्यादा अभी तक अपने कोर्स में यूज़ करा है, सबसे ज़्यादा नहीं गई यही यूज़ करा है हमने, वो यूज़ करा है लॉग डॉट ई। अभी मैं डिस्कस करते हैं कि लॉग डॉट ई क्या है एंड इसे यूज़ क्यों करते हैं। एंड आप थोड़ा सा इसे नीचे स्क्रॉल करोगे तो हमारे पास उसके क्या है कॉन्स्टेंट्स भी गिवन है, जो क्या है ऑलरेडी क्या है इस प्री डिफाइंड है, ओके। एंड ये बेसिकली हमारा क्या है, जो जैसे यहाँ पे अब पब्लिक मेथड्स थे, हम बेसिकली मेथड जब लॉग डॉट ई यूज करते हैं तो ये क्या है, एक मेथड है ऑलरेडी प्री डिफाइंड है, और जिसके कॉन्स्टेंट्स भी क्या है इस प्री डिफाइंड है। जैसे यहाँ पे कॉन्स्टेंट्स है तो हमने ऑलरेडी क्या रखे हैं, कर रखे हैं, उसके प्री डिफाइन कर रखे हैं, तो यहाँ पे हमारे पास उसके पब्लिक मेथड्स भी हैं। लेकिन गाइज ये समझने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि कितने टाइप की क्या होते हैं लॉग्स होते हैं, कैसे उसे कॉल करते हैं, उसका क्या सिंटैक्स होता है एंड कैसे वर्क करता है।
तो बेसिकली गाइस अब हमें क्या समझना है, ये समझना है कि इसके लेवल क्या होते हैं, किसके, मैसेज लॉगिंग के, जो क्या करता है हमें डिस्प्ले करता है। अभी गाइस ये बेसिकली हम यूज क्यों करते हैं, अभी हमने डिस्कस करा कि यूज हम क्यों करते हैं, कोई एरर आ जाए हमारे वो शो करने के लिए। एंड लॉग बहुत यूजफुल होता है गाइस, किस उसके रीजन की वजह से। अ, अगर आप मेरी जावा वाली क्लासेस में जाओ गाइस तो मैंने बहुत डिटेल में डीबगिंग बहुत डिटेल में समझाई है कि कैसे ब्रेकर्स यूज करेंगे एंड कैसे फिर उसका गाइस इम्प्लीमेंटेशन करेंगे, कैसे उसको फाइंड आउट करेंगे, फिर उसको सही करना है हमें, वो सारा जो प्रो-, पूरा प्रोसेस है मैंने बहुत डिटेल में बता चुका हूँ, राइट। एंड अब इसके क्या देख लेते हैं गाइस, लेवल्स देख लेते हैं, कौन कौन से लेवल्स होते हैं और उसे कैसे यूज करते हैं। तो गाइस ये बेसिकली पांच वो चीज़ें हैं हमारी, पांच वो एरर्स मैसेजेस हैं जो हम किसमें यूज करेंगे, लॉग के साथ यूज करते हैं। हर इस, हर एक उसका अलग-अलग अपना अलग वो है इंपॉर्टेंस, जरूरी नहीं है आप लॉग में हमने क्या देखा था लॉग ई डॉट वी, तो वो बेसिकली गाइज यही है। जब लॉग ई होता है वो एरर के लिए यूज होता है। तो इसमें हमारे क्या कौन कौन से टाइप होते हैं, error, warn, info, debug and verbose. तो ये क्या हो गया हमारे पांच टाइप हो गए। एक सिक्स टाइप भी होता है, उसके बारे में अभी बाद में डिस्कस करेंगे। तो गाइज जो हमारे ये ऊपर के तीन लेवल्स होते हैं, एरर, वॉर्न एंड इन्फो, ये कब यूज करते हैं हम, ये यूज करते हैं जो जब हमारा ऐप रिलीज हो जाता है उसके बाद यूज करते हैं। मतलब जब जैसे आपने ये अपनी लॉग लगा रखे हैं तो ये यूज होते हैं जब आपने ऐप रिलीज कर दिया है उसके बाद जब यूजर उसे यूज कर रहा है तो हो सकता है उसमें कोई एरर्स आए, कोई वार्निंग्स आए, तो वो रिकॉर्ड करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, ये वाले तीन यूज करते हैं। ये आफ्टर रिलीज है, after releasing the app we use this, ये है आफ्टर रिलीज। इसके बाद जो हमारी बाकी की जो दो हैं वो गाइस करते हैं रिलीज करने से पहले। अब अगर मैं लॉग का सिंटैक्स देख लूँ तो लॉग का सिंटैक्स गाइस हमारा क्या होता है, सिंपल क्या लिखते हैं हम, लॉग लिखते हैं, डॉट एक्स यहाँ पे क्या है प्लेस होल्डर है, मतलब यहाँ पे ई डब्ल्यू आई डी या वी, कौन से ये पांच तरीके के हम कोई सा भी एक वेरिएबल यहाँ पे Input करेंगे। उसके बाद हमारा क्या होता है, स्ट्रिंग टाइप का एक टैग होता है। अब टैग गाइस मैंने आपको बता दिया था, टैग क्या होता है, जो हम डिफाइन करते हैं एक स्ट्रिंग टाइप का ऊपर कोई ग्लोबल वेरिएबल हम कर देते हैं, जिसमें क्या करते हैं टैग में हम कोई भी क्या सेव करवाते हैं, मोस्टली गाइस हम सेव करवाते हैं अपनी क्लास का नेम। एंड ये भी मैं आपको बता चुका हूँ अभी पीछे कि हमने क्लास का नेम यहाँ पे क्यों सेव करवाते हैं, क्योंकि जितनी भी लॉग का जो स्टैक होती है जब एरर्स रिट्रीव होके जाती हैं तो लॉग उन्हें एक ही जगह कलेक्ट करता है। अगर हम उसे स्पेशलाइज गाइस चेंज नहीं देंगे, टैग को क्लास का नेम नहीं देंगे, तो वो सारी एरर्स एक जगह कलेक्ट हो जाएंगी अलग-अलग क्लासेस की, एंड हम क्या हो जाएंगे उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सी क्लास की एरर है और कैसे फाइंड करना है हमें। तो बेसिकली हम यहाँ पे टैग में क्या करते हैं, अपना टैग डिफाइन करते हैं, जिसमें क्या डालते हैं हम अपनी क्लास का नेम। तो उसकी हेल्प से जब हमारी लॉग की एक एरर आती है, जनरेट होती है लॉग, तो बेसिकली गाइस वो हमें क्या दिख जाता है, कि ये इस क्लास में इस जगह एरर आ रही है। और दूसरा पैरामीटर क्या होता है हमारा मैसेज, तो वो मैसेज वो होता है जो हम देते हैं कि जैसे अगर कहीं नेटवर्क कनेक्ट की वो हो रही है, प्रॉब्लम हो रही है, तो राइट मैं सिंपल टैग दे दिया कि कौन सी क्लास में एंड मैसेज दे दिया, वहाँ लगाया मैंने लॉग जहाँ पे हमारी नेटवर्क रिक्वेस्ट पूरी हो रही है। अब अगर वहाँ पे एरर आ जाएगा तो मैं सिंपल यहाँ मैसेज में लिख दूंगा error connecting to the network. तो अगर एरर आई होगी तो हमारा ये लॉग मैसेज चल जाएगा और ये क्या बता देगा, टैग आ जाएगा, क्लास का नेम और एरर क्या आ जाएगी, कनेक्टिंग टू द इंटरनेट। तो गाइस इससे क्या होगा, मुझे पता चल जाएगा कि मेरी क्या कहाँ एरर आ रही है, इस क्लास में आ रही है और किस लॉजिक में आ रही है, नेट से कनेक्ट करने में। तो ये तो हो गया सिंटैक्स इसका। अब किस पे बात कर लेते हैं कि इंडिविजुअल जो हमारी जितने भी ये होते हैं एरर लॉग के, वो बेसिकली यूज कैसे करते हैं। तो हमारा एरर के लिए हम सिंपल क्या यूज करते हैं, लॉग डॉट ई, और इसमें स्ट्रिंग जो हमारा स्ट्रिंग टैग है एंड मैसेज है वो सेम रहेगा। तो गाइज ये वाला जो एरर होता है ये बेसिकली हम यूज करते हैं जो कॉमन एरर्स होती हैं, मतलब जो बहुत बेसिक एरर्स होती हैं, जैसे कोई लॉजिकल एरर आ गया, कोई सिंटेक्स एरर आ गया, तो उसके लिए हम यूज क्या करते हैं, लॉग ई। उसके बाद आता है हमारा वॉर्न। वॉर्न के लिए हम क्या यूज करते हैं, डब्ल्यू। तो गाइज बेसिकली वार्निंग आप ये सोच लो, वार्निंग एक एरर नहीं होती, आपका ऐप सही से फंक्शन करेगा, बट वार्निंग किस सिचुएशन में करनी होती है, जैसे आपका कोई ऐप है जो मीडिया फाइल सेव करता है, राइट। अब आपकी इंटरनल स्टोरेज क्या हो गई है, फुल हो गई है, तो यहाँ पे हम लॉग किसके क्या यूज करते हैं इस लॉग से मैसेज डिस्प्ले करवाते हैं, your internal storage is full. तो हमारे ऐप पे कोई फर्क नहीं पड़ा, बट हमने यूजर को क्या कर दिया, वार्न कर दिया कि उसे क्या इस चीज का इशू रिजॉल्व करना है कि इस वजह से उसकी जो एक्स्ट्रा फाइल्स आएंगी वो सेव नहीं हो पाएंगी। तो गाइज ये किस लिए होता है, वार्निंग के लिए होता है, ये एरर नहीं आती है इसमें, वार्निंग होती है। उसके बाद आ गया हमारा थर्ड, थर्ड क्या है, इन्फो। इन्फो के लिए सिंपल क्या यूज करते हैं, आई। और गाइज इन्फो बेसिकली आप ये सोच लो, इन्फो जैसा आपको नाम समझ में आ रहा है इन्फो, तो इन्फॉर्मेशन का शॉर्ट फॉर्म है। एंड इन्फॉर्मेशन बेसिकली गाइज बस हमें किसी चीज़ की अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है उसके लिए लॉग यूज करते हैं कि मतलब कोई यहाँ पे प्रोसेस हुआ, राइट, तो उसकी अगर मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो सिंपल, या फिर यहाँ कहीं पे नेट कनेक्ट हो रहा होगा तो उसकी जगह पे हमें इंफॉर्मेशन चाहिए कि किस यूआरएल से हो रहा है एंड कैसे हो रहा है, तो सिंपल वहां पे मैं क्या दे सकता हूँ, लॉग आई दे सकता हूँ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए। फिर आ गया ये तो हमारे जो तीन थे ये क्या आ गए थे आफ्टर रिलीज वाले, जो हम यूज करते हैं कि जब हमारा ऐप रिलीज हो जाता है। अब किन दो पे बात कर लेते हैं गाइस, जो हमारे रिलीज से पहले हम डेवलपिंग के टाइम पे यूज करते हैं, जब किसी ऐप को जब किसी ऐप को डेवलप कर रहे होते हैं हम तब यूज करते हैं। तो पहला है क्या है हमारा डिबग। तो डिबग के लिए क्या यूज करते हैं, डी यूज करते हैं, log D and log D इसके पैरामीटर सेम होंगे गाइस, टैग एंड मैसेज वो सेम होता है, बट इसका जो वेरिएबल है यहाँ पे जो पहले ई डब्ल्यू आई आ रहा था, अब क्या आ रहा है, डी आ रहा है। एंड इसको डिबग को यूज कब करते हैं हम, ऐप रिलीज करने से पहले, जब हम ऐप बना रहे होते हैं तब। एंड बेसिकली ये डिबगिंग क्या करता है गाइस, जैसे हमारी कोई नेटवर्क कनेक्ट करने में एरर आ रही है, मैंने कोई रिक्वेस्ट भेजी, बैकग्राउंड थ्रेड बनाया, राइट, अब मुझे उसमें एरर कैच करनी है, थ्रो करनी है, ताकि मैं थोड़ा टेस्टिंग करके देख सकूं। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, डी यूज़ करते हैं डिबगिंग के लिए। गाइस इसका भी मैंने जावा क्लास में डिबगिंग के लिए एक अलग से वो बनाई है जिसमें लॉग डी ही यूज़ करा है। तो गाइस आप अगर थोड़ा सा आपको इसमें कंफ्यूजन हो तो आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हो। एंड ये चीज़ हम इस कोर्स में भी कवर करेंगे बहुत डिटेल में, ताकि आप लोगों को कोई जो भी चीज़ हमारी अभी तक छूट गई है गाइस, कि मैंने ऊपर ऊपर से बता दिया पिछले जितने कोर्सेज में हमने बस डिस्कस करी बट डिटेल में कोई डिस्कस नहीं करा, तो वो जो चीज़ जो हमारी छूट गई है, जो छोटी छोटी ऐसी चीज़ें हैं, वो क्या हम इस कोर्स में पूरे अच्छे से कवर करेंगे एंड उसका एक एक इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे एंड कैसे वर्क करता है। तो बेसिकली लॉग डी गाइस ऐसे वर्क करता है कि सिंपल जो ऐसे वाले वर्क होते हैं जो हमें टेस्टिंग के लिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए चाहिए होते हैं, तो हमें टेस्ट जब करके होने हैं कि अच्छा अगर मैं यहाँ पे ये ऐड कर दूँ तो ये एरर आनी चाहिए या इस एरर को कैसे सॉल्व करूँगा, तो उसकी जगह हम क्या यूज़ करते हैं, लॉग डी यूज़ करते हैं, ताकि हम जो हमारे, अगर मैं टेस्ट कर रहा हूँ कोई एरर तो उस एरर की जो टेस्टिंग है उसका मुझे रिजल्ट पता लगे। तो उसका रिजल्ट पता करने के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं, लॉग डी यूज़ करते हैं। फिर उसके बाद आ गया हमारा वर्बोस। तो वर्बोस गाइस बेसिकली बहुत मिनिस्क्यूल जो इंफॉर्मेशन होती है हमें एरर की किसी, हमें वो चाहिए होती है तो हम यूज़ करते हैं। ये बहुत कोई मेजर वो नहीं है, ये हम बहुत रेयरली यूज़ करते हैं। अब गाइस एक हमारी है सिक्स्थ एरर जो हम कभी यूज़ नहीं करते, बट लेकिन आप इसे किसी को इम्प्रेस करने के लिए कह सकते हो, क्योंकि इसकी भी इंफॉर्मेशन होती आ, आपको होनी चाहिए कि ये भी एक एरर लॉग की होती है जिसे हम यूज़ करते हैं। एंड इसका नाम बेसिकली गाइस डब्ल्यू टी एफ इसकी शॉर्ट फॉर्म है। एंड अगर आप इसे गेस करो तो डब्ल्यू टी एफ की फुल फॉर्म वो नहीं होगी जो आप सोच रहे हो, इसकी बेसिकली फुल फॉर्म है व्हाट अ टेरिबल फेलियर। तो बेसिकली गाइस ये वाला जो डिबगिंग होती है ये हम कभी <laughs> यूज़ नहीं करते। ये बेसिकली जो लॉग में जब हम डब्ल्यू टी एफ यूज़ करते हैं तो इसका ये मतलब होता है कोई बहुत बहुत बुरी फेटल एरर आई है हमारी। एंड ये जो फेटल एरर आई है इसको गाइस हम डब्ल्यू टी एफ यूज़ कभी क्यों नहीं करते, क्योंकि ये जो फेटल एरर वाली ये होती है इसको कोई हैंडल करने के लिए मेथड नहीं है, सिर्फ होता है यूज़ करना है। आप फैंसी एक तरीके से फैंसी वो सोच लो, नेम सोच लो, लेकिन इसका कोई ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। ये बेसिकली क्योंकि जैसे error warn info debug and verbose होता है, इन सबको हैंडल करने के लिए हमारे पास अलग अलग मेथड्स हैं, अलग अलग प्लान्स हैं, हम कर सकते हैं। बट जो ये वाली होती है ये बेसिकली क्या होती है, फेटल एरर होती है एंड बेसिकली इसको कभी यूज़ नहीं करते हैं गाइस। ये बेसिकली एक बस नॉलेज के लिए मैंने आपको बताई है कि बेसिकली एक हमारे पास सिक्स्थ भी लॉग की फाइल होती है। अब गाइज हमारा यहाँ पे लॉग का कंप्लीट हो गया है। अब जब हम ऐप पे चलेंगे तो इसका प्रैक्टिकल यूज़ भी देखेंगे हम, बट फिलहाल अब किस पे चलेंगे हम, एक अपने नए ऐप पे चलेंगे एंड उस ऐप पे देखेंगे कि बेसिकली हमें करना क्या है।
सो गाइस अब हम एक नए ऐप से स्टार्ट करेंगे जो क्या है GitHub repo search. I know बहुत हम बहुत बार बार स्विच कर रहे हैं ऐप्स, लेकिन गाइस जो चीज़ें हम कॉन्सेप्ट सीखने हैं हमें बार बार थोड़े थोड़े जो है ना कॉन्सेप्ट एक एक ऐप से सीखने पड़ेंगे। एंड अब कौन सा कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं हम कि हमें नेट से कनेक्ट करके, क्योंकि गाइस अभी तक हमने जो Networking करी थी उसमें हमने बहुत मिनिमल इंटरेक्शन था हमारा एंड ऑलरेडी वो पूरा हमारा पूरा हुआ हुआ था। जबकि अब हमें क्या करना है, अब हमें गाइस इंटरेक्ट करना है नेट से कनेक्ट करके और सारे कंपोनेंट्स को क्या करना है, मिक्सअप करना है। तो उसके लिए पहले हम एक थोड़ा सा क्या ले लेते हैं, एक्सपीरियंस ले लेते हैं थोड़े से छोटे ऐप्स में, ताकि फिर जब हम सारे कंपोनेंट्स मिक्स करें अपने सनशाइन में तो हमें कंफ्यूजन ना हो। ओके, एंड इस बेसिकली इस वाले गिटहब रेपो सर्च में बेसिकली क्या होगा कि हमें एक यूआरएल इसमें कोई भी देंगे, उसमें गाइस हम एंटर करेंगे कि हमें कौन सा गिटहब का प्रोजेक्ट सर्च करना है, तो सिंपल वो वाला प्रोजेक्ट सर्च होके हमारे पास आ जाएगा। तो ये कौन सा है और बेसिकली किससे नेट से कनेक्ट करके होगा कि हमारे ऐप में सिंपल हम यूआरएल डालेंगे, सर्च करेगा एंड वो हमें क्या कर देगा, फेच करके रिजल्ट दे देगा। इसमें हम कौन सा यूआरएल यूज करेंगे वो है guys API GitHub dot com search repositories, query क्या है इसमें एंड्रॉइड एंड सॉर्ट करा है स्टार्स के हेल्प से। तो यहाँ पे अगर आप इसकी सर्च करोगे, इसको लिंक को रन करोगे तो बेसिकली ये लिंक भी मैं किसमें दे दूंगा, यूआरएल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो गाइस आपको कोई प्रॉब्लम ना हो ताकि। एंड इसमें बेसिकली हमारे पास पूरी की पूरी रिपोजिटरी है। इसे जेसन गाइस हम ऑलरेडी Networking में डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे हम जेसन की हेल्प से डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, तो इसमें जेसन पार्सिंग करेंगे हम एंड वही इस कॉन्सेप्ट है, थोड़ी सी नई चीज़ें हैं वो सीख लेंगे कि कैसे वर्क करेंगे। तो इसे क्या कर लेते हैं गाइस, यहाँ से आप सिंपल कोड को डाउनलोड कर लो एंड जैसे ही डाउनलोड हो जाए इसको क्या कर लेंगे आप बंद कर लेना। फिलहाल मैं इसकी क्या देख लेते हैं कि जो लोग इंपोर्ट हो जाएगा जिनके कोई एरर ना आए गुड, और जिनका ना आए तो सेम गाइस ये हम बहुत बार कर चुके हैं। अब सिंपल मैं सोर्स में जाके इसकी फाइल्स ओपन कर लूंगा और उसे कॉपी पेस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं गया मेन में एंड मेन के बाद गाइस किस किस में खोलनी है हमें, रिसोर्स खोलनी है एंड कौन सी खोलनी है हमें, जो हमारा पैकेज नेम है। इसका नाम क्या है, जो हमें नाम रखना है इसका प्रोजेक्ट का, डेटा फ्रॉम इंटरनेट। ओके, इसमें गाइस अगर आप देखो जो हमारी पैकेज नेम के अंदर दो फाइल्स हैं, एक तो मेन एक्टिविटी डॉट जावा है और एक कौन सी है यूटिलिटीज के नाम से है, मतलब एक पैकेज फाइल है। इसको भी खोल लेता हूँ। तो अब क्या कर लेते हैं, इसे इसे कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, एक नया ऐप कर लेते हैं। इसका गाइस क्या देखना, पैकेज डेटा फ्रॉम इंटरनेट, ये हमें सेम रखना है। ओके, इस चीज़ का ध्यान रखना कि हमें इसमें कोई इशू नहीं करना और रिसोर्स वाले का वही करेंगे जैसे हमने पहले उसमें कहा था कि सिंपल हम कॉपी कर लेंगे।
कैसे? सिंपल मेरा यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है ये वाला। सिंपल मैं इसे क्या करूँगा, एक्सट्रैक्ट हेयर कर लेंगे। यहाँ पे क्या आ गई ये मेरे पास एक्सट्रैक्ट होके आ गई। मैं इस जिप फाइल को डिलीट कर दूंगा और इसका जो रिसोर्स वाला है वो कॉपी पेस्ट करके सिंपल पेस्ट कर देंगे हम। लेकिन उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं अपना। तो मैं यहाँ पे आ गया क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे एंड यहाँ पे सिंपली मुझे क्या करनी है, एक एम्प्टी एक्टिविटी सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे मैंने नेक्स्ट करा, इसका एप्लीकेशन का नाम क्या रखना है मुझे, डेटा फ्रॉम इंटरनेट। अब गाइस मैंने यहाँ पे नाम इसका डेटा फ्रॉम इंटरनेट क्यों रखा है, क्योंकि ये हमारे पैकेज नेम में यही आ रहा है। ओके, तो ये आप, आप देख सकते हो मेरा जो पैकेज नेम है वही शो कर रहा है। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, ये फर्स्ट स्टेप होता है कि हमें पैकेज नेम देखना ही देखना होता है। एंड इसे कर देंगे फिनिश। एंड गाइस इस चीज़ में कंफ्यूज मत होना कि बहुत से प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, कौन से वाला आप किस पे फोकस करना है। हम स्विच करते रहेंगे प्रोजेक्ट्स के बीच में, क्योंकि गाइस ऐसा है कुछ कॉन्सेप्ट्स हमारे ऐसे हैं, आपने Networking समझ तो लिया था उस टाइम पे जब हमने Networking Beginner में Networking कर रहे थे, लेकिन गाइज अब ऐसा है उसे करे हुए अब टाइम हो चुका है, कई लोग उसके कई सारे कॉन्सेप्ट भूल गए होंगे, जेसन पार्सिंग क्या था, कैसे हमने कनेक्ट करा था। तो हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं, एक फीडबैक ले रहे हैं थोड़ा सा, ताकि हमें फिर से यूज टू हो जाएं, क्योंकि हमारे सनशाइन में भी हमें क्या करना है, ऑनलाइन हमें फेच करना है किस क्या वेदर, एक पर्टिकुलर यू आर जो वेदर कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो डेटा अपलोड करती है रोज़, वहाँ से हम फेच करेंगे एपीआई के थ्रू। तो गाइस इसलिए हम क्या कर रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप एक एक प्रोजेक्ट ले रहे हैं। एंड अभी बहुत से प्रोजेक्ट हमारे चेंज होंगे इस वाले intermediate में, तो गाइस प्रॉब्लम होने की, परेशान होने की बात नहीं है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको ये चीज़ यूज टू होते रहोगे आप, क्योंकि इसमें क्या है गाइस, ये डिवाइडेड है पार्ट्स में, एक बड़े प्रोजेक्ट ना होके अलग-अलग पार्ट्स में ये डिवाइडेड है, तो इसलिए थोड़ा सा ताकि हमारी आसानी रहे। तो यहाँ पे क्या खुल गया है, मेरा ऐप खुल गया है गाइस। एंड यहाँ पे हमारा ये भी आ गया डेटा फ्रॉम इंटरनेट। एंड इससे पहले ये करें, क्या करते हैं पहले गाइस, इसी का इतने वो सिंग भी हो रहा है, इसका जो हमारा जो मैंने ऑनलाइन डाउनलोड किया था, जो मेरा कोड है राइट, जो गिटहब से मैंने डाउनलोड किया था, ये वो वाला है। सिंपल इसमें ऐप में जाके, सोर्स में जाके, मेन में जाके, रिसोर्स फोल्डर क्या कर लेते हैं गाइस, कॉपी कर लेते हैं इसका पूरा। एंड इसे मैंने क्या कर लिया, कॉपी कर लिया एंड इसे बंद कर दिया। अब किस में चलेंगे, अपने ऐप में चलेंगे। ऐप में पहले यही रिसोर्स वाला कंप्लीट कर लेते हैं, फिर अपना क्या ऑनलाइन वाला करेंगे। एंड यहाँ पे न्यू जाके सिंपल क्या कर लेंगे, शो इन एक्सप्लोरर कर देंगे। शो इन एक्सप्लोरर में हमारे रिसोर्स फोल्डर आ गया। एंड रिसोर्स पे क्या कर देंगे गाइस, कंट्रोल वी कर देंगे हम। तो जितनी भी हमारी क्या थी रिसोर्स वाली फाइल्स थी वो कॉपी पेस्ट हो चुकी हैं। तो अब हमें इनमें कुछ नहीं करना है, तो इसे बंद कर दूंगा मैं। किस पे दोबारा चलते हैं, अपने एंड्रॉयड स्टूडियो पे। अब हमें किस पे चलना है, इसे कॉपी पेस्ट करनी है अपनी फाइल्स को। सबसे पहले देख लेते हैं मेन उसमें। तो मेन उसमें कुछ टू डू है, टू डू है गाइस। इसको बेसिकली यहाँ पे हमारे पास क्या क्या करना है कि हमें एक एडिट टेक्स्ट बनाना है एम सर्च बॉक्स यूआरएल के लिए और एक सर्च रिजल्ट्स के लिए। तीन अलग अलग चीज़ों के लिए हमें टू डू है इसमें और उन्हें कनेक्ट करना है किससे टेक्स्ट व्यू से। तो ये चीज़ गाइज आप चाहो तो कॉपी कर सकते हो, मैं फिलहाल कॉपी नहीं कर रहा क्योंकि इसकी मुझे ज़रूरत फील नहीं होती, लेकिन अगर आपको करनी है तो आप कर लेना, क्योंकि ये बेसिकली आपको क्या बताएगा कि हमें क्या क्या इन फ्यूचर करना है। ओके, तो इसे मैं बंद कर देता हूँ, इसमें अभी हमारे पास कुछ नहीं है एंड रिसोर्स मैं ऑलरेडी कॉपी कर चुका हूँ, तो मुझे अब क्या है रिसोर्स की भी ज़रूरत नहीं है। अब बस दो फाइल्स हैं, ये कौन सी है यूआरएल की, तो यूआरएल भी अब हमें मैं सिंपल इसे क्या दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या आप यहाँ से वीडियो में से भी देख के कर लेना, तो कोई इशू नहीं है। अब सिंपल क्या है यूटिलिटीज़ की मुझे फाइल कॉपी करनी है एंड ये किस नाम से, नेटवर्क यूटिलिटीज़ के नाम से। तो मैं सिंपल इसको नेटवर्क यूटिलिटीज़ को यहाँ से इसका नेम कॉपी कर लूंगा और पैकेज का नेम क्या है यूटिलिटीज़ गाइस। तो सिंपल मैं एंड्रॉयड स्टूडियो पे जाके कहाँ पे जो हमारा पैकेज है, जो कौन सा पैकेज नेम जो होता है गाइस हमारा, उस पर सिंपल जाके राइट क्लिक करके मैं न्यू क्या बना लूंगा, यहाँ पे एक पैकेज फाइल बना लूंगा, किस नाम से, यूटिलिटीज़ के नाम से। तो यहाँ पे मैंने क्या बना लिया, यूटिलिटीज़ के नाम से एक पैकेज बना लिया है। एंड इस पैकेज के अंदर गाइस आप यूटिलिटीज़ पैकेज के ऊपर आपको राइट क्लिक करके एक न्यू क्या बनानी है, जावा फाइल क्रिएट करनी है। इसका नाम मैं ऑलरेडी नेटवर्क यूटिलिटीज़ कॉपी कर चुका था। मैंने सिंपल क्या क्लास यहाँ पे क्रिएट कर दी है और यहाँ पे क्या आ गया हमारा पैकेज नेम आ गया data from internet utilities, right, और क्लास आ गई हमारी नेटवर्क यूटिलिटीज़। अब सिंपल क्या करूंगा मैं इसे कॉपी पेस्ट कर लूंगा हमारा कोड। एंड कहाँ से कॉपी करना गाइस, आप पैकेज से भी कॉपी कर सकते हो, खाली इंपोर्ट से भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो मैं इंपोर्ट से कर लूंगा एंड यहाँ तक मैंने कर लिया एंड सिंपली मैं इसे क्या कर दूंगा, क्लोज कर दूंगा एंड इससे ओके गाइस ये हमारा क्या हो गया, पूरा कॉपी हो गया है यहाँ पे और हमारी कोई एरर भी नहीं आ रही क्योंकि हम ऑलरेडी कौन सी अपने रिसोर्स में Layout फाइल ज़्यादातर कॉपी कर चुके हैं, 90% सब कुछ कॉपी कर दिया है हमने। एंड रिसोर्स में लास्ट उसमें गाइस एक क्या प्रॉब्लम आ रही थी, हमारे थीम्स की प्रॉब्लम आ रही थी, राइट। तो यहाँ पे वो भी देख लेते हैं कि उसमें तो एरर नहीं आ रही, तो यहाँ पे भी कोई एरर नहीं आ रही। वैसे मैंने फिक्स कर दिया है गाइस, वो मैंने इन डिफ़ॉल्ट ही ऐड कर दिया उसे, ना कि अलग से ऐड करके की जगह मैंने इसी में ही ऐड कर दिया ताकि किसी को परेशानी ना हो। तो ये ये हो गया है। एंड एक चीज़ और मैनिफेस्ट फाइल और चेक कर लेते हैं कि मैनिफेस्ट जैसे ये थीम डॉट फ्रॉम कहाँ से ले रहा है, डेटा इंटरनेट से ले रहा है। इसको क्या कर लेते हैं गाइज, ये वाला थीम ना यूज़ करके हमें कहाँ करना है, ऐप थीम चाहिए। तो यहाँ पे सिंपल आप इसे ये चेंज कर लेना, यहाँ पे एक ऐप थीम आ जाएगा हमारा, क्योंकि मुझे पुराना वाला इसके साथ जो आया था वो वाला चाहिए। तो ये हो गया हमारा। एंड इसे मैं बंद कर देता हूँ, एक्सएमएल बंद कर देता हूँ, नेटवर्क यूटिलिटीज़ बंद कर देते हैं। अब सिंपल हमारी कौन सी दो फाइल्स बची हैं, एक तो हमारी जो क्लास वाली फाइल है जावा वाली, और एक कौन सी है हमारी Layout वाली। अब इसमें हमारे टू डू गिवन है ऑलरेडी, हमें क्या क्या करना है। सबसे पहले तो इसमें यही है कि इसका क्या करना है, change the constraint layout to a linear layout. अब गाइस इसने ये क्यों कहा है कि हमें लीनियर Layout में चेंज करना है, क्योंकि हमें क्या दिखाना है गाइस, सर्च रिजल्ट्स दिखाना है, तो हमें उसे एक के ऊपर एक स्टैक वाइज शो करना है। तो क्योंकि कॉन्स्टेंट Layout में वो तो नहीं हो सकता, कॉन्स्टेंट Layout मैंने आपको बत, क्या बताया था, कंस्ट्रक्टिव Layout होता है। आप इसे कर सकते हो, डिज़ाइन कर सकते हो, रिस्पॉन्सिव Layout के लिए, बट फिलहाल अभी ये यहाँ पे क्या नहीं है, सक्सेसफुल नहीं होगा। तो सिंपल मैं यहाँ पे जो कॉन्स्ट्रेंट Layout है इसे क्या कर दूंगा गाइस, डिलीट कर दूंगा। और यहाँ पे क्या ले लेंगे हम, एक लीनियर Layout. तो ये क्या आ गया हमारा लीनियर Layout आ गया। एंड ये जो जितने भी टू डू हैं गाइस मैं फिलहाल डिलीट कर दूंगा अपने उससे, क्योंकि मुझे आइडिया है कि कितने चेंजेस करने हैं हमें। एंड ये थोड़ा मुझे थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टिंग लगता है गाइस, आप अपने उसमें रहन देना ताकि आपको पता रहे कि हमें क्या क्या करना है। ओके एंड सिंपल ये हो गया। एंड ये जो हमारा ये वाला टेक्स्ट भी है अभी पूरा क्यों कॉन्स्ट्रेंट का ही लिखा हुआ है, तो ये भी मैं डिलीट ही कर दूंगा। क्या कहते हैं, फ्रेश ही स्टार्ट कर लेते हैं गाइस। एंड यहाँ पे हमारी क्या आ रही है, एरर आ रही है। अब ये एरर क्यों आ रही है, क्योंकि गाइस यहाँ पे हमने लीनियर Layout में सबसे पहले क्या देनी होती है, हमें ओरिएंटेशन देनी होती है। ओरिएंटेशन हमने दी नहीं है, तो यहाँ पे मैं ओरिएंटेशन दे देता हूँ। क्या दे देंगे, वर्टिकल दे देंगे, क्योंकि हमें लिस्ट की फॉर्म में चाहिए ना कि हॉरिजॉन्टली। तो यहाँ पे मैंने ओरिएंटेशन दे दिया एंड ओरिएंटेशन देने के बाद क्या हो गई गाइस, हमारा यहाँ पे जो एरर थी वो हो गई रिमूव। एंड गाइस यहाँ तक का जो हमारा पूरा प्रोजेक्ट कॉपी करना था एंड उसमें क्या क्या चेंजेस करने थे वो हो गए। अब चीज़ें ऐड करेंगे, इसका क्या क्या करेंगे गाइस, एक तो Layout बनाएंगे हम इसका, फिर Layout बना के हमें वो Layout कनेक्ट करना है किससे, हमारी जावा फाइल से। मतलब जो हमारी क्या क्या है इसमें, एक हमारे ऐप में क्या चाहिए कि मुझे चाहिए कि मैं जब सर्च करूँ एक यूआरएल, मुझे गिटहब की जो रिपोजिटरीज हैं उसकी सर्च करके मेरे पास आ जाए। तो उसके लिए यूआरएल एंटर करने के लिए एक जगह भी चाहिए होगी मुझे, तो वो जगह जो हमें चाहिए होगी, तो हमारे पास अलग-अलग टेक्स्ट व्यूज होंगे गाइस, कौन-कौन से तरीके के, जो हमारा एक सर्च का होगा, एक एडिट का होगा, एक में हम डालेंगे भी राइट, जिसमें एक यूआरएल हमें Input करना है, एक में उससे फिर सर्च करेंगे, एक बटन भी होगा। तो हमारे वो वाले कौन से जो टेक्स्ट व्यू है उसे हमें कहाँ से कनेक्ट करना होगा, जावा से भी कनेक्ट करना होगा। तो फिलहाल क्या करेंगे, अभी हम क्या बनाएंगे, खाली का इस Layout डिजाइन कर रहे हैं, अभी हम लॉजिक उसका क्रिएट नहीं कर रहे हैं, अभी खाली क्या कर रहे हैं, लॉजिक डिजाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पे लॉजिक डिजाइन कर लेंगे एंड फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जो हमारे नेम स्पेस की गाइस हमें ज़रूरत नहीं है, हम वो डिलीट कर देंगे। तो ये वाला जो नेम स्पेस है इसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। एंड इसके बाद एक चीज़ ऐड कर देंगे जो हमारे टूल्स होते हैं गाइस। टूल्स मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि टूल्स हम क्यों यूज़ करते हैं। जैसे अगर कोई हिंट करना होता है, प्लेस होल्डर, इन सारी चीज़ों को जब हमें ऐड करना होता है तो हमें टूल्स की ज़रूरत होती है। तो अभी हम क्योंकि प्लेस होल्डर टेक्स्ट यूज़ करेंगे गाइस एंड उसमें और भी कुछ इंप्लीमेंट देखेंगे, तो इसलिए हमें क्या पड़ेगी, ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए मैंने क्या यहाँ पे पहले ही टूल्स ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे थोड़ी सी हमें पैडिंग भी ऐड करनी है, तो यहाँ पे मैं सिंपल क्या कर देता हूँ, पैडिंग भी ऐड कर देता हूँ, नीचे ऐड कर देता है। तो एक तो पैडिंग टॉप करनी है मुझे, और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी डायमंड में ये हमारी क्या है, ऑलरेडी गाइस ये हमने क्या कर रखी है, ऑलरेडी डिफाइंड है हमारी, सिर्फ हमें क्या करनी है, यूज करनी है। और डायमंड कौन सी हमारी वो है, अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे कहाँ गया हमारा डायमंड्स, ये है। डायमंड्स में मैं इसे खोलूँ तो ऑलरेडी हमारे पास हॉरिजॉन्टल मार्जिन और वर्टिकल मार्जिन ऑलरेडी क्या है, प्री डिफाइंड है कि राइट। तो हम इसी का यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे क्या यूज़ कर लेंगे, at the rate diamond use कर लेंगे। एंड यहाँ पे क्या चाहिए हमें, वर्टिकल मार्जिन चाहिए, तो मैंने पैडिंग टॉप में क्या डाल दी, वर्टिकल मार्जिन। एक मुझे राइट में पैडिंग देनी है, तो एक ये क्या आ गया, पैडिंग राइट में आ गया हॉरिजॉन्टल मार्जिन, एक आ गया पैडिंग लेफ्ट दे देंगे, पैडिंग लेफ्ट में भी क्या आ जाएगी हमारी हॉरिजॉन्टल मार्जिन ही आएगी। एंड एक चीज़ और गाइस, यहाँ पे टूल्स का हम क्या ऐड कर देंगे, कॉन्टेक्स्ट भी ऐड करेंगे। कौन सी हमारे किस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ कर रहे हैं हम टूल्स, मेन एक्टिविटी में। तो सिंपल यहाँ पे क्या दे दी मैंने, मेन एक्टिविटी। अब यहाँ पे पूरा पैकेज नेम भी दे सकते हैं, कॉम डॉट, यहाँ पे क्या आ गया मेरे पास पूरी की पूरी पैकेज नेम आ गया इसका। एंड सिंपली क्या कर दिया मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। जो टूल्स का कॉन्टेक्स्ट था वो भी हमने डिफाइन कर दिया है यहाँ पे कि यूज कहाँ होगा ये। अब हमें क्या बनाना है गाइज, एक एडिट टेक्स्ट बनाना है। एडिट टेक्स्ट क्यों बना रहे हैं हम, क्योंकि जहाँ पे यूआरएल होगा गाइज Input भी तो होगा कहीं से, राइट। तो यहाँ पे क्या बना लेते हैं, एक एडिट टेक्स्ट क्रिएट कर लेते हैं और इसकी हाइट क्या रख लेते हैं, इसकी विड्थ रख लेते हैं मैच पेरेंट एंड हाइट लिख देते हैं इसकी रैप कंटेंट। टेक्स्ट साइज ले लेते हैं इसका 22 SP और यहाँ पे क्या दे देते हैं, हिंट दे देते हैं। हिंट बेसिकली गाइस क्या है, अब यहाँ पे अगर आप देखो जैसे मैंने हिंट लिया है यहाँ पे हमारा टूल्स क्या है हाईलाइट हो गया, राइट। तो गाइस मैंने क्या बताया था आपको, टूल्स किस लिए यूज होता है, प्लेस होल्डर के लिए। ये चीज़ हम बहुत पुराने कोर्सेज में डिस्कस कर चुके हैं कि टूल्स कॉन्टेक्स्ट कैसे रन होते हैं। तो यहाँ पे जो एंड्रॉइड का हिंट है जैसे मैंने वो किया वो आ गया हमारे पास। और हिंट में क्या देंगे कि हमें क्या बताना है कि अपनी क्वेरी एंटर करो और सर्च कर लो, राइट। तो वही हिंट देंगे यहाँ पे। यहाँ पे लिख दूंगा मैं enter enter a query then click search. तो यहाँ पे हमने क्या आ, क्या बता दिया इसे कि तुम्हें क्या करना है। और गाइज हिंट बेसिकली होता क्या है ये भी हम आप देख चुके हो कि अगर मैं यहाँ पे डिजाइन में देखूं तो यहाँ पे जो हमारा एडिट टेक्स्ट है उसके अंदर लिख के आ रहा है enter a query then click search. तो यूजर को पता लग गया कि यहाँ पे करना क्या है, हमें क्लिक करना है ताकि हम इसमें क्या कर सकें, अपना Input दे सके। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे ये हिंट क्या हो जाता है, डिसअपेयर हो जाता है। तो ये क्या होता है, एक प्लेस होल्डर टेक्स्ट होता है जो बैकग्राउंड में रहता है। और एक चीज़ और गाइज इसको क्या दे देते हैं, एक आईडी भी दे देते हैं ताकि हमें, क्योंकि ये तो एक क्या है टेक्स्ट व्यू, एक एडिट टेक्स्ट व्यू है, राइट। हमें इसे क्या करना है, रेफर भी करना है तो ताकि इसमें वैल्यू डाल सकें। तो मैं यहाँ पे क्या दे दूंगा, इसकी एक आईडी दे देंगे सर्च बॉक्स। अब क्या करेंगे, एक और टेक्स्ट व्यू ले लेंगे गाइज यहाँ पे। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या ले लेता हूँ, एक टेक्स्ट व्यू ले लेता हूँ। एंड यहाँ पे बेसिकली क्या कर देंगे गाइस, रैप कंटेंट दे देंगे यहाँ पे। एंड बेसिकली किस लिए है कि जो हमारी क्वेरी होके आएगी, राइट, हमें वो शो होनी है यूजर को। तो यहाँ पे इसको मैं पहले टैग बंद कर देता हूँ और फिर इसके जो और Input है वो दे लेते हैं। टेक्स्ट साइज दे देते हैं 22 SP, एक आईडी दे देते हैं गाइस इसकी, क्या दे देते हैं टीवी यूआरएल डिस्प्ले, और इस पर टेक्स्ट दे देते हैं click search and your URL will show up here. यहाँ पे ये हो गया हमारा यूआरएल जो शो होगा। और एक क्या दे देते हैं, मार्जिन दे देते हैं टॉप पे ताकि थोड़ा सा डिस्टेंस रहे, कितना 8 dp दे लेते हैं। इसी के साथ गाइस मैंने गलत कर दिया, मैंने किसमें कर दिया, एडिट टेक्स्ट में ऐड कर दिया। तो ये बेसिकली मैं यहाँ से कट कर दूंगा एंड हम इसमें यहाँ पे नीचे लिख लेंगे इसे। ओके, मैंने एडिट टेक्स्ट में लिख दिया था। एंड ये आ गया हमारा टेक्स्ट व्यू, इसमें ये पूरा क्रिएट हो गया, टेक्स्ट व्यू आ गया हमारा। अब एक बार क्या देख लेते हैं गाइस, अपना डिज़ाइन देख लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे क्या आ रहा है, डिज़ाइन सही से आ रहा है। यहाँ पे क्वेरी एंटर होगी और यहाँ पे शो होगा।
ये बस दो वो हुए हैं। अब क्या करना है, हमें स्क्रॉल व्यू करना है, मतलब हमारे पास ये जो गाइस नीचे वाली जगह है इसके यहाँ पे क्या आएगा, जो हमारी रिपोजिटरी सर्च होके आएंगे। तो मुझे चाहिए कि ये स्क्रॉल हो, तो स्क्रॉल हो उसके लिए अब यहाँ पे क्या ऐड कर देंगे हम, स्क्रॉल व्यू ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे सिंपली मैं क्या यूज कर लूंगा, स्क्रॉल व्यू ऐड कर लूंगा। इसके विड्थ को तो क्या कर देंगे, मैच पेरेंट, एंड इसकी हाइट को कर देंगे रैप कंटेंट, और इसमें क्या दे देंगे, मार्जिन टॉप दे देंगे कितनी, 16 डीपी, ताकि जो ऊपर वाला है उससे बिल्कुल लग के ना आएगा। इसे यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, इसका स्क्रॉल व्यू में इसका एंगल ब्रैकेट बंद कर दिया है। अब गाइस क्या चाहिए मुझे कि ये वजह स्क्रॉल व्यू है, इसमें जो हमारा रिजल्ट आए वो इसके एक टेक्स्ट व्यू में सेट होना चाहिए। ये चीज़ हम ऑलरेडी टॉयज वाले उसमें, एंड दूसरा कौन सा था गाइस हमारा सनशाइन वाला, हमने ऑलरेडी इसमें प्रैक्टिस कर ली है कि कैसे एक टेक्स्ट व्यू में हम शो करवा सकते हैं डेटा। तो गाइस यहाँ पे भी हम वही कर रहे हैं लिटरली। ये जो ऊपर दो है यहाँ पे क्या है, एक क्वेरी हमने एंटर करी, यहाँ पे सर्च कर लेंगे, फिर हमें यहाँ पे क्या आ जाएगा, शो हो जाएगा कि हमारा यूआरएल क्या है। और जो नीचे जितना भी स्क्रॉल व्यू के नीचे है इसमें बेसिकली कौन सा आएंगे, जो हमारे रिजल्ट आएंगे, जो गिटहब से सर्च होके हमारी क्वेरी सर्च होके रिजल्ट आएगा, राइट। तो हमें क्या करना है, इतने पार्ट में हमें क्वेरी चाहिए जो सर्च होके आए और यहाँ पे ऊपर क्वेरी शो करेगी। तो ये हमारा पूरा सेट हो चुका है। तो यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू और ऐड कर लूंगा मैं, जिसमें जितने भी हमारे रिजल्ट आएंगे वो शो होगा, और इसके टेक्स्ट व्यू के दोनों में क्या कर लेंगे, रैप कंटेंट कर लेंगे, क्योंकि उतना ही शो करवाना है जितना बस रिजल्ट हो। टेक्स्ट साइज दे देते हैं कितना, 18 एस पी। यहाँ पे टेक्स्ट साइज की जगह टेक्स्ट आ गया खाली गाइस, तो यहाँ पे मैं दोबारा टाइप कर देता हूँ टेक्स्ट साइज 18 एस पी, एंड यहाँ पे आईडी दे देंगे ताकि हम इस पे क्या कर सकें, वैल्यू सेट कर सकें। यहाँ कर दूंगा टीवी गिटहब सर्च रिजल्ट्स जेसन, और यहाँ पे टेक्स्ट क्या दे देंगे हम, सर्च, या फिर इसे दे देंगे मेक अ सर्च। तो हमारा यहाँ पे गाइस क्या हो गया, पूरा हो चुका है, जो हमारा Layout था वो पूरा हो चुका है। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं हम किसमें, डिज़ाइन में देख लेते हैं यहाँ पे। एंड इसमें गाइस हमारे तीन तरीके के मैंने बनाए हैं, एक एडिट टेक्स्ट, एक टेक्स्ट व्यू और एक क्या बनाया, एक यहाँ पे अलग टेक्स्ट व्यू बनाया है। तो एक में क्या डालेंगे, जो एडिट टेक्स्ट है उसमें क्वेरी डालनी है, एक में हमें शो होगी कौन सी क्वेरी है ये वाली, और एक तीसरे उसमें हमें क्या शो होगा गाइस, रिजल्ट शो होंगे। तो ये तीन टेक्स्ट व्यू, एक एडिट टेक्स्ट है और दो टेक्स्ट व्यू है, तीनों का अलग अलग काम है। अब गाइस इनका अभी हमने सिर्फ क्या क्रिएट करा है, Layout क्रिएट करा है। अब इसको हमें, अब हमें क्या करना है गाइस, इसे कनेक्ट करना है किससे, अपने एक वेरिएबल बना लेंगे जिसमें हमें ये फील्ड स्टोर करवानी है। क्यों, जो हमारे पुराने वाले ऐप्स में भी था उसमें मैंने आपको बताया था ये चीज़ कि हम क्यों वेरिएबल बनाते हैं एंड कैसे हम ग्लोबल वेरिएबल बना के उसे कनेक्ट करेंगे ऑन क्रिएट में, ताकि हमारी जो रेफरेंस है ये टेक्स्ट व्यू की, उसमें चले जाए जो हम वेरिएबल आप क्रिएट करेंगे। तो सिंपल आप किस पे चलते हैं, अपनी मेन एक्टिविटी डॉट जावा पे चलते हैं एंड इस पे आप क्या क्रिएट कर लेते हैं, अपने टेक्स्ट व्यू। तो पहले सबसे पहले क्या क्रिएट कर लेंगे हम, जो हमारे ग्लोबल वेरिएबल हैं, ताकि हम उसे किसमें यूज कर सकें, ऑन क्रिएट में यूज कर सकें, क्या जो हमारे टेक्स्ट व्यू और एडिट टेक्स्ट है उसको रेफर करने के लिए गाइस। तो सबसे पहले किस टाइप का ग्लोबल वेरिएबल है हमारा, एडिट टेक्स्ट का। तो यहाँ पे क्या आ गया, एडिट टेक्स्ट, और यहाँ पे क्या है, ये सर्च बॉक्स था। तो यहाँ पे सिंपल मैं यहाँ पे क्या दे दूंगा इसे, search box edit text, right. और यहाँ पे क्या आ गई हमारा सेमीकोलन आ गया। तो एक क्या बन गया मेरा एडिट टेक्स्ट टाइप का सर्च बॉक्स बन गया। जो हमारा एडिट टेक्स्ट है, मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे सर्च बॉक्स है, इस बॉक्स में हम यूआरएल Input करेंगे एंड सर्च करेंगे, इसलिए मैंने क्या बनाया, सर्च बॉक्स के टाइप का बनाया। फिर अब क्या है, हमारे दो क्या है, टेक्स्ट व्यू है, तो सिंपल मैं टेक्स्ट व्यू ऐड कर दूंगा। अब अब हमारे दूसरे उसमें क्या था, जो हमारा यूआरएल था वो डिस्प्ले करवाना था, तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या ले लूंगा, M URL display text view. तो यहाँ पे हो गया हमारा ये वाला। अब तीसरे के लिए देख लेते हैं टेक्स्ट व्यू, यहाँ पे क्या ऐड करेंगे, ये वाला हमारा लास्ट वाला मैंने आपको क्या बताया था सर्च रिजल्ट्स के लिए, तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, सर्च रिजल्ट्स। तो यहाँ पे आ गया हमारा सर्च रिजल्ट्स। ओके, स्पेलिंग ई रह गया एंड यहाँ पे क्या हो गया हमारा कंप्लीट हो गया क्या, सर्च रिजल्ट्स। यहाँ पे स्पेस दे देते हैं ताकि थोड़ा बेटर लगे एंड ये हो गया। अब गाइस क्या करना है, हमारे तीनों जो ग्लोबल वेरिएबल थे वो सेट हो चुके हैं। एक किसके लिए जो सर्च बॉक्स हमने सबसे ऊपर बनाया था, फिर उसके लिए जहाँ पे हमारा दूसरा टेक्स्ट व्यू कौन सा था, जहाँ पे हमारा डिस्प्ले होगा क्या यूआरएल, जिस यूआरएल पे हमें फाइंड करना है। फिलहाल मैंने आपको ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक यूआरएल दे रखा है, तो हम वो वाला यूआरएल यूज करेंगे। एंड थर्ड हमारा कौन सा हो गया, सर्च रिजल्ट्स, जो सर्च रिजल्ट्स दिखाएगा। तो ये हो गया हमारे एक एडिट टेक्स्ट और दो टेक्स्ट व्यू। अब इसे क्या कर देंगे हम, कनेक्ट कर देंगे किससे, जो हमने Layout में सेट करे थे। तो मैं यहाँ पे सिंपली जो हमारा कौन सा M search edit text view है, इसको क्या कर देंगे, पहले कास्ट कर देंगे एंड यहाँ पे टेक्स्ट व्यू नहीं है, सॉरी ये एडिट टेक्स्ट है, तो यहाँ पे एडिट टेक्स्ट लेंगे, फाइंड व्यू बाय आईडी कर लेंगे गाइस। एंड सिंपल हम यहाँ पे R dot I D dot search करेंगे, तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, मैंने इसकी क्या दे दी थी, सर्च बॉक्स दे रखी थी आईडी, तो सिंपल मेरे पास क्या आ गया, सर्च बॉक्स। इसके बाद हमारा क्या है, M U R L display text view. अब ये क्या है हमारा टेक्स्ट व्यू है, तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या दे दूंगा, टेक्स्ट व्यू ही दे दूंगा एंड कास्टिंग कर दी यहाँ पे। इसके बाद सिंपल हम यहाँ पे R dot I D dot हमारा यू आर एल डिस्प्ले था, तो सिंपल यहाँ पे क्या आ गया, T V U R L display, जो हमने डिस्प्ले के लिए बनाया था, उस पर ये सेट कर दिया मैंने। अब इसके बाद तीसरा कौन सा है जो हमारा सर्च रिजल्ट्स था, तो मैं यहाँ पे सिंपल क्या दे दूंगा, सर्च रिजल्ट्स एंड ये भी टेक्स्ट व्यू है तो इसकी भी कास्टिंग कर देंगे टेक्स्ट व्यू की and find view by ID और यहाँ पे r dot I D dot यहाँ पे क्या आ गया हमारा TV GitHub search result JSON. तो हमारा जेसन में क्या मिलेगा हमें, सर्च रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि हमें किस चीज़ में मैंने आपको बताया था गाइस, हम यूआरएल पास कर रहे हैं। तो यूआरएल में मैंने आपको किसमें रन करवा के दिखा दिया ऑलरेडी यूआरएल, उसमें हमें क्या मिल रहा था, जेसन के उसमें रिस्पॉन्स मिल रहा था। तो जेसन में जो हमें रिस्पॉन्स मिल रहा था वो फीड करके हमें उसके, क्योंकि गाइस ये चीज़ हमने वहां पे भी समझी थी अपने अर्थक्वेक वाले ऐप में कि हमारे जो यूआरएल से रिस्पॉन्स मिलेगा हमें उसे क्या करना है, उसे कन्वर्ट करना है गाइस, किस टाइप के कंटेंट में, रीडेबल टाइप ऑफ कंटेंट में। मतलब जो चीज हमें जरूरत है हमें उस क्वेरी में से, जेसन क्वेरी में से फेच करके शो करना है। तो इस, इसलिए हम क्या कर रहे हैं इसमें गाइस अभी कन्वर्ट करेंगे। अभी हमने कोई लॉजिक नहीं लगाया, अभी सिंपल जो हमारे टेक्स्ट व्यू है हमने वो करे हैं। अब हमें ये चीज भी ऑपरेशन करना है कि उसे जो हम यूआरएल से फेच करेंगे जेसन, उसे पार्स करने से पहले वो चीज पास करेंगे जिसकी हमें जरूरत होगी। तो यहाँ तक क्या क्या पार्ट हो गया, एक पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया गाइस। हमने Layout क्रिएट कर लिया है एंड उसके बाद हमने उस Layout में जो सर्च बॉक्सेस थे उनको कनेक्ट कर दिया किसमें, अपनी जावा फाइल में। तो गाइस हमने यहाँ पे Layout बिल्ड कर लिया है एंड हमारा हमने उसे कनेक्ट भी कर लिया जो हमारा जावा में लॉजिक था, राइट। तो अब किस पे मूव करते हैं, नेक्स्ट पार्ट पे मूव करते हैं। ये हमारा अभी क्या कंप्लीट हुआ है, वन पार्ट कंप्लीट हुआ है। अब किस पे मूव करेंगे हम गाइस, क्योंकि अगर आप देखो हमारे उसमें एक क्वेश्चन क्या है, अब अगर हमें सर्च करना होगा रिपोजिटरी किसमें, गिटहब में, तो किसके थ्रू करेंगे, एक बटन के थ्रू करेंगे, क्योंकि आप जब तक एक बटन पे क्लिक नहीं करोगे एंड हमने कोई अलग से बटन क्लिक नहीं करा, सिंपल क्या रिजल्ट शो करने के लिए बटन तो ऐड करा है, उसमें ऐड टेक्स्ट भी तो ऐड कर लिया कि उसमें यूआरएल शो करेगा, यूआरएल के रिजल्ट शो करेगा एंड कहाँ पे कॉपी करेगा, तीन चीज हमने कर रखी है लेकिन कोई बटन नहीं बनाया। तो उस प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पे गाइस एक नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे। हम ऑलरेडी इस चीज को देख चुके हैं, वो क्या है, मेन्यूज। मेन्यूज हमने समझ रखा है, पेट में भी यूज कर चुके हैं हम बहुत डिटेल में, बट फिर भी अभी हमने उसे ज़्यादा डिटेल में पढ़ा नहीं है, उसकी फंक्शनैलिटी देखी लेकिन हमने ये नहीं देखा उसके अंदर हमारा क्या क्या डिफरेंस होते हैं एंड उसकी इनर वर्किंग कैसे वर्क करती है, किसकी, मेन्यू की। तो हम यहाँ पे गिटहब कोर्स में यूज़ करेंगे किसका, मेन्यू का, ताकि हम बटन ऐड, क्योंकि अगर हमें बटन ही ऐड करना है तो उससे किसी और लॉजिक से समझ के देख लेते हैं, तो हमें एक नया कॉन्सेप्ट भी पता चल जाएगा और हमारा बटन का भी काम हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, एंड्रॉयड में अपने जो गिटहब रिपोजिटरी सर्च वाला जो ऐप है उसमें क्या ऐड करना है गाइस, हमें मेन्यू ऐड करना है। एंड जो हमारे पास मेन्यू के लिए स्कीम होती है वो बेसिकली क्या होती है, मेन्यू आइटम, और यहाँ से ऐड हो जाता है गाइस मेन्यू। अब ये वाला जो हमारे पास सिंटैक्स है गाइस, ये है पुराना एंड्रॉयड का सिंटैक्स। जब हमारे पास जिंजर बेड से पहले जो फंक्शनैलिटी थी ये थी वो, तो यहाँ पे एक अलग से क्या होता था पुराने एंड्रॉयड में गाइस, जैसे हमारे अब क्या हमारा एक्शन बार में मेन्यू शो होता है, राइट। पहले ऐसा नहीं था, पहले एक मेन्यू के लिए डेडिकेटेड क्या था, स्लॉट था। अब उसमें हमारे जो ऑप्शंस थे वो हाइड हो जाते थे एंड कई बार शो नहीं होते, तो स्पेस क्या होती थी, हिंडर होती थी वहाँ पे बेसिकली। जो हम फुल फुल पोटेंशियल था हमारे मेन्यू ऑप्शंस का वो हम यूज़ नहीं कर पाते थे। तो इस चीज़ के लिए कि वो चीज़ हम ओवरकम कर सकें, हमारे नए वाले वर्जन्स में क्या है, शो ऑन जो हमारा ओवरफ्लो मेन्यू है गाइस, उसमें बेसिकली वो ऊपर ऐड हो जाते हैं, जिससे हमारे जो हाइड नहीं होते एक तो मेन्यू ऑप्शंस एंड हमारे ज़्यादा फंक्शनैलिटी मिलती है उसमें। तो जो हमारा अपडेटेड इसका सिंटेक्स है वो देख लेते हैं। एंड बेसिकली यहाँ पे हमारा अपडेटेड वाला है कैसा कि जैसे पहले अलग मेन्यू का पूरा ऑप्शन होता था, राइट। अब सिंपल क्या करते हैं, हम एक्शन बार में यहाँ पे ऐड कर देते हैं और कब तक ऐड कर सकते हैं, जब तक यहाँ एक्शन बार में स्पेस बची है तब तक हम यहाँ पे यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब ऐड कर सकते हैं। अब अगर यहाँ पे आप सोच लो एक्शन बार मेरी यहाँ तक फिल अप हो गई, राइट, एंड अब जगह नहीं बचेगी तो हम यहाँ पे कुछ और ऐड नहीं कर सकते। तो ये जो हमारी नई एक्शन बार है, जो हमारा नया सिंटेक्स था मेन्यू का, वो हमारे लिए बहुत हेल्पफुल रहा। क्यों? क्योंकि गाइज अब आप ज़्यादा ऑप्टिमाइज कर सकते हो किसको, अपने मेन्यूज़ को। और ये कौन से होते हैं, हमारे कस्टमाइजेबल ऑप्शंस होते हैं, मतलब कहाँ क्लिक करना है, क्लिक होके क्या होगा, वो सब किसके हाथों में, हमारे हाथों में है। अब इसका सिंटेक्स देख लेते हैं नए वाले इसका मेन्यू ऑप्शंस का। तो बेसिकली इसका सिंटेक्स क्या होता है, यहाँ पे आ गया हमारे पास नेम स्पेस एक एंड्रॉइड का, एक ऐप का, और यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास आइटम आ गया। एंड इसमें गाइस आप ये देखो हमारे आईडी तो क्या है, एक्शन सर्च है। जैसे सर्च का मुझे लगाना है कि सर्च हो इस पे, तो यहाँ पे मैंने आईडी क्या दे दी, search. Order in category, order in category का इस कभी यूज होता है कि हमें कौन सी पहले शो करना है। अब यहाँ पे ऑलरेडी हम क्योंकि बस अभी एक ही वो ऐड करेंगे तो हमें इतनी इशू, इसे ऐड करो मत करो कोई इशू नहीं है, बट फिर भी हम ऐड करेंगे एज अ फंक्शनैलिटी, क्योंकि अगर बाद में आपको एक्स्ट्रा करने पड़े ऐड तो ये क्या आएगी, हमारे काम आएगी। फिर show as action, show as action होता है गाइस कि अगर ये किस पे जो हमारा ओवरफ्लो मेन्यू होता है, जो एक्शन बार हो गई, अगर हमारा ओवरफ्लो मेन्यू एक इस तरीके से समझो आप, अगर हमारी एक्शन बार पे जगह है तो तो वहाँ दिखेगा, एंड अगर वहाँ जगह नहीं है तो किसमें दिखेगा, ओवरफ्लो मेन्यू में दिखेगा। ओवरफ्लो मेन्यू क्या हुआ, जब मैंने क्लिक करे थ्री डॉट साइड में एंड एकदम से ऑप्शंस क्या हो गए, ड्रॉप डाउन हो गए, वो क्या हो गया, ओवरफ्लो मेन्यू। तो यहाँ पे ये अपने आप डिसाइड कर लेता है कि जगह है या नहीं। तो हमने यहाँ पे शो एज एक्शन, यहाँ पे क्या होता है ये बताते हैं कि अच्छा अगर रूम है तो एक्शन बार में शो कर दो, अगर नहीं है तो ओवरफ्लो मेन्यू में शो करो। एंड ओवरफ्लो मेन्यू क्या होता है, सिंपल जब हम किसी ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं, जैसे थ्री डॉट्स हमारे साइड में आ रहे हैं ऑप्शंस के लिए, तो जब मैं उस पर क्लिक करूंगा एंड सारे ऑप्शंस ड्रॉप डाउन होंगे, या वो हमारे ऊपर डिपेंड है हम क्या एनिमेशंस लगाते हैं, वो ड्रॉप डाउन होंगे, स्लाइड होंगे, जो भी होंगे, तो वो क्या होता है, ओवरफ्लो मेन्यू होता है। एंड मैंने इसका टाइटल क्या दे दिया है, सर्च दे दिया है। तो ये क्या हो गया, हमारा सिंटेक्स हो गया किसका, मेन्यू का। एंड एक चीज और गाइज, यहाँ पे अगर आप देखो यहाँ पे जो नेम स्पेस है ऐप, तो यहाँ पे नेम स्पेस ऐप का क्यों दे रखा है हमने, क्योंकि जो हमारा मेन्यू है हमें क्या करना है, कंपेटेबल करना है किससे, अपने एप्लीकेशन से। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना कि यहाँ पे हम नेम स्पेस ऐप का भी देते हैं। क्यों? क्योंकि हमें चाहिए कि अगर हमारा ऐप है गाइस, लेटेस्ट वर्जन है, राइट, तो हमें चाहिए कि जब वो किसी उस पर इंस्टॉल हो तो ऐप क्या रहे, सिंक रहे लेटेस्ट वर्जन से। इसलिए यहाँ पे हम नेम से नेम स्पेस ऐड करते हैं किसकी, ऐप। एंड इसका हमें फ़ायदा कहाँ होता है गाइस, जैसे अब अगर हमें कोई ईमेल ऐप खोलना है या फिर हमें कुछ सर्च करना है, इसके इम्प्लीमेंटेशंस बहुत बेटर हैं एंड हम इसका यूज़ कर सकते हैं बहुत जगह। अब इसे गाइस क्रिएट कैसे करते हैं मेन्यू को, वो जो हमने लिखा था वो तो हमने मेन्यू के आइटम क्रिएट कर लिए। अब इसे क्या करते हैं, जो हमारी मेन एक्टिविटी में होता है उसे क्रिएट करना होता है हमें मेन्यू को। तो उसके लिए सिंपल क्या सिंटैक्स यूज करते हैं, हम ओवरराइट करते हैं किसको, ऑन क्रिएट ऑप्शंस मेन्यू को। एंड इसमें पैरामीटर क्या पास करते हैं, मेन्यू जो हमने दे रखा होता है। एंड उसके बाद हम क्या यूज करते हैं, इन्फ्लेटर यूज करते हैं, क्या इन्फ्लेट करने के लिए, जहाँ पे हमने मेन्यू फाइल बना रखी होती है। और यहाँ पे कहाँ बनाते हैं गाइस, हम रिसोर्स डायरेक्टरी में मेन्यू फाइल बनाते हैं अपनी। और उसके बाद यहाँ पे क्या रिटर्न कर दिया, ट्रू कर दिया। तो ये क्या हुआ, हमारे ऑन पहले हमने क्रिएट करा, कौन से मेथड की हेल्प से, ऑन क्रिएट ऑप्शन मेन्यू की हेल्प से, एंड उसे ओवरराइट करके हमने यूज कर लिया। उसके बाद हम उस पर क्लिक कैसे करें एंड क्लिक करके क्या उसके ऊपर फंक्शन परफॉर्म होगा, तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, वो कर रहे हैं गाइस, किसकी हेल्प से, ऑन ऑप्शंस आइटम सिलेक्टेड। क्योंकि अभी हमने पहले मेन्यू को डिफाइन करा, फिर उसे क्रिएट करा, अब उसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे किसकी आ गई, क्लिक करने की वो आ गई हमारी। एंड यहाँ पे हमने गाइस क्या करा है, आइटम डेट वाज क्लिक, यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि जो हमारा आइटम है वो क्लिक हुआ है या नहीं। अगर क्लिक हुआ है, आइटम डेट वाज क्लिक में हमने क्या डाल दिया, जो हमारा मेन्यू का आइटम था, तो अगर यहाँ पे क्लिक हुआ है हमारा आइटम तो बेसिकली क्या हो जाए, जो हमारी आईडी है सर्च वाली जो हमने बनाया था अपना मेन्यू, उसकी जो हमने एक्शन सर्च क्या दी थी, आईडी दी थी, वो किसमें चला जाए, वो किसके इक्वल्स टू देख लेंगे कि वो क्लिक हुआ है या नहीं। एंड अगर क्लिक हुआ है तो सिंपल क्या आ जाए, कॉन्टेक्स्ट दे दिया हमने, कॉन्टेक्स्ट में क्या दे दिया हमने, मेन एक्टिविटी दे दी है। फिर उसके बाद टेक्स्ट टू शो हमने कर दिया कि कौन सा टेक्स्ट दिखाना है अगर हमारा क्लिक हो। यहाँ पे स्ट्रिंग टाइप का मैंने एक वेरिएबल ले लिया है जिसमें मैंने क्या एक डाल दिया है, क्या सर्च क्लिक, क्योंकि ये गाइस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे फिलहाल हम ये चेक कर रहे हैं कि हमारा सही से वर्क कर रहा है क्या नहीं, जो हमारा ऑप्शन का ऑप्शन है ओवरफ्लो ऑप्शन वो सही से क्लिक हो रहा है या नहीं। तो उसके लिए हमने ये टेक्स्ट टू शो क्यों करा है, ताकि हम एक टोस्ट मैसेज डिस्प्ले करवा सकें। एंड टोस्ट मैसेज बेसिकली हम कर दे क्यों है गाइस, ये चेक करने के लिए कि कोई फंक्शनैलिटी हमारी सही वर्क कर रही है या नहीं। और फिर यहाँ पे सिंपल क्या करवा दिया, रिटर्न करवा दिया हमने सुपर, क्योंकि ये क्या है गाइस हमारी सुपर क्लास है, उसके साथ खाली हम मेथड क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, राइट, अपने हिसाब से यूज कर रहे हैं। तो हमने इसलिए यूज करने के लिए रिटर्न क्या करेंगे, सुपर को। और ऑप्शन सिलेक्टेड हमने आइटम यहाँ से क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया।
एंड थोड़ा सा टोस्ट के बारे में भी देख लेते हैं। टोस्ट बेसिकली क्या गाइस होता है, फीडबैक के लिए होता है, जो क्या होता है पॉपअप होके आता है। एंड बेसिकली ये हमारा जैसे यहाँ message saved as a draft या कोई छोटा सा एज अ पॉपअप होके आके हमें शो करवा देता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि जो हमारा रिस्पॉन्स है वो सही वर्क कर रहा है। तो अब किसमें चलते हैं गाइस, एंड्रॉइड स्टूडियो में चलते हैं। एंड ये वाला जो हमारा ऑन ऑप्शन मेन्यू वाला है, ये अब किसमें क्रिएट कर लेते हैं, अपने ऐप में क्रिएट कर लेते हैं। किसमें, गिटहब रिपोजिटरी वाला, जिसमें हम सर्च करेंगे एंड देख लेते हैं कैसे वर्क करेगा। तो गाइस हम आ गए हैं किसमें, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में। एंड यहाँ पे अब क्या करेंगे, क्योंकि हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें क्या करना है, मेन्यू क्रिएट करना है, राइट। अब मेन्यू क्रिएट करने के लिए हमें उसका स्ट्रिंग भी ऐड करना पड़ेगा, जिसमें हम सर्च करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले यही काम कर लेते हैं गाइस, स्ट्रिंग में एक इसका क्या कर लेते हैं, सर्च के नाम का स्ट्रिंग क्रिएट कर लेते हैं, ताकि हमें बाद में ना क्रिएट करना पड़े। तो यहाँ पे मैं क्या नाम दे देता हूँ इसे, सर्च, एंड यहाँ पे नेम दे देंगे सिंपल क्या, सर्च। अब ये तो हो गया गाइस हमारा सर्च का, राइट। मैंने स्ट्रिंग ऐड कर दिया। अब क्या करना है, हमें मेन्यू क्रिएट करना है। तो मेन्यू क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, रिसोर्स पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, राइट क्लिक, एंड यहाँ पे न्यू करके, क्योंकि गाइस मैंने आपको क्या बताया था, जो हमारी इस मेन्यू की डायरेक्टरी होती है हम किस में बनाते हैं, अपने रिसोर्स में। ये भी क्या एक रिसोर्स फाइल है। तो यहाँ पे एंड्रॉइड रिसोर्स डायरेक्टरी क्रिएट कर लेंगे हम, किस नाम से, मेन्यू के नाम से। तो मैं यहाँ पे इसको नेम दे दूंगा मेन्यू, एंड यहाँ पे वैल्यूज सिलेक्टेड है, यहाँ पे आप क्या ले लोगे, मेन्यू। मेन्यू सेलेक्ट कर लिया एंड सिंपल क्या कर लेंगे, ओके। एंड यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया, हमारा मेन्यू नाम का एक क्रिएट हो गया है। अब यहाँ पे मैं क्या कर लूंगा, न्यू मेन्यू पे क्लिक करना है गाइस, एंड क्या करना है हमें, मेन्यू रिसोर्स फाइल। एक बार इस पे ध्यान रखना गाइस, मेन्यू पे राइट क्लिक करना है, राइट, एंड राइट क्लिक करके न्यू पे क्या क्रिएट करनी है हमें, एक मेन्यू की रिसोर्स फाइल का नई क्रिएट करनी है। तो सिंपल मैंने यहाँ पे क्रिएट करी एंड मैं इसे दे देता हूँ नाम मेन। तो मैंने सिंपल यहाँ पे मेन दिया, ओके करा, यहाँ पे क्रिएट हो गई क्या मेरी एक मेन्यू फाइल। एंड फिलहाल जो हमारा ऐप है वो कुछ ऐसा दिख रहा है, इसमें कुछ ऐड नहीं है, खाली हमारा ओवरफ्लो वो दिख रहा है एंड लेबल दिख रहा है यहाँ पे गिटहब क्वेरी। ओके, अब यहाँ पे क्या क्रिएट कर देंगे, आइटम क्रिएट कर देंगे गाइस जो मुझे मेन्यू में चाहिए। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, आइटम, और सबसे पहले क्या कर देंगे, टाइटल लिख देंगे, जो टाइटल चाहिए मुझे। अब गाइस टाइटल मैंने ऑलरेडी स्ट्रिंग में सेव कर दिया था सर्च के नाम से, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास ऑलरेडी टाइटल आ गया है, at the rate search, at the rate string में क्या है, सर्च है हमारा, तो यहाँ पे क्या आ गया, टाइटल आ गया। फिर उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था, शो एज एक्शन हमें करना है, शो एज एक्शन ऐड कर दिया हमने। एंड किस पे करना है, ऑलवेज में गाइस हमेशा दिखेगा। कोलैप्स एक्शन व्यू मतलब ओवरफ्लो मेन्यू जब कोलैप्स होगा तब दिखेगा। इफ रूम कि अगर रूम हो तब दिखे, ये क्या है नेवर, और ये क्या है खाली टेक्स्ट के साथ। तो हम क्या चूज करेंगे यहाँ पे इफ रूम, अगर जगह हो तो। अब क्या देखेंगे हम, ऑर्डर इन कैटेगरी, ये भी मैंने आपको बता दिया था कि क्या करेंगे, कौन सी नंबर ऑफ कैटेगरी है ये। तो यहाँ पे ऑलरेडी हमारा गाइस सिंपल एक ही है, अगर मैं यहाँ पे क्रिएट नहीं करूंगा इसे तब भी कोई इशू नहीं है, but in future of future use के लिए हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है कि अगर हम और एक्स्ट्रा आइटम ऐड करें यहाँ पे तो हमें आगे प्रॉब्लम नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पे क्या कर लेंगे, आईडी ऐड कर लेंगे एंड सिंपल कौन सा एक्शन है गाइस, सर्च एक्शन है। तो यहाँ पे मैं एक को दे दूंगा इसका आईडी क्या, सर्च एक्शन। यहाँ पे सर्च एक्शन की जगह मैं लिख लेता हूँ एक्शन सर्च एंड मैं यहाँ पे इसका टैग क्लोज कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा क्या क्रिएट हो गया है गाइस, यहाँ पे हमारा मेन्यू क्रिएट हो गया है। टाइटल क्या है हमारा जो हमने दिया था, आईडी हमने दे दी है। एक्शन क्या हो रहा है यहाँ पे, सर्च का एक्शन हो रहा है। इसकी कैटेगरी दे दी कि कौन से कैटेगरी, क्योंकि यहाँ पे एक ही है तो इससे हमें कोई फर्क भी नहीं पड़ता, बट फिलहाल हमने इसे दे दिया है। एंड शो एज एक्शन मतलब कि अगर वो शो करेगा एक्शन बार पे या नहीं, फिलहाल शो करेगा क्योंकि अभी हमारी रूम ही रूम है गाइस, ये एक ही मेन्यू आइटम है तो ये शो करेगा। तो यहाँ पे हमारा जो मेन्यू आइटम था वो क्रिएट हो चुका है, तो मैं इसे बंद कर सकता हूँ। अब अब किस पे चलेंगे, अपने मेन एक्टिविटी पे चलेंगे एंड इसमें अब गाइस क्रिएट कर लेंगे क्या, अपना मेन्यू इन्फ्लेट कर लेंगे। दो अपने हमने सिंटैक्स में देखा था गाइस, दो हमें मेथड्स क्या करना है, ओवरराइट करना है, तो उस पर देख लेते हैं अब कि कैसे करना है। फर्स्ट स्टेप क्या है, हमें ओवरराइट करना है ऑन क्रिएट ऑप्शन मेथड। तो यहाँ पे सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, ओवरराइट कर दूंगा एंड क्रिएट कर दूंगा यहाँ पे public boolean on create option menu and यहाँ पे क्या पास करेंगे हम, मेन्यू। खाली हमें क्या करना है, मेन्यू करना है। तो यहाँ पे आ गया मेन्यू एंड इसका क्या ले लिया मैंने, पैरामीटर ले लिया मेन्यू। एंड ये अभी हमारा मेथड यहाँ पे क्या आ रही है, एरर आ रही है एंड ये अभी तक हुआ नहीं है। ओके गाइस, यहाँ पे मेरा एस छूट गया, ऑन ऑप्शंस मेन्यू आएगा एंड ये क्या हो गया हमारा अब मेथड वर्क कर रहा है। ओके एंड अब क्या करेंगे, इसे इन्फ्लेट कर लेंगे किसकी हेल्प से, गेट मेन्यू इन्फ्लेटर की हेल्प से। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या कर लूंगा, मेन्यू इन्फ्लेटर यूज कर लूंगा एंड इन्फ्लेट कर लेंगे आर डॉट मेन्यू डॉट क्या है हमारा, मेन है। एंड यहाँ पे हमारा पैरामीटर पास कर देंगे जो हम पास कर रहे हैं अपने मेथड में, वो क्या है, मेन्यू। एंड सिंपली ये तो हो गया हमारा इन्फ्लेट हो गया। एंड रिटर्न क्या कर देंगे यहाँ पे, क्योंकि ये बुलियन टाइप का मेथड है तो यहाँ पे कर देंगे ट्रू। तो यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट मेथड था ऑन क्रिएट ऑप्शंस मेन्यू, वो क्रिएट हो चुका है। इसकी हेल्प से गाइस अब हमारा मेन्यू बन चुका है, लेकिन अभी उस पर हमने कुछ सेट नहीं करा है कि क्या चेंजेस होंगे, मतलब अगर उस पर क्लिक हो तो क्या होना चाहिए उस पर, राइट। अब वो कर लेते हैं।
अब देख लेते हैं कि हमारा जो ऑप्शन उसे भी ओवरराइट कर लेते हैं दूसरे मेथड को, जो क्या है ऑन ऑप्शन आइटम सिलेक्टेड। तो इसे ओवरराइट कर लेते हैं सिंपल एंड पब्लिक टाइप का ये भी क्या है, एक बूलियन है और इसे कर लेते हैं ऑन ऑप्शंस आइटम सिलेक्टेड। और यहाँ पे क्या पास कर देंगे, अपना मेन्यू आइटम पास कर देंगे। एंड यहाँ पे क्या आ गया, हमारा मेन्यू आइटम आ गया। एंड इसके अंदर क्या दे दिया मैंने, आइटम दे दिया। अब क्या चेक करवाना था गाइस हमें कि आइटम क्लिक हुआ है क्या नहीं, तो उसके लिए मैं एक इंटीजर वेरिएबल ले लेता हूँ एंड इसका नाम लिख लेते हैं item that was click ID. And इसमें क्या डाल देते हैं, जो हमारा आइटम क्लिक हुआ है। तो मैंने यहाँ पे आइटम की क्या डाल दी, आईडी डाल दी एंड यहाँ पे हमने इसे सेमीकोलन लगा दिया। तो बेसिकली गाइज मैंने यहाँ पे क्या करा, जो मेरा आइटम था मेन्यू वाला आइटम, अगर आपको याद हो हमने यहाँ पे मेन्यू में सिंपल ये जो आइटम है, राइट, एक ही आइटम है हमारा यहाँ पे, तो मैंने इसे ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूँ। तो सिंपल मैंने क्या करा, इस आइटम की आईडी फेच करी एंड उसे किसमें डाल दी, किसकी आईडी में डाल दी, हमने एक वेरिएबल बनाया item that was click ID में। अब इसको चेक करवा लेंगे क्या क्लिक हुआ है। If item that was click double equals to किसके, जो हमारी आईडी है, मतलब आइटम की जो आईडी है उसके अगर इक्वल है। अगर गाइस अब मैंने यहाँ पे जब लिखा कि get I dot item ID, तो बेसिकली जब मैंने इक्वल्स टू इसे करा है तो इसका क्या मतलब हुआ, जो हमारी आइटम की आईडी है यहाँ पे तो हमने डाल दी। अब गाइस क्लिक हुआ होगा तो इसमें सेम ही आईडी होगी और नहीं क्लिक हुआ होगा तो ये दोनों मैच नहीं करेंगे। अगर सेम आईडी होगी तो हम क्या कर सकते हैं, कॉन्टेक्स्ट कर सकते हैं सिंपल, क्योंकि ये कंडीशन हमारी गलत सिलेक्ट हो गया गाइस मुझसे। एंड यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट कंटेंट वाला एंड यहाँ पे हमने इसका दे दिया context main activity dot this. अब जब गाइज मैंने यहाँ पे मेन एक्टिविटी दी है, यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ, मैंने कॉन्टेक्स्ट में सेल्फ रेफरेंस दे दिया कि किस आईडी का सेल्फ रेफरेंस देना है, मुझे इस वाली क्लास का सेल्फ रेफरेंस देना है, आईडी का नहीं क्लास का, सॉरी। एंड इसके बाद हमें क्या करना है, एक स्ट्रिंग भी मैसेज जो शो करेंगे, तो टेक्स्ट टू शो टेक्स्ट क्या करेंगे हम, सर्च क्लिक्ड, और ये बेसिकली करा किसके लिए गाइस, ताकि हम टोस्ट मैसेज शो कर सकें। यहाँ ऊपर सेमीकोलन रह गया, यहाँ पे सेमीकोलन क्लोज कर देते हैं एंड अब क्या कर लेते हैं, टोस्ट मैसेज शो कर देते हैं। ये बेसिकली पूरा किसके लिए गाइस, टोस्ट के लिए कर रखा है, वरना अगर हमें सिंपल अगर कुछ शो करना होता है गाइस तो हम सिंपल शो करवा सकते हैं, हमें इसमें इतना कोई ये सब करने की जरूरत नहीं है। सिंपल हम यहाँ पे क्या चेक करवा रहे हैं, अभी फिलहाल हम ये चेक करवा रहे हैं कि जो हमारा आइटम मेन्यू है वो क्लिक हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मेक टेक्स्ट कर लेते हैं एंड क्या देंगे इसमें हम, कॉन्टेक्स्ट जो हमारी क्लास का नेम है वो दे देंगे कि कौन सी क्लास का नेम है, और फिर हमें टेक्स्ट मैसेज क्या शो करवाना है, टेक्स्ट टू शो करवाना है कि सर्च क्लिक हो गई है। एंड फिर इसके बाद गाइस हम सिंपल टोस्ट की जो लेंथ है वो शो करवा देंगे। तो यहाँ पे लेंथ लॉन्ग कर लेते हैं गाइस, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास और कुछ तो है नहीं दिखाने के लिए फिलहाल। एंड इसे क्या कर देते हैं, डॉट शो एंड रिटर्न क्या कर देंगे हम, इसे ट्रू कर देंगे। एंड इसके बाद हम क्या रिटर्न करना है हमें, super dot on options item selected, इसे हमने रिटर्न कर दिया, इसे टर्मिनेट कर दिया एंड इसमें पैरामीटर क्या पास कर देंगे हम, आइटम। तो यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा ऑप्शन क्रिएट हो गया। अब आप इसे एक बार रन करके यहाँ पे चेक कर लेना गाइस कि हमारा ये सही से वर्क कर रहा है या नहीं। और गाइस मैं आपको रन करवा के नहीं दिखाऊंगा, आपको खुद रन करके देखना होगा। जहाँ जहाँ मैं कहूँ वहाँ वहाँ आप रन करके देख लेना, क्योंकि गाइस इतना हमारे पास टाइम नहीं है कि मैं आपको अगर यहाँ पे रन करवा के दिखाऊंगा तो हमें बहुत टाइम लग जाएगा इसको उसको फिनिश करने में, राइट। एंड कॉन्सेप्ट्स हैं बहुत, ऑलरेडी हमारा बहुत लंबा हो चुका है ये कोर्स, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही डिटेल में हो चुका है, तो इसको थोड़ा सा शॉर्ट करेंगे अब। यहाँ पे अब क्या होगा, बेसिकली गाइस आपका मेन्यू क्रिएट हो जाएगा एंड जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक टोस्ट मैसेज आ जाएगा, क्या लिख के, सर्च क्लिक। तो यहाँ पे हमारा एक ये लेसन क्रिएट फिनिश हो चुका है, किसका, मेन्यू का। अब किस पे चलेंगे गाइस, यूआरआई पे चलेंगे एंड अब देखेंगे कि हम नेट से कैसे कनेक्ट करेंगे, क्योंकि गाइस ये पूरा हमारी जो एक्सरसाइज है किसके ऊपर बेस्ड है कि हमें कैसे अपने ऐप को नेट से कनेक्ट करना है, यानी एक यूआरएल से हमें गिटहब सर्चेस फाइंड करनी है। यूआरएल मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कल वाली क्लासेस में दे दिया था, पुरानी क्लासेस में, एंड आप देख सकते हो उन्हें। वही यूआरएल हम यूज करेंगे किसकी, इसकी सर्च में। तो अभी जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं फिर गाइस उसे भी देखेंगे कैसे वर्क करेगा। सो गाइस अब हम क्या करेंगे, अपना जो यूआरएल है वो ऐड करेंगे कि जैसी जो हमारा सर्च बटन है मैं उस पर क्लिक करूं, क्या हो, हमारी यूआरएल जो हमारी यूआरएल है वो खुल जाए। ओके, जो और कौन सा यूआरएल जिसके बारे में गाइस मैंने बात करा था और मैंने ऑलरेडी उसका लिंक गिवन था, राइट। तो गाइस अब किस पे चलते हैं, थोड़ा समझ लेते हैं बेसिकली ये चीज़ हम करेंगे कैसे एंड इसके क्या, कैसे हमारा सिंटेक्स होगा इसका। तो गाइस इसके लिए हमें सबसे पहले एक तो जो हमने, अगर आपको याद हो डेटाबेस में हमने यूआरआई बिल्ड करे थे, right, and URI basically build हमने कैसे करे थे, कॉन्स्टेंट्स उसके कांस्टेंट डिफाइन करके, ताकि हमें बार बार उसकी क्वेरी को लिखना ना पड़े, राइट। जो हम पेट्स की टेबल तक पहुंच रहे थे तो हमारी यूआरआई फिक्स थी, राइट। ऐसी गाइस हमारा यूआरएल जो है हमें उस यूआरएल को भी क्या करना है, कांस्टेंट क्रिएट करना है उसके। तो ये चीज़ ऑलरेडी कोड में हुई भी है गाइस, किसमें, हमारी नेटवर्क यूटिल्स में हुआ हुआ है। तो सिर्फ हमें क्या करना है, उसे यूज करना है। यहाँ पे अगर आप देखो तो हमारे नेटवर्क यूटिल्स में ऑलरेडी जो हमारा गिटहब बेस सोर्स है, जो यूआरएल हमने हमारे पास गिवन था, राइट, वो ऑलरेडी क्या है हमारे पास यहाँ पे गिवन, हमने उसका एक कांस्टेंट क्रिएट कर लिया है, किस नाम से, गिटहब बेस यूआरएल। तो ये बेस यूआरएल में बेसिकली क्या है गाइस, जहां तक खाली हमारी रिपोजिटरीज हैं, तो ये खाली हमारा किसका है कि एपीआई का दे दिया गिटहब सर्च की रिपोजिटरीज। अभी इसमें कोई क्वेरी नहीं लगाई और सॉर्ट नहीं करा। क्वेरी इन द सेंस कि किस टाइप का हमें क्वेरी चाहिए, मतलब किस टाइप की हमें जो गिटहब रिपोजिटरी जो हम सर्च कर रहे हैं वो किस टाइप की चाहिए। यानी जो हमारे पास सॉर्ट वाला था, सॉर्ट मतलब उसे हम किस तरीके से सॉर्ट करेंगे कि फाइव स्टार रेटिंग है, जावा की अलग है चाहिए। सॉर्ट अगर आपको समझ में आ गया होगा इस कि हमारे दो और फंक्शन थे, इसमें एक क्वेरी था एक सॉर्ट था। अभी तक ये सॉर्ट एंड क्वेरी हमने नेटवर्क में भी मैंने आपको समझाया था किसमें, यूएसजीएस में हमने इस चीज़ की वर्क करी थी कि कैसे हम क्वेरी मेथड अलग होता है, सॉर्टिंग अलग होती है, एंड उसके उसमें लिमिटेशंस भी दे सकते हैं हम। तो बेसिकली ये वही हो रहा है गाइस। तो मैंने क्या करा है, इससे बेस यूआरएल में ऐड करने की जगह, क्योंकि हमारा गाइस इसमें लॉजिक क्या है, जो हमारा बेस यूआरएल है वो तो सेम रहेगा, रिपोजिटरीज में तो गाइस हमें जाना ही जाना है, राइट। लेकिन जो हमारी क्वेरी और सॉर्टिंग है वो चेंज हो सकती है, मतलब क्वेरी चेंज हो सकती है, हो सकता है अभी मैं एक यूआरएल को फाइंड कर रहा हूँ, हो सकता है बाद में यूआरएल नहीं, सॉरी गाइस, उसकी मतलब एक तरीके के ऐप को सर्च कर रहा हूँ, हो सकता है बाद में किसी और ऐप को सर्च कर रहा हूँ। अब सर्च तो मुझे रिपोजिटरीज में ही करनी है, तो बेस यूआरएल जो हमारा ये वाला बेस यूआरएल है वो तो सेम रहेगा, क्वेरी चेंज होगी और जो हमारी सॉर्ट है, सॉर्ट अलग तरीके से हो सकती है, इसमें फाइव स्टार से हो सकती है, हाईएस्ट रेटिंग किसकी है, राइट, या फिर कौन सी लैंग्वेज में रिटर्न है, तो वो पैरामीटर देके भी हम सर्च कर सकते हैं। तो ये तो हो गया गाइस एक ओवरलुक कि जो हमने कॉन्स्टेंट्स क्रिएट हुए हुए हैं हमारे नेटवर्क क्लास में, तो किस हिसाब से कर रखे हैं। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें यूज करना है गाइस यूआरआई बिल्डर। हमें ऑलरेडी यूआरआई बिल्डर हमारा मेथड क्या है, डिफाइंड है, लेकिन उसमें लॉजिक ऐड नहीं है, तो लॉजिक हमें ऐड करना है। इसमें जो लॉजिक हम ऐड करेंगे वो क्या करेंगे, यूआरआई बिल्डर यूज करेंगे। यूआरआई बिल्डर बेसिकली गाइस क्यों यूज करते हैं हम, जो हमारा, अब गाइस एक चीज का आप हमेशा ध्यान रखना, अब आप इसमें कहोगे, आपको इसमें क्वेश्चन आना चाहिए कि हम तो यूआरएल यूज कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे यूआरआई क्यों पास कर रहे हैं इसमें। अब गाइस इसमें सिंपल चीज ये है, क्योंकि यूआरएल एक यूआरआई का स्पेसिफाइड पार्ट है, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं हम, नेटवर्क में भी, हम डेटाबेस में भी कर चुके हैं, एंड एक दो और उसमें भी अपने ये चीज़ बहुत डीप में डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे यूआरएल यूआरआई का पार्ट है एंड कैसे जब हम फेच करते हैं तो यूआरआई की फॉर्म में फेच करते हैं, उसे कन्वर्ट करते हैं फिर। तो बेसिकली गाइस जो हमारा बिल्डर होता है वो यूआरआई बिल्डर एक ऑलरेडी इसका क्या होता है, मेथड ऑलरेडी क्रिएटेड होता है। सिंपल हम उसका क्या एडवांटेज उठा सकते हैं, फ्रेमवर्क में ऑलरेडी ये बिल्ड होता है। और इसका काम क्या है, बेसिकली यूआरएल का जो बेस होता है उसे अपेंड करना। अब अपेंड करना मतलब उसे यूज करना गाइस, पास करना। अब अगर आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने जो बिल्ड यूआरआई है किस टाइप का बनाया है, यूआरआई टाइप का बनाया है, और जो मैंने यूआरआई पास करी है वो क्या पास करी है, जो मेरी गिटहब बेस यूआरएल था। अभी जो मेरा गिटहब बेस यूआरएल था गाइस, ये क्या था, जो मेरा बेस मतलब रिपोजिटरीज तक था। यहाँ पे अभी क्वेरी नहीं आई है एंड सॉर्टिंग नहीं आई है, राइट। जो गिटहब बेस यूआरएल था वो एपीआई सिर्फ कहाँ तक की थी, रिपोजिटरीज की थी, अभी उसमें क्वेरी और सॉर्टिंग नहीं आई है। अब इसमें हमने दूसरा मेथड करा, बिल्ट अपॉन मेथड। ये बेसिकली क्या करेगा, अपेंड करने के काम आएगा। ये अपेंड करेगा किसको, हमारे पास दो थे। अब गाइस इसमें ऑलरेडी इसे पता होता है पैरामीटर के लिए अलग मेथड है एंड क्वेरी के लिए अलग मेथड है। तो इसमें हमने बेसिकली, इसीलिए मैंने आपको क्या बताया कि हमने कांस्टेंट क्यों अलग क्रिएट करे, किसके, क्वेरी पैरामीटर के और सॉर्टिंग पैरामीटर के। वो इसलिए करे क्योंकि ये जो मेथड है ये ऑलरेडी उसे डिफरेंट लेता है। क्यों? क्योंकि ये चीज़ हमने ऑलरेडी डेवलपर्स ने सोच रखी थी कि अगर आप कोई भी यूआरएल लो तो ज़रूरी नहीं है उसमें हमेशा एक चीज़ की सर्चिंग करो, राइट? क्योंकि बेस यूआरएल तो हमेशा सेम रहेगा, लेकिन उसमें जो आप सर्च करोगे वो चेंज होता रहेगा। इसीलिए हमारा ये वाला मेथड होता है कि इसमें क्वेरी अलग होती है और सॉर्टिंग अलग होती है। तो यहाँ पे हमने क्या अपेंड कर दिया, जो हमारा बेस यूआरएल था उसमें हमने जब पास करा तो उसमें अपेंड कर दिया क्या, क्वेरी, और इसमें हमने क्या पास कर दिया, पैरम क्वेरी। और ये पैरम क्वेरी बेसिकली था क्या गाइस हमारा, जो हमने कांस्टेंट क्रिएट करा था। एंड ये गिटहब सर्च क्वेरी क्या है, ये हमें क्रिएट करना पड़ेगा गाइस। हमें ये पैरामीटर पास करना पड़ेगा कहाँ से, जो हमारी मेन क्लास थी उसमें हमें क्रिएट करना पड़ेगा, ताकि, क्योंकि गाइस ये क्या है, जो हमने क्वेरी देंगे ये वो आएगी, तो ये उसको क्या करेगा, उसकी क्वेरी सर्च करेगा। अब ये कैसे करेंगे ये भी अभी देखेंगे। एंड इसके बाद हमारा दूसरा अपेंड क्या किस चीज को कर रहा है, ये सॉर्टिंग को। एंड सिंपल इसने क्या कर दिया, सॉर्ट बाय कर दिया, वो भी यहाँ से क्या जाएगा हमारा फैच हो जाएगा। अब लास्ट जो इन्होंने करा है सिंपल इसे बिल्ड कर दिया है, बिल्ड मेथड यूज कर लिया है, जो हमारा किसके अंडर में आता है, बिल्डर के अंडर में आता है। एंड बेसिकली क्यों यूज होता है, हमारे यूआरआई बिल्ड करने के लिए होता है, क्योंकि ये वाला पूरा हमारा जो मेथड है बेसिकली यूआरआई बिल्डर का, ये किस लिए यूज कर रहे हैं, जो हमारा यूआरएल फेच करने के लिए गाइस। अब इसमें एक और प्रॉब्लम की बात है कि अगर आप सोचो तो हमने जो यूआरआई क्रिएट करी है, राइट, अपने यूआरएल को यूआरआई में कन्वर्ट कर लिया, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम की बात यह है गाइस, ये जो हमें यूआरआई देगा पार्स करके, तो ये क्या होगा, एंड्रॉइड यूआरआई होगी, एंड्रॉइड यूआरआई होगी। अब गाइस जो हमें आउटपुट चाहिए, मतलब जो हमें सर्च करना है वो किसके थ्रू करना है, यूआरएल के थ्रू करना है। तो बिल्डर, हमने पहले बिल्डर लगाया ताकि हम यूआरआई में उसे यूज कर सकें। अब गाइस इस चीज को ध्यान से समझना, हम बिल्डर यूज कर सकते हैं यूआरआई में, यूआरएल में यूज नहीं कर सकते। इसलिए हमने क्या करा, पहले यूआरएल को कन्वर्ट करा यूआरआई में एंड उसका हमने फेच कर लिया। फिर अब गाइस हमें जब डिस्प्ले करवाना है तो हम डिस्प्ले यूआरआई में नहीं करवा सकते, हमें रिजल्ट देने के लिए क्या करना है, यूआरएल में करना होगा, क्योंकि जो एंड्रॉइड यूआरआई होता है वो वर्क नहीं करेगा। हमें कन्वर्ट करने के लिए फिर से एक ट्राई ब्लॉक कैच बनाना पड़ेगा, ट्राई कैच ब्लॉक मेथड बनाना पड़ेगा। एंड बेसिकली यहाँ पे हम क्या करेंगे ट्राई कैच ब्लॉक में, कि यहाँ पे जो यूआरआई था हमारा उसे किस में कन्वर्ट कर लेंगे, यूआरएल में कन्वर्ट कर लेंगे। अगर आप इसमें देखो यहाँ पे हमने क्या दे दिया, यूआरएल नल दे दिया है, क्योंकि अगर कोई यूआरआई नहीं हुआ तो सिंपल यूआरएल क्या चला जाएगा, नल चला जाएगा। बट अगर यूआरआई में कुछ होगा तो क्या चला जाएगा, यूआरएल में चला जाएगा, एक नया यूआरएल। और ये कौन सा, जो हमारी बिल्ट यूआरआई है वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट होके किसमें चली जाएगी, यूआरएल में कन्वर्ट हो जाएगी। एंड ये करेंगे कैसे, इस चीज का जो फंक्शन परफॉर्म करना है हमें। अब गाइस ये आपको सोचने वाली बात है कि हम ये करेंगे कैसे, तो इसको हम करेंगे यूआरएल के कंस्ट्रक्टर में पास करके। ये क्या है, यूआरएल का यहाँ पे कंस्ट्रक्टर यूज कर रहे हैं हम, तो यूआरएल के कंस्ट्रक्टर में वैल्यू पास करके हम कन्वर्ट कर लेंगे किसको, यूआरआई को इनटू यूआरएल।
एंड बेसिकली उसे किसमें सेव करवा लेंगे, अपने यूआरआई वाले वेरिएबल में। फिलहाल इसमें क्या था, नल था ऊपर, जब जैसी ट्राई हमारा कैच ब्लॉक चला तो इसमें क्या करा, यूआरएल चल गया। अगर कोई प्रॉब्लम होगी, उसमें कोई एक्सेप्शन हुआ तो वो यहाँ पे प्रिंट स्टैक कर देगा, बट अगर कोई नहीं होगी तो सिंपल क्या होगा, यूआरएल में हमारे क्या स्टोर हो जाएगा, यूआरएल। तो गाइस अब हम क्या करेंगे, एंड्रॉइड पे चलेंगे एंड अब क्या करेंगे कि बिल्ड करेंगे अपना यूआरएल, जो क्या यूज होगा हमारी गिटहब की क्वेरी सर्च में यूज होगा। एंड हमें क्या करना है, उसे बटन पे जैसी प्रेस हो, हमारे सर्च बटन पे जो हमने सेट किया था मेन्यू पे, जैसी वो प्रेस हो हमारे क्या आ जाए, हमें रिजल्ट मिल जाए। तो चलते हैं अब एंड्रॉइड स्टूडियो पे गाइस। सो गाइस अब क्या करेंगे, सबसे पहले अपना बिल्डर लिख लेते हैं, जो हमारा क्या करेगा, यूआरएल बिल्ड करेगा। ओके, एंड उसके लिए हमें किस में जाना पड़ेगा, यूटिलिटीज में जाना पड़ेगा एंड किसमें, Network यूटिल्स में। अब गाइस जैसे ही आप Network यूटिल्स ओपन करोगे तो हमारा यहाँ पे ऑलरेडी आप यहाँ पे देख सकते हो, ऑलरेडी यहाँ पे क्या है, मेरा यूआरएल बिल्डर मेथड क्रिएटेड हैगा। यहाँ पे सिंपल क्या करना है, हमें डिफाइन करना है इसे। यहाँ पे इसको क्या कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं एंड ये रिटर्न नल है। सिंपल अभी क्या कर देता हूँ मैं, इसे डिलीट कर देता हूँ। सिंपल अभी हमें क्या करना है, हमें डिफाइन करना है इस वाले मेथड को। एंड बेसिकली ये कर क्या रहा है, यहाँ पे कमेंट भी ऐड है गाइस। ये क्या कर रहा है, बिल्ड कर रहा है किसको, यूआरएल, यूआरएल को, जो क्या होगी हमारी क्वेरी होगी गिटहब पे। फिलहाल हम इसको क्यों यूज कर रहे हैं गाइस, बिल्ड करने के लिए, क्योंकि ये जब नेटवर्क रिक्वेस्ट करेंगे हम तो हमें यूआरएल की जरूरत है। एंड किस तरीके की यूआरएल की जरूरत है, जिसमें हमने चेंजेस कर रखे हों, तो ये वो बिल्ड करेगा। अब गाइस ये चेंज करने से पहले हम लोगों ने क्या करा था, डिसाइड करा था कि कांस्टेंट हमें डिफाइन करने हैं, राइट। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे final static string GitHub base, तो यहाँ पे ऑलरेडी एंड जो यूआरएल मैंने आपको बताया था यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है, तो यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट हमने ऑलरेडी डिफाइन कर रखा है। फिर इसके बाद दूसरा कांस्टेंट आता है हमारे पास पैरम क्वेरी। तो पैरम क्या होता है, पैरामीटर होता है बेसिकली। क्वेरी के लिए हमने ये वाला पैरामीटर स्ट्रिंग टाइप का यहाँ पे कांस्टेंट डिफाइन कर दिया है। एंड यहाँ पे क्यों यू क्यों यूज होता है, एंड बेसिकली गाइस इस चीज में कंफ्यूज मत होना, अगर आपको याद हो तो बेसिकली यहाँ पे हम कैसे यूज करते थे, जैसे क्वेश्चन मार्क क्यू ऐसे ही तो क्वेरी यूज करते थे। तो बेसिकली हमें वही चीज करनी है, तो उसके लिए खाली हमने क्या कर दिया, कांस्टेंट क्रिएट कर दिया है कि उसे उसके साथ लिखने की जगह उसको कांस्टेंट क्रिएट कर दिया। अब इसके बाद थोड़ा सा और नीचे आते हैं तो दो कांस्टेंट और हैं हमारे कांस्टेंट्स। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमारे पास कौन कौन से हैं, एक तो है हमारे पास सॉर्टिंग के लिए, राइट, तो वो क्या हो गया, सॉर्ट पैरम सॉर्ट आ गया। और दूसरा क्या है, किस तरीके से सॉर्ट करना है, तो हमने यहाँ पे क्या दे दिया, स्ट्रिंग टाइप का स्टार्स दे दिया। स्टार्स मतलब कि, कि कौन सी रिपोजिटरीज पे कितने हाईएस्ट स्टार हैं, लोएस्ट स्टार्स हैं, वो हो गए। अब इसके बाद हमारा फर्स्ट मेथड आ गया यूआरएल बिल्डर, इसके बाद आ गया गेट रिस्पॉन्स फ्रॉम एचटीटीपी। और इसमें अगर आप देखोगे तो ये Input क्या ले रहा है, यूआरएल ले रहा है, राइट। तो गाइस बेसिकली ये यूआरएल जब लेगा तो बेसिकली अगर आप देखोगे तो इसका आउटपुट क्या है, यूआरएल टाइप है। तो ये वाला जो हम यहाँ से यूआरएल बिल्ड करेंगे वो यूआरएल किसमें जाएगा, हमारे इस वाले मेथड में जाएगा, जो क्या करेगा गाइस, इस चीज़ के लिए ऑलरेडी हमने पढ़ चुके थे कि कैसे Input स्ट्रीम चलता है, कैसे हम डेटा फेच करते हैं, जेसन रिस्पॉन्स करते हैं, ये सारा चीज़ हम ऑलरेडी कर चुके थे। इसमें अभी ये भी अभी क्या है, इनकम्प्लीट है, इसे बाद में देखेंगे। फिलहाल बस हमें क्या करना है, यूआरएल बिल्ड करना है अपना। मैंने थोड़ा सा आपको इसलिए बता दिया क्योंकि गाइस थोड़ा सा ही कंफ्यूजिंग है Networking. इवन जब Networking वाला हमारा कोर्स भी था वो भी बहुत टफ था, इसीलिए उसमें भी हर चीज़ कवर नहीं कर पाए, क्योंकि गाइस Networking अपने आप में बहुत बड़ा है एंड बहुत वाइड टॉपिक है एंड इसमें आपको बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक आप इसमें प्रैक्टिस नहीं करोगे, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है आप भूल जाओगे गाइस कौन सी चीज़ क्यों यूज़ हो रही है। थोड़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, main thread, background thread, network request अलग जा रही है, कौन सी चीज़ बैकग्राउंड पे रन करनी है, कौन सी मेन थ्रेड पे रन करनी है, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। तो यहाँ पे क्या शुरू करते हैं गाइस, कोड लिखना शुरू करते हैं अपना। एंड अगर आपको याद होगा गाइस, इसका ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि कौन सा कोड लिखना है हमें। सबसे पहले मुझे किस उसमें चाहिए, अपने यूआरआई में, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था जो यूआरआई बिल्डर होता है उसके क्या है, हमारी यूआरआई में ही देता है वो। तो मैं यहाँ पे क्या ले लूँगा, बिल्ड बिल्ड यूआरआई, और क्या कर दूंगा गाइस, इसे पास कर देंगे हम। एंड यहाँ पे आ गया पार्स, और किसको पास करना है हमें, जो गिटहब बेस यूआरएल था हमारा। और इसके बाद हम कौन सा मेथड करेंगे, बिल्ड अपॉन मेथड यूज करेंगे। एंड अगर आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन भी यहाँ पे देख सकते हो क्या है, construct a new builder copying the attributes from this URI. Okay, basically क्या करता है बिल्डर, वो करता है मतलब एक दूसरे को अपेंड करता है एक दूसरे के साथ। ओके, सिंपल यही इसका लॉजिक है गाइस। अब इसको नेक्स्ट लाइन में लिख लेते हैं ताकि आपको बेटर दिखेगा गाइस। अब क्या करेंगे, इसे अपेंड करेंगे। अब गाइस आप इसमें देख सकते हो हमारे पास अलग-अलग मेथड हैं। अपेंड एनकोडेड पाथ, ये क्या है, पाथ अगर हमें करना है, अपेंड पाथ खाली अपेंड पाथ के लिए है, अपेंड क्वेरी पैरामीटर। ओके, अब क्या इस क्या चाहिए, क्योंकि हमें चाहिए पैरामीटर चाहिए, क्वेरी पैरामीटर। क्यों? क्योंकि हमने उसके ऑलरेडी कांस्टेंट जो है वो ऑलरेडी ऊपर डिफाइन कर रखे हैं एंड हमें अलग तरीके की क्वेरी के पैरामीटर मतलब चेंज होने वाले पैरामीटर हैं, इसलिए हम यहाँ पे क्या देंगे, कौन सा मेथड, अपेंड क्वेरी पैरामीटर देंगे, क्योंकि हमारे पास इसके पैरामीटर ऊपर हैं ऑलरेडी। तो यहाँ पे मैं सिंपल क्या कर दूंगा, पैरम क्वेरी यूज कर लेंगे। एंड अगर आपको याद होगा इस हमने मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ पे ऑलरेडी स्टैटिक टाइप का फाइनल टाइप का पैरम क्वेरी हमारा ऑलरेडी क्या है, प्री डिफाइंड हैगा। ओके, तो सिंपल क्या कर लिया मैंने, इसे यहाँ पे यूज कर लिया एंड यहाँ पे दे देंगे गिटहब क्वेरी सर्च, या फिर इसे थोड़ा चेंज कर लेते हैं, इसे यूज कर लेते हैं गिटहब सर्च क्वेरी, क्योंकि हम क्वेरी को सर्च कर रहे हैं तो यहाँ पे हम सर्च क्वेरी लिख लेते हैं। एंड गाइज अब आप लोग थोड़े से कंफ्यूज हो गए, यहाँ पे ये हमने गिटहब सर्च क्वेरी है क्या, तो बेसिकली गाइज ये हमारा क्या होगा, जो हम कहाँ से फीड करेंगे, अपनी मेन एक्टिविटी से। यहाँ पे जो हम क्रिएट करेंगे एक मेथड ऑन क्रिएट से पहले करेंगे okay on create on create में नहीं करेंगे ऑन क्रिएट ऑप्शन मेन्यू से पहले करेंगे। तो वो वाला मेथड करेंगे एंड उसमें जो इंफॉर्मेशन पास होगी, जो पैरामीटर होगा हमारा, वो यहाँ से लेगा, वो इसमें फेच होगा इंफॉर्मेशन तो अभी जब हम आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्वेरी यहाँ पे दे कहाँ से रहा हूँ ओके अभी और अपेंड करना है हमें। अब दूसरा हमारा क्या था इस जो सॉर्ट वाला था, एक पर हमें क्वेरी था और दूसरा पैरामीटर कौन सा था हमारा सॉर्ट था तो यहाँ पे सॉर्टिंग के लिए दे दिया मैंने। और किससे होगा गाइस सॉर्ट बाय से। एंड अगर आप इसे सॉर्ट बाय को यहाँ पे देखो गाइस तो यहाँ पे कहाँ है सॉर्ट बाय जो हमने यहाँ पे कर रखा है। ये ऑलरेडी मैंने डिफाइन कर रखा है। एक पैरम सॉर्ट कर रखा है, एक पैरम सॉर्ट बाय कर रखा है कि किस उससे सॉर्ट करना है और सॉर्ट बाय किससे करना है। और सिंपल यहाँ पे क्या कर देंगे, अब हमने क्या देखा था अपने कोड में सिंपल बिल्ड कर देंगे। यहाँ तक का तो गाइस हो गया जो हमारा यूआरआई टाइप का, यहाँ तक गाइस हमारा यूआरआई क्रिएट हो गया है ओके एंड यूआरआई क्रिएट होके किसमें सेव हुआ? बिल्ड यूआरआई में जाके। अब इसमें समझने वाली बात यह है गाइस कि यहाँ पे हमारा जो बिल्ड यूआरआई क्रिएट हुआ है यूआरआई, क्योंकि अगर आप देखो हमारा रिटर्न टाइप किस टाइप का है? यूआरएल टाइप का है, जबकि हम लेके कन्वर्ट बना किस टाइप का रहे हैं? यूआरआई टाइप का। तो अब क्या करेंगे, मैंने आपको कोड स्निपेट में भी समझाया था कि हम इस वाले किसको जो यूआरआई है इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, अपने यूआरएल में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे सिंपल मैं यूआरएल ले लूंगा एंड यहाँ पे इसे क्या असाइन कर देंगे, हम नल असाइन कर देंगे। एंड इसके बाद मैंने आपको क्या बताया था, इसका ट्राई कैच ब्लॉक बना लेंगे एक, जिसमें क्या कन्वर्ट करेंगे हम यूआरएल को, यूआरआई को यूआरएल में। एंड सिंपली मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, इसे कंस्ट्रक्टर में मैंने बताया था आपको कंस्ट्रक्टर के थ्रू हम चेंज करेंगे। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या कर लूँगा, न्यू यूआरएल, इसका कंस्ट्रक्टर यूज कर लेंगे। एंड हमें क्या चेंज करना है, जो हमारा यूआरआई में है उसे चेंज करना है। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या यूज कर लूंगा, बिल्ड यूआरआई डॉट किसमें चेंज कर लूंगा, पहले इसे स्ट्रिंग में चेंज कर लूंगा। एंड यहाँ पे ये क्या हो गया, हमारा कन्वर्ट हो गया। एंड यहाँ पे क्या लगा दिया हमने, सेमीकोलन लगा दिया। एंड अगर हमारे यहाँ पे कोई एरर आएगी, यहाँ पे गाइस हमारे यूआरएल पे क्या एरर दे रहा है, एरर दे रहा है राइट, वो इसलिए क्योंकि हमने अभी कोई कैच ब्लॉक नहीं लगाया। और इसमें देख सकते हो आप किस तरीके के एक्सेप्शन आएगा, इसमें ऑलरेडी बता दिया है इसने मेलफॉर्म्ड यूआरएल एक्सेप्शन, ठीक है। तो हमें मेलफॉर्म्ड यूआरएल एक्सेप्शन लगाना है। तो सिंपल इसलिए गाइस ये अपने आप बता देता है कि किस तरीके के वो आते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, सबसे सेकंड नंबर पे ही आ रहा है मेलफॉर्म यूआरएल एक्सेप्शन। एंड मैंने यहाँ पे क्या दे दिया, इसका एक्सेप्शन दे दिया। एंड क्या करवा लेंगे, इसे इसको प्रिंट करवा लेंगे ताकि हमें पता चले स्टैक ट्रेस जो है इसका कि कहाँ से ये एरर आ रहा है। एंड रिटर्न क्या करवा लेंगे यहाँ पे यूआरएल। अब अगर गाइस हमारा यहाँ पे यूआरएल जो क्वेरी होगी वो एम्प्टी होगी तो बेसिकली यूआरएल में क्या चला जाएगा, नल चला जाएगा। और अगर क्वेरी होगी तो सिंपल यूआरएल में क्या चला जाएगा, जो ऊपर से हमें यूआरएल मिला है, यूआरआई मिला था उसे हमने कन्वर्ट करा यूआरएल में, वो किसमें चला जाएगा, यूआरएल में, और रिटर्न हो जाएगी यूआरएल की वैल्यू। और अगर ये वैल्यू एम्प्टी होगी तो सिंपल क्या, जो ऑलरेडी नल असाइन था तो नल रिटर्न हो जाएगा। तो ये तो हो गया गाइस हमारा ये।
अब यहाँ का पार्ट हमारा हो गया कंप्लीट। अब किसमें चलता है, अपने मेन एक्टिविटी में चलते हैं। मेन एक्टिविटी में अब क्या क्रिएट करना है गाइस हमें, अब यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे गाइस जो हमारा गिटहब क्वेरी जो सर्च करेगा, गिटहब क्वेरी मेथड वो बिल्ड कर लेंगे। अब यहाँ पे एक कमेंट ऐड कर देता हूँ गाइस ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे बेसिकली हमारा क्या आ गया, वो आ गया बेसिकली यहाँ पे कमेंट में क्या कह रहा है, this method retrieves the search text from the edit text. Edit text के हमने, मैंने आपको बताया था कि क्यों यूज कर रहे हैं हम, कंस्ट्रक्ट द यूआरएल। कंस्ट्रक्ट मतलब ये किस पे जाएगा, यूआरएल बिल्ड पे जाएगा, मेथड पे जो हमें हमने सेट करा है for the GitHub repository you like to find, displaying the URL in a text view, जो हमने एक्स्ट्रा टेक्स्ट व्यू बनाया था। अब ये वाला प्रोसेस समझो गाइस थोड़ा सा, ये यहाँ पे जो हमने डाला एडिट टेक्स्ट, ये यहाँ से लेगा, भेजेगा और फिर यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट व्यू है यहाँ पे शो होगा। इतना समझ में आ गया। आप इस पे चलते हैं, ये वाला क्वेरी मेथड बना लेते हैं अपना, तो ये प्राइवेट टाइप का बना लेते हैं, private void make GitHub search query and simply इसकी यहाँ पे बॉडी दे दी। एंड अब सिंपल यहाँ पे क्या कर लेंगे हम, स्ट्रिंग टाइप का जो हमने स्निपेट देखा था वही पूरा हमें फॉलो करना है गाइस। यहाँ पे क्या कर लेंगे, गिटहब क्वेरी, और हमें कौन सी वैल्यू चाहिए गाइस इसमें, इस चीज का जो हमारा एडिट टेक्स्ट था, राइट, एम सर्च में जो हमारा टेक्स्ट है हमें वो चाहिए इसमें। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या यूज कर सकता हूँ, एम सर्च एडिट बॉक्स, और कौन सा मेथड यूज कर सकते हैं इसमें, गेट टेक्स्ट वाला। तो सिंपल यहाँ पे गेट टेक्स्ट आ गया, मेथड आ गया, और इसमें किसमें चाहिए मुझे, टू स्ट्रिंग में चाहिए। तो यहाँ पे अब गिटहब क्वेरी में बेसिकली हमारे पास क्या आ गया है गाइस, जो मैंने क्वेरी एंटर करी होगी। ओके, इस चीज में कंफ्यूज मत होना गाइस। बेसिकली यहाँ पे हमने क्या करा है, जो एडिट टेक्स्ट था, एडिट टेक्स्ट में जो क्वेरी हमने Input करी होगी वो अब क्या टेक्स्ट पहले आया, गेट टेक्स्ट मेथड क्रिएट करा और उसको फिर किसमें कन्वर्ट कर लिया हमने, स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके किसमें सेव कर लिया, एक स्ट्रिंग टाइप के वेरिएबल में। अब यहाँ पे क्या क्रिएट कर लूंगा मैं, एक यूआरएल टाइप का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेंगे और इसका नाम रख लेंगे गिटहब सर्च यूआरएल। अब बेसिकली गाइस हमें सर्च क्या करना है, जो मेरी यहाँ से क्या आई है स्ट्रिंग टाइप में गिटहब क्वेरी आई है, राइट, इसे मुझे किसमें करना है, बिल्डर में करना है। अगर आपको याद हो मुझे वहां से क्या मिलेगा, यूआरएल मिलेगा, क्या हो के पूरे पैरामीटर्स के साथ एंड क्वेरी के साथ। अभी क्या है हमारे पास आधा मिला है, सिर्फ हमने अभी फैच करा है, हमने उसे प्रोसेस नहीं करा है। अब पहले हम उसे यूआरआई में बिल्ड करेंगे, फिर उसे यूआरएल में कन्वर्ट करके फैच करवा लेंगे किसमें, कि हमारे गिटहब सर्च यूआरएल ऑब्जेक्ट में। और ये ऑब्जेक्ट किस टाइप का है, यूआरएल टाइप का। तो यहाँ पे हमारा वो किसमें है, जो हमारा मेथड है वो है हमारा नेटवर्क यूटिल्स में। एंड सिंपली मैं यहाँ पे क्या यूज कर लूंगा, कौन सा मेथड यूज करना है मुझे, बिल्ड यूआरएल, और यहाँ पे गिटहब क्वेरी, गिटहब क्वेरी वाला मेथड है। अब ये वाला मेथड कौन सा मेथड, सॉरी मेथड कह रहा हूँ गाइस, वेरिएबल, राइट। ये एज अ पैरामीटर हमने यहाँ पे पास कर दिया है। अब यहाँ पे अगर आप देखो ये वाला कौन सा गिटहब क्वेरी कौन सी थी जो हमने यहाँ से यूआरएल फेच करा था, किससे, जो एडिट टेक्स्ट से हमने वैल्यू फेच करी थी वो किसमें सेव करवाई, इंटीजर स्ट्रिंग टाइप के गिटहब क्वेरी के उसमें वेरिएबल में। वो वेरिएबल हमने किसमें पास कर दिया, मेथड में, जो क्या कर रहा है, बिल्ड यूआरएल कर रहा है। और जब यूआरएल बिल्ड होके आ रहा है तो किसके ऑब्जेक्ट में सेव हो रहा है, गिटहब सर्च यूआरएल टाइप के ऑब्जेक्ट में सेव हो रहा है। यहाँ तक क्लियर है गाइस कि यहाँ तक हमने क्या किया है, क्या किया है। एक सीरियल वाइज हमने पूरा यहाँ पे क्या करा है, यूज करा है इसे। अब हमारा दूसरा काम क्या है गाइस, ये तो हमने यूआरएल बिल्ड करा, फेच कर लिया। अब उसे डिस्प्ले भी करवाना है हमें यूआरएल को, स्पेशली यूआरएल को भी फेच करवाना है, राइट। अगर आप यहाँ पे देखो मैंने क्या बताया था, एक एडिट टेक्स्ट है, एक यहाँ पे यूआरएल फेच करवाएंगे, और एक यहाँ पे क्या करना था गाइस, हमें जो सब शो करना था। तो अब क्या करना है, यूआरएल शो करवा देंगे हम बेसिकली यहाँ पे। तो इसके लिए हमारे पास कौन सा टेक्स्ट व्यू था, आप अगर यहाँ पे देखो तो ये M URL display text view, right, यही था हमारा जिसमें हमारा डिस्प्ले होगा यूआरएल टेक्स्ट व्यू में। तो सिंपल मैं इसे यूज कर लूंगा अब, M URL display text view dot. अब क्या करना है गाइस, मुझे इस पे सेट टेक्स्ट यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि गाइस मुझे इस पे यूआरएल शो करना है, राइट। तो सिंपल अगर मुझे यूआरएल शो करना है, मैं इस पे करेक्टर सीक्वेंस वाला शो कर लेंगे। एंड मैं मेरा जो ये वाला यूआरएल क्या था ऑब्जेक्ट था, मैं सिंपल इसे यूज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं यूज कर सकता हूँ गिटहब सर्च यूआरएल। और ये इस, अब अगर आप देखो गाइस यहाँ पे क्या आ रही है, हमारी एरर आ रही है, राइट। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो ये क्या कह रहा है, can not resolve method set text. तो ये बेसिकली क्यों कह रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये किस टाइप में ले रहा है, यूआरएल टाइप में ले रहा है, और हम इसे दिखा किस टाइप में रहे हैं, टेक्स्ट टाइप में दिखा रहे हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पे क्या मेथड लेना पड़ेगा, टू स्ट्रिंग मेथड लेना पड़ेगा। ना आप देख सकते हो हमारी एरर क्या हो गई, रिमूव हो गई है। तो बेसिकली मैंने यहाँ पे क्या करा, यूआरएल को कन्वर्ट कर लिया किसमें, स्ट्रिंग में, किस लिए, ताकि मैं टेक्स्ट व्यू में इसे शो कर सकूं। तो गाइस यहाँ पे हमने तीन स्टेप करे। सबसे पहले क्योंकि मुझे क्या चाहिए था, यूआरएल चाहिए था, तो मैंने कहाँ जाके सर्च करा, जो हमारी बिल्ड यूआरएल था। इसको गाइस अभी हम सही करेंगे थोड़ी देर में, इसको अभी ऐसे ही छोड़ देते हैं जो हमारी एरर आ रही है। इसका भी अभी क्या करेंगे, जैसे हम आगे बढ़ेंगे इसको करेक्ट करेंगे। फिलहाल के लिए क्या है, खाली समझाने के लिए बता रहा हूँ मैं आपको। एंड या फिर गाइस सही, सही कर लेते हैं। ये बेसिकली यहाँ पे क्यों एरर आ रही है, क्योंकि मैंने यहाँ पे इसे गलत टाइप कर दिया। तो बेसिकली ये भी एरर क्या हो गया, रिमूव हो गई है। तो यहाँ पे भी इसे हमारा सही हो गया, ये पैरामीटर ले लिया इसने, यहाँ पे पास हो गई। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, सबसे पहले कि यहाँ पे हमारी बिल्ड हो रहा है यूआरएल, एंड यूआरएल आया कहाँ से हमारे पास, जो हमारी गिटहब क्वेरी मेथड था, सॉरी वेरिएबल था, वो उसमें कहा जाए जहाँ पे हमारे एडिट टेक्स्ट में हमने डाला होगा, क्वेरी डाली होगी। वो क्वेरी किस में गई, गिटहब क्वेरी में गई। कि क्यों? क्योंकि हमने गेट टेक्स्ट करा था और किस फॉर्म में गई, स्ट्रिंग फॉर्म में गई गिटहब क्वेरी में। गिटहब क्वेरी में गई, फिर हमने गिटहब क्वेरी को किस मेथड पे रेफर कर दिया, हमारे नेटवर्क यूटिल्स में, बिल्ड यूआरएल में। वो किसमें आया, गिटहब क्वेरी सर्च में आ गया। फिर बिल्ड यूआरएल में गाइस हमने ऑलरेडी बेस यूआरएल हमारे पास था, और जो क्वेरी वाला वो थी, जो उसकी पूरी आगे की वो थी, वो किसमें आ गई, हमारी गिटहब क्वेरी सर्च में आ गई। यहाँ पे क्या हो गया, बिल्ड हो गया, बिल्ड हो गया हमारे पास यूआरआई बिल्ड हो गया है बिल्ड यूआरआई में। उसके बाद हमने बिल्ड यूआरआई को किसमें कन्वर्ट कर दिया, यूआरएल में, और उसे क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया। जब हमारे पास रिटर्न गया तो उसकी वैल्यू किसमें सेव हुई, गिटहब सर्च यूआरएल में। गिटहब सर्च यूआरएल में हमारी क्वेरी सेव हो गई जाके जो वो थी। अब हमें क्या करवाना था, एक जो हमारा यहाँ पे अगर आप Layout में देखो, एक जो हमारा फर्स्ट बॉक्स था जो एडिट टेक्स्ट था, उसका काम था हमें क्वेरी देना, वो गाइज हमने फेच कर ली। दूसरा काम था शो करवाना उस क्वेरी को, तो वो किसमें कर लिया हमने, एम डिस्प्ले टेक्स्ट व्यू में सेट टेक्स्ट यूज करके कौन से जो यूआरएल हमें मिला था उसे हमने शो कर दिया, किसकी हेल्प से, उसे स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके। तो यहाँ पे जो हमारी एक्सरसाइज थी ये वाली, ये क्या हो गई है, पूरी हो गई है गाइस। अब किसके पे चलते हैं, नेक्स्ट उस पे चलते हैं। एंड अगले उसमें क्या देखते हैं हम, अभी क्या करिए हमने खाली बिल्ड करा है गाइस, यूआरएल बिल्ड करा है, अभी कनेक्शन नहीं करा है। अगले उसमें अब क्या करते हैं, रिक्वेस्ट भी कर लेते हैं कि कैसे हम ऑनलाइन इसकी रिक्वेस्ट करेंगे, एचटीटीपी रिक्वेस्ट करेंगे। तो अब चलते हैं सेकेंड अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।
अब गाइस हमें नेक्स्ट पार्ट क्या करना था कि एचटीटीपी से रिक्वेस्ट करना था, राइट। अब गाइस अगर मैं आपसे कहूँ ऑलरेडी जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव था वो यूआरएल, जो हमारा एक मेजर पोर्शन था 60 टू 70% जो हमारी वर्किंग पार्ट था, वो हमने ऑलरेडी यहाँ पे क्या कर दिया है, कंप्लीट कर दिया है। अब सिर्फ हमें क्या करना है, ओपन कनेक्शन करना है। अब गाइस यहाँ पे अगर आप देखो जो हमारा get response from HTTP URL था, तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि ओपन कनेक्शन कर लिया है। एंड मैंने आपको क्या बताया था नेटवर्क में, हमने समझा था कि कैसे हम यूआरएल पे ओपन कनेक्शन जब करते हैं तो बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम नेटवर्क से कनेक्ट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे अभी हमने डेटा फेच करना शुरू नहीं करा है, इस चीज़ का हमेशा आप ध्यान रखना। जब U R L dot open connection होता है तो बेसिकली आपने कनेक्ट कर लिया है जो यूआरएल दिया है, बट अभी आप उसमें और भी ऑपरेशंस लगा सकते हो कि अगर कोई मॉडिफिकेशन करने हैं या कुछ और चेंज करने हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हो। अभी सिर्फ हमने कनेक्शन स्टैब्लिश किया है, उससे कुछ फेच करना शुरू नहीं करा है। इसके बाद गाइस हमारा क्या आता है, ट्राई ब्लॉक आता है। ट्राई ब्लॉक आया, ट्राई ब्लॉक में जाओ फर्स्ट आप चीज देखोगे क्या, Input स्ट्रीम। अब गाइस Input स्ट्रीम ऑलरेडी आपको पता होना चाहिए क्योंकि हमने बहुत डीप डिस्कशन करा था Input स्ट्रीम का। Input स्ट्रीम किस लिए यूज होता है, जो हमारी स्ट्रीम होगी कनेक्शन से, यूआरएल से जो हमने कनेक्शन स्टैब्लिश किया होगा, वहाँ से डेटा क्या करेगा, फेच करेगा। फेच करेगा इन द सेंस स्ट्रीम जो जेसन फॉर्मेट में हमारा डेटा होगा उसे फेच करेगा, जेसन, जेसन टाइप में फेच करेगा। ओके, एंड यहाँ पे हमारा यूआरएल कनेक्शन जो हमने क्रिएट करा था एचटीटीपी कनेक्शन के लिए,
जो यहाँ पे हमने ओपन कनेक्शन सेट किया था उसे यूज करेंगे। नेक्स्ट इसके बाद हमारा क्या आ गया, स्कैनर आ गया। एंड स्कैनर में क्या पास कर दिया मैंने, Input स्क्रीन पास कर दी। यहाँ पे ऑब्जेक्ट टाइप इसका, ठीक है, स्कैनर में। अब गाइस इस चीज़ का आपको पता होना चाहिए, Input जो हमारा स्कैनर होता है वो किसमें, यूटिलिटीज में वर्क करता है, Input एंड आउटपुट के लिए। बहुत बेसिक चीज़ है, किस लिए यूज होती है हमारी, कोई भी चीज़ स्कैन करने के लिए, मतलब Input लेने के लिए, ओके, रीड करने के लिए। अब गाइज यहाँ पे हम जो एच टी टी पी रिक्वेस्ट से हमारा डेटा आएगा उसे रीड करने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, स्कैनर यूज़ करेंगे। और एक चीज़ और गाइज, ज़रूरी नहीं है हमारे उसमें ये लिमिटेशन नहीं है एंड्रॉइड में कि हमें यही यूज़ करना है, राइट। हमारे और भी तरीके होते हैं किसको एच टी टी पी रिक्वेस्ट को रीड करने के। फिलहाल हम सिर्फ स्कैनर यूज़ करें, क्यों? क्योंकि ये क्या करेगा अभी हमारे लिए बेटर है। क्यों? क्योंकि स्कैनर जब गाइज यूज करते हैं तो ये क्या करता है, टोकनाइज स्ट्रीम करता है। जब मैं कह रहा हूँ टोकनाइज स्ट्रीम यूज करता है तो टोकनाइज स्ट्रीम का मतलब होता है कि टोकन्स में डिवाइड कर देता है, एक साथ पूरी की पूरी स्ट्रीम ना लेके उस स्ट्रीम को डिवाइड कर देता है एंड टोकन की फॉर्म में बिट्स बाय बिट्स Input लेता है। तो इसका ये हमें क्या होता है, बेनिफिट होता है। ये तो हो गई हमारी फर्स्ट लाइन गाइस जिसमें हमने क्रिएट करा यहाँ पे। और बेसिकली ये जो Input लेगा ये किसकी हेल्प से लेता है, डेलिमीटर की हेल्प से। अब गाइस यहाँ पे डेलिमीटर में हमने बैकस्लैश ए दे रखा है, ओके। एक बैकस्लैश हमने यहाँ पे एस्केप करेक्टर की तरह यूज कर रहे हैं और यहाँ पे हमारी जो मेन कमांड है वो क्या है, बैकस्लैश ए। तो बैकस्लैश ए क्या करता है इसके स्कैनर में, बेसिकली गाइस डेलिमीटर एक पैटर्न होता है कि इतनी एक स्ट्रीम आएगी उसके बाद डिवाइड होके नई स्ट्रीम शुरू हो जाएगी। तो डेलिमीटर हमें क्या देता है, एक पैटर्न देता है। अगर मैं यहाँ पे इसे खाली छोड़ दूं तो ये बेसिकली अगर मैं इसे नल कर दूं या खाली छोड़ दूं तो ये क्या लेगा, बाय डिफॉल्ट जो इसका एक पैटर्न होता है डेलिमीटर का स्कैन करने का Input स्ट्रीम को ये वो लेगा। लेकिन हमने क्या करा, चालाकी करी एंड हमने कहा नहीं तुम हमारे तरीके से देखो। तो बेसिकली जब मैंने यहाँ पे बैकस्लैश ए दे दिया है यहाँ पे, तो इसका मतलब मैंने इससे क्या कहा, अब गाइज आप कहोगे ये बैकस्लैश ए का क्या मतलब हुआ, तो आप इसे पढ़ भी सकते हो गाइज ऑनलाइन जाके डॉक्यूमेंटेशन में। इसकी बैकस्लैश ए एक ऑलरेडी प्री डिफाइंड इसकी क्या प्रॉपर्टी है, अलग अलग भी होते हैं, बैकस्लैश पी बी सबका अलग अलग पैटर्न होता है। बैकस्लैश बैकस्लैश ए का काम क्या होता है कि एक फिक्स टोकन क्रिएट करना और उसको फेच करना। और जब मैंने आपको बताया कि ये छोटे छोटे साइज लेता है टोकन्स के, एक साथ बड़े उसके ना होके, ये इसीलिए हम यहाँ पे स्कैनर यूज कर रहे हैं क्योंकि गाइज हमारा मेन एम जो है उसको क्या करना है कि हमारी जो Input स्ट्रीम हो, जो हम रीड करें एच टी टी पी से, जो हमारे पास डेटा है वो फास्ट आए और कम बैंडविड्थ यूज हो हमारी। अब गाइस जब हमारी कम बैंडविड्थ यूज होगी तो कम डेटा यूज होगा, जल्दी फेच होगा एंड जल्दी डिस्प्ले करवाएगा, राइट, एंड कम प्रोसेसिंग पावर हमारी यूज होगी। तो इसलिए हम यहाँ पे क्या यूज कर रहे हैं, स्कैनर यूज कर रहे हैं। अब गाइस यहाँ पे अगर आप देखो तो मैंने यहाँ पे boolean has input method use करा है एंड क्या यूज करा है, हैज नेक्स्ट। अब गाइस यहाँ पे जब मैंने हैज नेक्स्ट यूज करा है तो बेसिकली हैज नेक्स्ट इसलिए यूज करा है क्योंकि स्कैनर में डेलीमीटर में हमने क्या कर दिया, उसे डिवाइड कर दिया, एक टोकन, दूसरा टोकन, तीसरा टोकन।
अब जब एक टोकन कंप्लीट हो गया तो उसे दूसरे टोकन पे कौन भेजेगा? तो अगर मैं यहाँ पे इसकी डिफ़ॉल्ट ले लेता, छोड़ देता यहाँ पे, तो ये अपने आप करता रहता, लेकिन हमने कहा नहीं, हमें गाइड करवाना है इसे। तो जब मैंने इसे डिवाइड कर दिया है तो ये हमने इसे, हमें क्या लेना पड़ेगा, एक मेथड लेना पड़ेगा जो इसे नेक्स्ट टोकन पे शिफ्ट करेगा। अब जब मैं, हमने ये भी चेक करवा लिया, अगर नेक्स्ट टोकन पे भेज गया है तो क्या करे, अगर है Input अभी, क्योंकि ये यहाँ पे अब क्या चेक करेंगे गाइस, हैज Input क्यों यूज करा है हमने, हमने अभी चेक करवा लिया कि जो फर्स्ट डेलिमीटर से हमारे पास टोकन आया वो हमने हैज Input में सेव करवा लिया। अब Input स्ट्रीम आके सेव हो गई किसमें, बुलियन में। तो अब यहाँ पे ट्रू या फॉल्स में सेव हो गई है क्योंकि बुलियन टाइप की है, तो हाँ या ना, हाँ स्ट्रीम है या नहीं स्ट्रीम नहीं है। तो अगर हमारी कंडीशन ट्रू है कि हाँ स्ट्रीम है, तो बेसिकली क्या कर दे, अब दूसरा टोकन रन कर दे, तो स्कैनर डॉट नेक्स्ट यहाँ पे हमने लगा दिया। और अगर हैज Input में कोई ऑलरेडी कोई स्ट्रीम नहीं है तो मतलब फॉल्स हो गया, तो रिटर्न क्या कर दे, नल कर दे। और हमारा फाइनली ब्लॉक गाइस, मैंने आपको क्या बताया था, फाइनली ब्लॉक हमारा चलता ही चलता है। अगर जो हमारा ये वाला वो होता है फाइनली ट्राई कैच में, ट्राई अगर ट्राई चल जाता है तो जैसे हमारा कैच नहीं चलता है, लेकिन जो हमारा फाइनली ब्लॉक होता है, चाहे ट्राई चले या कैच चले, फाइनली हमारा चलता ही चलता है। तो फाइनली हमने क्या कर दिया, जो ओपन कनेक्शन करा था उसको क्या कर दिया, डिस्कनेक्ट कर दिया। तो गाइस ये तो हो गई हमारी किसकी, जो एचटीटीपी की क्या थी, पूरी प्रोसेसिंग थी। एंड इसके थोड़े से और बेनिफिट देख लेते हैं। बेसिकली यहाँ पे हम स्कैनर की और एक वजह से किस लिए यूज कर रहे हैं हम। हम गाइज एक और रीज़न जो हम यूज़ कर रहे हैं स्कैनर, वो इसलिए कि जो हमारा क्लाइंट है वो सर्वर से डेटा रिक्वेस्ट कर रहा है, राइट। तो हमारे यहाँ पे डेटा आया, यहाँ पे हमने फेच कर लिया इसे। अब जब गाइस फेच कर लिया तो यहाँ पे जो Input स्ट्रीम है वो एक तरीके की है, ओके, एक साइज के हैं बफर। अब हमने बफर के बारे में बात करा था, जब गाइस हम Input स्ट्रीम लेते हैं तो अलग-अलग टाइप के बफर आते हैं हमारे पास, तो उस बफर को हैंडल करने के लिए अभी हमें कुछ चाहिए। जब हमने Networking में पढ़ा था गाइस, मैंने आपको बताया था कि बफर रीडर कैसे वर्क करता है, कैसे हम कनेक्ट करते हैं, कैसे रिस्पॉन्स करते हैं, क्योंकि हमें जो डेटा मिलता है वो किसमें मिलता है, जेसन में मिलता है, एंड हमें उसे कन्वर्ट करना पड़ता है, एंड उसे रीडेबल बनाने के लिए हमारे बफर्स होते हैं। अब गाइस इससे हमारे स्कैनर से डेलिमीटर यूज करने से बेनिफिट क्या होता है, अभी हम क्या ले रहे हैं, एक टाइप के बफर्स ले रहे हैं, लेकिन जब हम क्या करते हैं डेलिमीटर लेते हैं तो गाइस ऐसा होता है हमारे बफर हमेशा सेम साइज के नहीं होते, वो क्या टाइप के होते हैं, डिफरेंट साइज के होते हैं। जैसे जो एक डेटा मेरा बड़ा है बफर साइज, दूसरे, दूसरे का छोटा, फिर तीसरे का फिर बड़ा है। तो ये हमें क्या हेल्प करता है गाइस, इसमें हेल्प करता है डिफरेंट साइजेस के बफर हैंडल करने में भी हमें बहुत रिलायबल है। क्यों? क्योंकि ये टोकनाइज करता है, एंड जब टोकनाइज करके आप डेटा ट्रांसफर कर रहे हो तो आप किसी भी टाइप के बफर को क्या कर सकते हो, हैंडल कर सकते हो। दूसरा है हमारा कि गाइज ये अपने ऑटोमेटिकली एलोकेट करता है कि बफर की ज़रूरत है या नहीं है, हमें इसमें कुछ नहीं करना होता। ओके, अपने आप एलोकेट करता है और डिसएलोकेट करता है। मतलब मेमोरी मैनेजमेंट गाइज इसमें है कि हमें कब मेमोरी सेव करनी है एंड कब उसे असाइन करनी है। और दूसरा तीसरा पॉइंट क्या है हमारा, ये क्या हैंडल करता है, करेक्टर इनकोडिंग हैंडल करता है। अब गाइज जब मैं कहता हूँ हैंडल करेक्टर इनकोडिंग, तो इसका मतलब हुआ, मैंने आपको क्या बताया था, हमारे Networking में मैंने आपको बताया था कि जेसन टाइप में मिलता है, बफर मिलते हैं। बफर गाइस कौन से टाइप का होता है, अलग टाइप का, उसकी जो कोडिंग होती है, इनकोडिंग होती है, वो डिफरेंट टाइप की होती है, तो हमें उसे कन्वर्ट करना पड़ता है एंड फिर शो करना पड़ता है। तो इसमें भी वही होता है। तो इसके हेल्प से हम एक चीज़ और क्या कर सकते हैं कि जो U T F eight, U T F eight कौन सा यूज़ करता है गाइस हमारा, जो हमारी जेसन होता है या फिर जावास्क्रिप्ट होती है, वो किस फॉर्मेट में होती है, U T F eight होती है। जबकि गाइस जो हमारी एंड्रॉइड होती है वो कौन से टाइप के इनकोडिंग में होती है, U T F sixteen. तो बेसिकली एक हमें और भी हेल्प ये करता है कि अपने आप से कर देता है, कन्वर्ट कर देता है U T F eight से U T F sixteen में, इनकोडिंग चेंज कर देता है, जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। मतलब हमें उसे अलग से रीड करवाने के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, वो अपने आप के कर लेता है, कन्वर्ट कर लेता है। इसके लिए गाइस हमारे पास और भी लाइब्रेरीज हैं जो क्या करता है, फंक्शनैलिटी हमें देता है कि इसकी एच टी टी पी स्टैक को हैंडल करने की बेटर। तो कुछ एग्जांपल्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसे चेकआउट कर सकते हो। एक वेबसाइट का लिंक है, बेसिकली उस पर और भी लाइब्रेरीज हैं कि जो जो हैंडल करती हैं एच टी टी पी रिक्वेस्ट को इससे बेटर, एंड उसकी क्या क्या फंक्शनैलिटी है, सिंटैक्स क्या है एंड कैसे वर्क करता है। तो आप ये सब चीज़ें गाइस देखना। I know बहुत सब कुछ है समझने के लिए एंड थोड़ा सा टिपिकल लग रहा है, बट गाइस जैसे जैसे आप आगे बढ़ते रहोगे ये चीज़ें सब इजी लगती रहेंगी, क्योंकि ये चीज़ें जैसे जैसे आप रिपीट करते रहोगे, क्योंकि सेम फॉर्मेट है गाइस, ज़्यादा सिंटेक्स कोई चेंज है नहीं एंड कॉन्सेप्ट भी at the end of the day सारे सेम है। अब बस हमें क्या देखना है कि सबको मर्ज कैसे करना है। एंड इस वक्त गाइस हमारी बहुत करीब है किस पे, अपनी इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए। बस हमें एक चीज़ और करनी है आखिरी, वो क्या है, हमें परमिशंस और ऐड करनी है। किसकी, नेटवर्क परमिशंस, तो वो कर लेते हैं हम। तो गाइस हमें अब फर्स्ट स्टेप क्या करना है, पहले तो अपनी परमिशन ऐड करनी है। किसमें, एक्सएमएल, जो हमारी मैनिफेस्ट है, एक्सएमएल नहीं मैनिफेस्ट फाइल है। सिंपली आप इसे खोल लो एंड यहाँ पे क्या करना है, हमें इसकी परमिशन ऐड करनी है। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या कर लूँगा, परमिशन ऐड कर लूँगा, किसके लिए, इंटरनेट के लिए। तो सिंपल यहाँ पे यूजर्स परमिशन, और मुझे कौन सी परमिशन चाहिए यहाँ पे, एंड्रॉयड परमिशन इंटरनेट, राइट। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या कर लूँगा, परमिशन ऐड कर लेंगे एंड यहाँ पे इसका ब्रैकेट हमने यहाँ पे क्या कर दिया, क्लोज कर दिया, राइट। एक चीज़ और यहाँ पे हम परमिशन बेसिकली देते क्यों है, राइट। तो गाइज ऐसा होता है कि जो जितने भी हमारे प्रोसेस होते हैं, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था कि हमारा ये किस पे चलता है, कर्नल पे चलता है, लिनक्स कर्नल पे चलता है। तो जब भी कोई ऐप चलता है तो वो अपना इंस्टेंस क्रिएट करके चलता है। तो लिनक्स कर्नल उसे क्या करता है, एक आईडी स्पेसिफाई करता है एंड जब वो आईडी स्पेसिफाई होती है तो वो अपना एक अलग क्या कहते हैं, जब मैंने कहा इंस्टेंस क्रिएट करके चलता है कोई हर ऐप अपना, तो गाइस एक तरीके से आप ये सोच लो वो अपना सैंड बॉक्स क्रिएट कर लेता है। सैंड बॉक्स इन द सेंस एक अपना अलग से बॉक्स क्रिएट हो जाता है उसका, जिसके अंडर में उसे काम करना होता है। तो वो उसकी क्या होता है बेसिकली वो दूसरे ऐप की परमिशन एक्सेस नहीं कर सकता और दूसरे ऐप उसका डेटा एक्सेस नहीं कर सकते। उससे ये होता है कि हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड होती है कि हमारा जो सेंसिटिव डेटा होता है कोई और दूसरा ऐप हमारे उसको वो नहीं कर सकता, एक्सेस नहीं कर सकता। ओके, तो ये तो होता है हमारा, इसलिए हम यूज़ करते हैं परमिशंस, ताकि जैसे इंटरनेट भी एक उसी उसमें आता है जो क्या होता है थोड़ा सा रिस्की होता है एंड हमें बहुत केयरफुली उसका परमिशन लेनी होती है, तो इसलिए हम यहाँ पे इसे परमिशन ऐसे लेते हैं इस मैनिफेस्ट में, डायरेक्टली यूजर से ना लेके यहाँ पे ऐड करना पड़ता है, हमें बताना पड़ता है ऐप को ताकि वो कर्नल से क्या करे, परमिशन ले इसकी। तो ये हो गया हमारा ये। अब क्या करना है गाइस, मुझे चाहिए कि जैसी ही अब मुझे दो तीन चेंजेस करने हैं गाइस। एक तो ये जो मेक गिटहब सर्च क्वेरी था ये हमारा, अभी तक सिर्फ क्या कर रहा है, मैंने डिस्प्ले करवाया, अभी तक मैंने रिक्वेस्ट नहीं कराया ये यहाँ पे अभी तक हमने, क्योंकि हमारा किसमें प्रोसेस किसमें हो रहा था, यहाँ पे तो हमने सिर्फ बिल्ड करा था यूआरएल, और यहाँ पे जो हमारा एचटीटीपी कनेक्शन था वो कौन सा मेथड कर रहा था, ये वाला गेट रिस्पॉन्स फ्रॉम एचटीटीपी। तो गाइस वो यहाँ से तो नहीं रन हो रहा। अगर आप देखो तो हमारा क्या हो रहा था कि जैसी ये जो on on options item selected जो हमने बटन बनाया था, राइट, सर्च क्लिक वाला, तो इसमें जैसे ही क्लिक हो रहा था यहाँ पे क्या हो रहा था, टोस्ट मैसेज आ रहा था हमारा। अब गाइस क्या कर लेते हैं, क्योंकि ये वाला मेथड जब मैं यहाँ पे सर्च, मुझे क्या चाहिए कि मैं जब सर्च पे क्लिक करूं तो मेरा कौन सा मेथड चले, मेक गिटहब सर्च क्वेरी, मतलब सर्च होनी शुरू हो जाए। जब सर्च होनी शुरू होगी तो क्या करेगा, एडिट बॉक्स में से पहले फेच करेगा, शो करेगा दूसरे टेक्स्ट व्यू में जो हमने यूआरएल सर्च करा था, फिर वो किस पे जाना चाहिए, हमारे बिल्डर पे जाना चाहिए, यूआरएल बिल्ड करेगा, और उसके बाद किस पे जाना चाहिए, हमारे एचटीटीपी रिस्पॉन्स से जो यूआरएल लेगा और हमें रिस्पॉन्स देगा एंड रिटर्न वैल्यू देके वो हमें शो करवा देगा जो हमें शो करवाना है। तो अभी ये वाले प्रोसेस होने हैं। अब गाइस अभी इसमें कौन सा कोई भी प्रोसेस नहीं हो रहा। ये जो हमारा ये वाला मेथड है ये भी अभी कोई हमने लॉजिक नहीं लगाया कि ये रन कैसे होगा। तो पहले सबसे पहले इसका लॉजिक लगा लेते हैं। वो लॉजिक कहाँ लगेगा, यहाँ पे अभी हम क्या दे रहे थे, टोस्ट मैसेज दे रहे थे जब ये हमारा क्लिक हो, आइटम क्लिक। तो मैं सिंपली क्या कर सकता हूँ गाइस, इस वाले जो पूरे इसको है इसको मैं डिलीट कर सकता हूँ अब, क्योंकि फिलहाल तो हम बस ये चेक कर रहे थे कि कौन सा हमारा क्लिक हो रहा था। अभी हमने कॉन्टेक्स्ट दिया था एंड डिस्प्ले करवाया था टेक्स्ट मैसेज, जो टोस्ट डिस्प्ले करवाया था वो इसके लिए दिया था। अब मुझे चाहिए कि जैसी मेरा सर्च बटन पे क्लिक हो, मेरा कौन सा वाला मेथड रन हो जाएगा, इस ये वाला make GitHub query, search query, search query, जिसमें हमने लॉजिक लगाया कि जैसी मैं सर्च बटन पे क्लिक करूं क्या क्या होना चाहिए। एक तो वो एडिट टेक्स्ट है जिसमें हमने यूआरएल दिया है, Input करा है, वो उससे फेच कर ले। जहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू है जहाँ पे हमने यूआरएल शो करना है वो शो करे, कैलकुलेट पूरा कनेक्शन स्टेब्लिश करे बैकग्राउंड में, वो हमें डेटा फेच करके शो कर दे। एंड शो किसमें था गाइस हमारा, यहाँ पे अगर आपको टेक्स्ट व्यू याद होगा एम सर्च रिजल्ट्स में था, तो यहाँ पे आपको कहीं एम सर्च रिजल्ट्स तो दिख नहीं रहा, हमने अभी इसका मतलब सेट भी नहीं करा है, तो बेसिकली अभी हमारा कोई भी लॉजिक वर्क नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले हम दो तीन चेंजेस कर लेंगे। यहाँ पे ये जो हमारा कौन सा मेथड था, मेक गिटहब सर्च क्वेरी, ये यहाँ पे कॉल कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे मेथड दे सकता हूँ make GitHub search query. And यहाँ पे जो हम क्लिक कर रहे थे आइटम का चेक कर रहे थे गाइस, इसको भी यहाँ पे क्या दे देंगे R dot I D dot action search. यहाँ पे हमने क्या कर दिया, बटन सेट कर दिया है यहाँ पे कि कौन सा वाला बटन है, जो हमारा एक्शन सर्च वाला बटन था। अगर आप यहाँ पे जाओगे तो कंट्रोल भी अगर मैं करूंगा तो यहाँ पे हमने मेन्यू पे जो बटन सेट की आईडी सेट करी थी हमने वो सेट कर दिया है यहाँ पे, ताकि जैसी इस पे क्लिक हो, जैसी ये क्लिक हो हमारा क्या आ जाए, ये वाला मेथड रन हो जाए। अब ये वाला मेथड रन होते ही क्या होना चाहिए, हमारा हमें रन होना चाहिए था कि हमारी सबसे पहले क्वेरी एडिट बॉक्स से जो हमने क्या करी थी, सेट करी थी, उसमें Input करी होगी, वो किसमें जानी चाहिए, स्ट्रिंग में आ जानी चाहिए, वो हमारे पास आ गई, वो हमने किसमें डाल दी। फिर उसके बाद सेकंड स्टेप क्या था, उस यूआरएल को जो हमारे पास आया था, यूआरएल नहीं गई, इस क्वेरी जो आई थी हमने उसको जब फेच करा था वो क्या हो जाए, उसका यूआरएल बिल्ड हो जाए। तो यूआरएल बिल्ड करके हमने यूआरएल मेथड में यहाँ पे भेज दिया था। इस वाली लाइन पे यूआरएल बिल्ड वाला मेथड यूज करा था, कौन सी वाली लाइन पे, सेकंड वाली लाइन पे, वो किसमें आके सेव हो गया हमारा गिटहब सर्च यूआरएल में। अब इसके बाद हमारा क्या आ गया, डिस्प्ले टेक्स्ट व्यू आ गया, तो वो हमने यूआरएल यहाँ पे डिस्प्ले करवा दिया। अब क्या हमारा पास फोर्थ स्टेप क्या था कि बैकग्राउंड में वो क्या हो जाएगा, इस इंटरनेट से कनेक्ट हो जाए एंड उससे फेच कर ले इंफॉर्मेशन। तो अब क्या करना है हमें, कौन सा वाला मेथड कॉल करवाना है हमें, get response from HTTP method. यहाँ पे मैंने गाइस कमेंट ऐड कर दिया ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो कि यहाँ पे हमें करना क्या है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक यहाँ पे ले लेते हैं, एक यहाँ पे स्ट्रिंग टाइप का गाइस क्या ले लेते हैं, पैरामीटर ले लेते हैं। क्यों कि जो हमारा, जैसे हमारा यहाँ से गाइस जो बिल्डर से क्या आया था हमारे पास यूआरएल फेच हुआ था, वो उसमें क्या करा था हमने एक दूसरे यूआरएल टाइप के उसमें फेच कर लिया था उसे डायरेक्टली ना करके। तो ऐसी एक स्ट्रिंग टाइप का ऑब्जेक्ट ले लेते हैं जिसमें जो हमारी एचटीटीपी रिक्वेस्ट होके आएगी वो इसमें फेच होगी। तो यहाँ पे क्या कर लेता हूँ मैं, गिटहब सर्च रिजल्ट एंड इसको क्या दे देते हैं, नल। यहाँ पे नल सेट कर लेते हैं, यहाँ पे सेमीकोलन आ गया। अब यहाँ पे क्या यूज कर लेंगे गाइस, ट्राई कैच ब्लॉक कर लेंगे, क्योंकि ट्राई किसके लिए, जो हमें क्या करना है ऑपरेशन परफॉर्म करना है, रिक्वेस्ट वाला कौन सा, जो अपना एचटीटीपी रिस्पॉन्स वाला मेथड है, ताकि हमें उससे क्या मिले, जो हमारी नेटवर्क रिक्वेस्ट थी। एंड हमें डालना किसमें, गिटहब रिजल्ट्स में डालना है। तो मैं यहाँ पे सिंपल क्या ले लूंगा, गिटहब सर्च रिजल्ट्स, एंड यहाँ पे हमारी वाला मेथड है किसमें गाइस, नेटवर्क यूटिल्स में है, एंड कौन सा है, get response from HTTP URL, and इसके अंदर हमारा पास क्या होगा, GitHub search URL.
अब यहाँ पे गाइज आपको सोचने की ज़रूरत है बेसिकली यहाँ पे ऐसा हुआ क्यों, राइट? क्योंकि अगर आप देखो यहाँ पे क्या हुआ, जो गिटहब रिजल्ट्स था उसमें हमने नेटवर्क यूटिल्स का मेथड कॉल कर लिया, यानी गेट, गिटहब सर्च यूआरएल हमने इसमें क्यों डाला, क्योंकि गाइस ये वो वाला यूआरएल है जो हमने एक तो ये, ये वाला यूआरएल जिसमें हमने नेटवर्क यूटिल मेथड से बिल्ड किया था। अब ये हमें दो जगह यूज करना था, एक तो जगह हमें डिस्प्ले करवाना था तो वो मैंने M U R L display text view में डाल दिया था, एक बार सेट कर दिया था। अब यही यूआरएल हमें इससे डेटा भी फेच करना है, तो यही यूआरएल मैंने किसमें डाल दिया, एचटीटीपी अपने जो मेथड है, रिस्पॉन्स मेथड जो है। एंड सिंपल अब क्या कर लेंगे, अब हमारा जो सर्च रिजल्ट्स वाला टेक्स्ट व्यू था, यहाँ पे एम सर्च रिजल्ट्स था, राइट। हमने गाइस क्या यहाँ पे ये वाला गिटहब सर्च रिजल्ट्स जेसन वाला जो क्या बनाया था, एक टेक्स्ट व्यू बनाया था जिसमें हमें शो करने थे रिजल्ट्स। तो आप क्या करेंगे, उस रिजल्ट में सेट कर देंगे। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे सेट टेक्स्ट कर सकते हैं। और क्या सेट करना है हमें, जो हमारे गिटहब सर्च रिजल्ट है वो सेट करना है। तो सिंपल मैं यहाँ पे गाइस ये जो गिटहब रिजल्ट्स है ये क्या कर दूंगा, यहाँ पे सर्च रिजल्ट्स मैंने सेट कर दिया। एंड एंड नेक्स्ट चीज क्या कर देंगे, अपना कैच ब्लॉक लगा लेंगे। एंड यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास, Input आउटपुट एक्सेप्शन आएगा। एंड यहाँ पे आ गया, हम स्टैक ट्रेस प्रिंट कर देंगे, प्रिंट स्टैक ट्रेस। एंड एक चीज़ और गाइज यहाँ पे हमारे थोड़ी सी चेंज हो गए, जहाँ पे टेक्स्ट व्यू है तो इसे भी क्या कर देते हैं, टेक्स्ट व्यू ही लिख देते हैं ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि मुझे अभी कंफ्यूजन हुआ कि यहाँ पे टेक्स्ट व्यू है यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे भी अब क्या कर देते हैं, इसे टेक्स्ट व्यू कर देते हैं। ये हमारा क्या है, तो दोबारा लिख लेता हूँ बेसिकली। तो यहाँ पे भी क्या कर लेता हूँ गाइस, मैं इसे चेंज कर लेता हूँ M search and text view अभी हमारा क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि यहाँ पे एक जगह और चेंज करना है मुझे, यहाँ पे भी चेंज कर लेता हूँ। इसे क्या कर देता हूँ, टेक्स्ट व्यू कर देता हूँ। यहाँ पे भी क्या कर देते हैं गाइस, इसे M search result text view. तो मैंने बस इसमें गाइस जो हमारा एम सर्च रिजल्ट था उसमें टेक्स्ट व्यू और ऐड कर दिया ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो कि ये कौन सा टेक्स्ट व्यू है, ओके, जिसमें हम डिस्प्ले करवा रहे हैं। और यहाँ पे ग्लोबल वेरिएबल में मैंने भी चेंज कर मैंने चेंज कर दिया है। एंड अगर आप नहीं करोगे ग्लोबल में तो यहाँ पे एरर आएगा एंड फिर यहाँ पे भी एरर आएगा। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे हो गया अब हमारा लॉजिक क्या कंप्लीट। एंड यहाँ पे बेसिकली गाइस हमारा लॉजिक कंप्लीट कैसे हुआ है, हमने सबसे पहले क्या करा, बटन से जो सेट करा था उस पर क्लिक करा, तो जैसे ही क्लिक करा हमारा क्या आंसर मेथड रन होगा, गिटहब सर्च क्वेरी रिटर्न हमारा रन होगा, राइट। जैसे ही ये रन हुआ हमारा ये वाला मेथड आ गया गिटहब सर्च क्वेरी, इसने पहले रन करा क्या, हमारी सबसे पहले जो टेक्स्ट थी उस टेक्स्ट फील्ड थी, एडिट टेक्स्ट फील्ड थी, उससे जो क्वेरी हमने दी होगी, Input करी होगी, वो फेच करी, उसे किस में डाला, बिल्डर में डाला, वहां से यूआरएल बिल्ड करा, फिर यूआरएल टाइप के object GitHub search search URL object में हमने यूआरएल Input कर दिया, फिर उस यूआरएल Input को हमने क्या कर दिया, शो कर दिया। उसके बाद मैंने क्या कर दिया गाइस, एक स्ट्रिंग टाइप का गिटहब रिजल्ट्स बनाया, और फिर जो हमारा एच टी टी पी रिस्पॉन्स वाला क्या मेथड था, उसमें क्या जो हमारे ये यू आर एल था, गिटहब सर्च यूआरएल टाइप का ऑब्जेक्ट जिसमें हमारा यूआरएल स्टोर था, वो रन कराया। सिंपल फिर उसे किस पे सेट कर दिया हमने, सेट टेक्स्ट कर दिया किस पे, जो हमारा सर्च रिजल्ट्स आएंगे वो। एंड हमने फिर कैच ब्लॉक लगा दिया अगर कोई एक्सेप्शन आए, एंड बेसिकली क्या कर दिया, प्रिंट स्टैक ट्रेस कर दिया कि ताकि हम प्रिंट कर सकें अगर कोई एरर आए तो। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया है। एंड एक इशू की बात अभी लेकिन अभी और है इसमें गाइस, जो गाइस हमने पहले भी देखी थी। यहाँ पे एरर क्या आ रही है हमारी, ओके, ये बेसिकली आप क्या कर सकते हो, इसे रेस कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो बेसिकली गाइस हमने हमारी जो दूसरी मेजर इशू है गाइस वो ये है, जब आप इसे रन करोगे, राइट, इसे रन करा, वर्क तो सही करेगा, बट ये क्या देगा, एक एरर देगा। एंड एरर क्या देगा गाइस यहाँ पे, ये जो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं किसमें, अपने Networking में, जो क्या है नेटवर्क एक्सेप्शन देगा, कौन सा, मेन थ्रेड पे चलने का। वही चीज़ है गाइस जो हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, दो बार ऑलरेडी दो कोर्सेज में अलग अलग जगहों पे हम डिस्कस कर चुके हैं ये वाली एरर। एंड ये वाली एरर बेसिकली क्यों आती है हमारी, कि जब हम मेन थ्रेड पे रिक्वेस्ट भी करते हैं एंड उसे फेच भी करते हैं, सारी प्रोसेसिंग मेन थ्रेड पे करवाते हैं। तो इसके लिए गाइज हमने ऑलरेडी, अगर आपको याद हो गाइज, हमने loaders, async task already class चलाई थी और उसके साथ लोडर्स भी चलाए थे। फिर हमने पेट वाली क्लास में भी लोडर मेन थ्रेड एंड उसमें चल अलग अलग कर रहा था, क्योंकि उसमें गाइस सिंपल हमारे क्या थे, सिर्फ हमें बैकग्राउंड थ्रेड में चलाने थे, तो हमने लोडर्स का यूज़ कर लिया था कर्सर लोडर की हेल्प से। लेकिन अब क्या है, हमारी नेटवर्क रिक्वेस्ट है, तो हमारे क्या है इसमें एसिंक टास्क आएंगे। एंड एसिंक टास्क आपको याद, अगर थोड़ा सा याद होगा नेटवर्क में, तो गाइस हमने इनर क्लासेस का यूज़ करा था उसमें, राइट। तो गाइज अब किस पे चलते हैं, अपनी एसिंक टास्क पे चलते हैं, क्योंकि ये वाली जो एरर है हमारी मेन थ्रेड, अरे टू मच वर्क वाली जो एरर है नेटवर्क थ्रेड पे, मेन थ्रेड पे, उसे क्या करना है, हमें सॉल्व करना है। तो, तो हमारे जो रिस्पॉन्स, जो रिक्वेस्ट वाले मेथड्स होते हैं, उसे किस पे रन करेंगे हम, एसिंक टास्क में रन करेंगे, ताकि हमारी बैकग्राउंड में रन करेंगे, ताकि ये वाली एरर क्या आ जाए, हमारी दूर हो जाए। अब हमें क्या करना है गाइस, डिवाइड करना है मेन थ्रेड में एंड बैकग्राउंड थ्रेड में अपने ऐप को। सो गाइस अब आपको ये सोचना चाहिए कि बेसिकली हम एसिंक टास्क यूज क्यों कर रहे हैं, राइट। क्योंकि कई लोग मुझसे पूछ चुके हैं गाइस सर हम एसिंक टास्क यूज क्यों करते हैं, क्योंकि अगर आप देखो हमारे जो एंड्रॉयड है ऑलरेडी वो क्या है, मल्टी फंक्शनल है। जैसे हमारे अगर आप देखो तो ऑलरेडी बैकग्राउंड में हमारे हम टेन से ज़्यादा ऐप्स चला सकते हैं, राइट। पीछे म्यूजिक भी चल रहा है एंड हम कोई और ऐप भी चला सकते हैं। तो इसमें ये होता है कि हम सिंपली अपने ऐप में दो थ्रेड क्यों यूज़ कर रहे हैं जब हमारा ऑलरेडी जो एंड्रॉयड सिस्टम है वो multi operate multi operating system है, मतलब कि ऑलरेडी वो मल्टीपल ऑपरेशन हैंडल कर सकता है, तो हमें दो थ्रेड्स की क्यों ज़रूरत है। तो गाइज इसका आंसर ये है कि अगर आप सोचो तो जो हमारा फ़ोन है वो क्या है, जो एक्टिविटी मैंने आपको बताई थी वो क्या होती है, सिंगल यूजर फोकस एक्टिविटी होती है। तो चाहे हमारा बहुत सारे मल्टीपल स्क्रीन तो चल रहे हो, ऐप्स तो चल रहे हो, बट वो क्या होता है गाइस, बैकग्राउंड में होता है। तो बेसिकली जब तक आप उसे फोरग्राउंड में नहीं रखोगे तब तक कोई इशू नहीं है बैकग्राउंड में, क्योंकि गाइस वो क्या हो जाता है, पॉज स्टेट में चला जाता है। अब लेकिन जब हम एक ही प्रोसेस जो हमारा मतलब यूजर इंटरफेस है, जो मेन एक्टिविटी है, राइट, अगर हम उसी पे ही मल्टीपल प्रोसेस करने लगे तो हमारी प्रॉब्लम होती है वहां से स्टार्ट। क्योंकि गाइस अभी यहाँ पे हमारे क्या हो रहा था, एक प्रोसेस हो रहा था, लेकिन अगर मैं उसी यूजर एक्टिविटी पे बैकग्राउंड में ना जाके उसी इंटरफेस पे मैं चार प्रोसेस चलाने लगूं तो हमारा क्या हो जाएगा, जो सिंगल यूजर इंटरफेस है वो क्या हो जाएगा, हैंग हो जाएगा। एंड इसमें एक कमी की बात यह है गाइस, क्योंकि जैसे अगर हमने कोई बटन क्लिक करा राइट अपने ऐप में एंड एकदम से कोई अपडेट हो गया हमारा रिजल्ट, तो गाइस आप सोचो हमारे कितने ऑपरेशन एक साथ होते हैं कि पहले उसने गया सेट टेक्स्ट करा, जैसे हमारा ये गिटहब क्वेरी वाला ही मेथड है, वो है प्रोजेक्ट है गाइस, तो इसमें सेट टेक्स्ट करा, उसने मेथड को कॉल करा। अब ये जितनी फंक्शनैलिटी हो रही है गाइस, ये क्या हो रही है, एक टाइम लिमिट के अंदर होती है कि इतने माइक्रो सेकंड या सेकंड्स के अंदर अंदर इसे कंप्लीट होना है ताकि हमें डिफरेंस ना पता चले कि ओके प्रोसेसिंग हो रही है। इसीलिए क्या होता है, हमारे प्रोसेसर होते हैं तो जितने आपके मेन थ्रेड होंगे उतने कोर प्रोसेसर्स पे वो हैंडल करेगा। अब गाइस इशू ये होता है, हमारी जो ये वाली एरर आती है exception on main thread, task on main thread, तो बेसिकली ये वाली एरर कब आती है, जब हमारा फोन डिटेक्ट करता है कि एक ये डिले होती है गाइस 60 FPS होती है। 60 FPS in the sense ये जो सिंगल यूजर इंटरफेस थ्रेड होता है ये इतने टाइम की डिले बिना किसी डिले के दिखा देगा। लेकिन अगर इससे ज्यादा आप इस पे वो कर दोगे तो जो 60 FPS का जो रन टाइम है ये क्या कर देगा, इसे नहीं ले पाएगा गाइस। एंड बेसिकली अगर इससे ज्यादा ऊपर कंप्यूटेशन हुई तो बेसिकली हमारा ऐप क्या फील होगा कि वो स्टिल है या फिर हैंग हुआ हुआ लगेगा। तो इसलिए हम जो सिंगल थ्रेड होता है उस पर ज्यादातर ट्राई करते हैं कि हम क्या करें गाइस, मल्टीपल प्रोसेस उस पर ना रन करें। एंड इसी का रीजन है एंड इसी का रीजन है कि जब तक हमारी 60 FPS के अंडर रहती है कंप्यूटेशन हमारे फोन पे सिंगल थ्रेड पे, तो तब तक हमें जो लैग फील नहीं होता, चाहे कितनी भी प्रोसेसिंग कर लें हम एक प्रोसेस पे तो हमें लैग फील नहीं होता। जब ये कंप्यूटेशन पावर इससे ऊपर हो जाती है गाइस तो क्या आती है, हमारे एरर आती है। मतलब कौन सी एरर आती है जो अगर इस पे अगर आप अब गाइस ये मेन वाली जो एरर आती है आती कब है, क्योंकि जितने भी हमारे यूआई वाले थ्रेड होते हैं जैसे बटन क्लिक ये सब, ये बहुत फास्ट वर्क करते हैं राइट। लेकिन जो नेटवर्क होता है गाइस, क्योंकि जो हमारे यूआई वाले थ्रेड हो गए जो मेन थ्रेड पे हम यूज करते ही हैं कि मैंने सेट टेक्स्ट कर दिया, बटन क्लिक कर दिया तो ये रन कर लो वो रन कर लो, तो वो basically system to system run हो रहा है। बट जब हमारी Networking की बात आती है गाइस, तो Networking बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, एक तो हमारे इंटरनेट बेस्ड, इंटरनेट की स्पीड बेस्ड है, एंड फिर वो क्लाइंट से सर्वर टाइप रिक्वेस्ट करेगा, फिर उससे डेटा फेच करेगा, तो वो हमारे सिस्टम में नहीं हो रही, वो हो रही है ऑलरेडी कहीं बाहर। तो उसका आप क्या कर सकते हो, टाइम कैलकुलेट नहीं कर सकते। हो सकता है उसके कई सारे क्या है फैक्टर्स हैं जिस पे डिपेंड करती है स्पीड। तो यहाँ पे हो सकता है, अब गाइस जो कंप्यूटेशन पावर होती है यहीं पे हमारी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। जब Networking की बात आती है तो 60 एफ पी एस के ऊपर चली जाती है एंड हमें क्या एरर मिल जाता है कि your app is not responding, do you want to wait और क्लोज इट। तो ये वाली एरर क्यों आती है गाइस, हमारे इसी टाइम पे आती है जब हमारी Networking रिक्वेस्ट क्या कर जाती हैं, जो हमारे ऐसे वाली रिक्वेस्टें होती हैं तो हम फोरग्राउंड पे चलाने लगते हैं बैकग्राउंड की जगह। इसलिए हम क्या यूज करते हैं, एसिंक टास्क यूज करते हैं, मतलब बैकग्राउंड पे रन करना प्रेफर करते हैं। इसीलिए गाइस हम क्या करते हैं, जो हमारा नेटवर्क होता टास्क होता है वो किस पे रन होता है, सेकेंडरी एग्जीक्यूशन थ्रेड पे रन करते हैं। एंड यहाँ पे एक एरर हो गई मुझसे गाइस, ये जो नेटवर्क लास्ट लिखा हुआ है नेटवर्क टास्क है, लास्ट नहीं है टास्क है। Run the network task on the secondary execution thread. अब गाइस सेकेंडरी एग्जीक्यूशन थ्रेड मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, एक होता है मेन थ्रेड, एक होता है सेकेंडरी थ्रेड। तो हमारे जो जितने भी नेटवर्क रिक्वेस्ट होते हैं हम हमेशा क्या फोकस करते हैं कि वो किस पे रन हो गाइस, हमारी सेकेंडरी थ्रेड पे रन हो, ना कि मेन थ्रेड पे। और दूसरा होता है, क्योंकि गाइस हमें क्या चाहिए होता है, अगर बैकग्राउंड में टास्क हो भी रहा है तो हमें यूआई में तो चेंजेस करने ही है, तो हमें चाहिए होता है कि वो सिंक में भी रहे यूआई से, और जो यूआई वाला जो मेन थ्रेड है यूआई वाला भी होता रहे, बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग होती रहे, जब प्रोसेसिंग होके आए तो वो भी क्या कर दे, यूआई में चेंजेस कर दे अपने। एंड ये किसकी हेल्प से करते हैं गाइस, हम अचीव किसकी हेल्प से करते हैं, एसिंक टास्क की हेल्प से करते हैं। तो बेसिकली अगर आप एसिंक टास्क की डॉक्यूमेंटेशन पढ़ो तो सिंपल ये क्या कहेगा, allows you to run a task on the background thread while publishing results to the UI thread. Basically guys इसका मतलब क्या है कि ये बैकग्राउंड में रन भी होता रहेगा और यूजर इंटरफेस में जो उसके रिजल्ट्स हैं बैकग्राउंड के वो दिखाता भी रहेगा। तो यूआई भी यूआई से भी इंटरेक्शन करता रहेगा एंड गाइस बैकग्राउंड में भी चलता रहेगा। तो इससे हमें बेनिफिट क्या होता है कि हमारा ऐप जो है वो फील नहीं होता गाइस कि लैग लैग हो रहा है, राइट, हैंग फील नहीं होता। इससे हमारी जो कंप्यूटेशन पावर होती है वो 60 एफपीएस के अंडर में रहती है। अब अगर हमें यूआई थ्रेड को समझना है गाइस तो एक तरीके से आप ये सोच सकते हो कि हमारा क्या हैंडलर है एंड जो क्या ले रहा है, मैसेजेस ले रहा है लगातार। एंड वो बेसिकली जैसे ही हम मैसेज क्यू जो होती है, मैसेज की क्यू हमारे मेन थ्रेड पे चल रही है एंड उसे हैंडल कर रहा है यूआई। तो बेसिकली गाइस वो चाहे बैकग्राउंड से आए या मेन उससे आए, हमें कोई इशू नहीं है, एज लॉन्ग एज वो जो हमारी मेन मैसेज की क्यू है उससे क्या डिस्टर्ब ना हो। अब गाइस एक चीज और देख लेते हैं, जो हमारी एसिंक टास्क होती है ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, बस थोड़ा और डिस्कस कर लेते हैं। जिन लोगों ने पुरानी वाली क्लास नहीं देखी है या फिर थोड़े और एग्जाम्पल के साथ समझ लेते हैं ताकि थोड़ा सा आपका लोगों को कंफ्यूजन जिन्होंने समझ रखी थी पहले उनका और कंफ्यूजन दूर हो जाए एंड जो नए लोग हैं उनको भी थोड़ा समझ में आ जाए। तो बेसिकली गाइस जो हमारी एसिंक टास्क होती है वो एक जेनरिक क्लास होती है। अब जब मैं कहता हूँ एक जेनरिक क्लास होती है तो बेसिकली जेनरिक क्लास का मतलब होता है कि हमारा जो कंस्ट्रक्टर है उस क्लास का वो क्या होगा, पैरामीटराइज टाइप होगा, मतलब वो पैरामीटर लेता होगा कुछ ना कुछ। एंड हमारा जो एसिंक टास्क का कंस्ट्रक्टर है वो किस टाइप के पैरामीटर लेता है, जावा टाइप के, जावा वर्ल्ड के उसमें लेता है। एंड जब मैं कह रहा हूँ जावा वर्ल्ड के, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जावा वेरिएबल है, यहाँ पे हमारे तीन डॉट शो कर रहे हैं। तो जब मैं यहाँ पे तीन डॉट शो होते हैं हमारे, ये उस वाली प्रोग्रामिंग में, लास्ट वाली Networking वाली प्रोग्रामिंग में गाइस मैंने आपको दिखाया था कि तीन डॉट्स बेसिकली वर्क कैसे करते हैं एंड इसका मतलब क्या होता है। तो बेसिकली ये जो तीन डॉट्स होते हैं गाइस जो पैरामीटराइज टाइप पैरामीटर में हम लगाते हैं, तो ये बताता है कि ये एरे टाइप है, मतलब इसके अंदर एरे टाइप ले रहा है ये। अब ये तो हो गए गाइस हमारे कंस्ट्रक्टर कैसे जेनरिक क्लास वर्क करती है। अब एसिंक टास्क के तीन टाइप्स होते हैं गाइस। तीन टाइप में सबसे पहला टाइप हमारा क्या होता है, पैरम। पैरम बेसिकली क्या होता है, जो सेंड करता है पैरामीटर को टास्क पे एग्जीक्यूशन के टाइम पे। ओके, तो parameter type send to the parameter type send to the task upon execution. Basically क्या करता है, सेंड करता है एग्जीक्यूशन के टाइम पे। फिर उसके बाद आ गया हमारी प्रोग्रेस। प्रोग्रेस बेसिकली क्या दिखाता है गाइस, पब्लिश करता है। अब जैसे अगर कोई हमारी डाउनलोड हो रही है गाइस फाइल, तो जो हमारी लोडिंग दिखाता है राइट, वो कौन दिखाता है, हमारे प्रोग्रेस टाइप दिखाता है। फिर आगे हमारा रिजल्ट, रिजल्ट बेसिकली क्या कंप्यूट करता है, जो बैकग्राउंड में हमारा प्रोसेस हुआ है किसके पैराम एंड प्रोग्रेस में, तो उसका जो रिजल्ट होगा वो कौन शो करेगा, हमारा रिजल्ट टाइप शो करेगा। इसके क्या होते हैं गाइस, हमारे पास फंक्शन होते हैं इस इन तीनों टाइप्स को पूरा करने के लिए। फर्स्ट हमारा फंक्शन क्या होता है, डू इन बैकग्राउंड। तो basically guys do in background जैसा नाम से समझ में आ रहा है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे जो टास्क अभी हम मेन थ्रेड में कर रहे हैं उसे बैकग्राउंड में करने के लिए। ये पूरी बैकग्राउंड की प्रोसेसिंग करता है एंड हमें रिजल्ट देता है। फिर आ गया ऑन प्रोग्रेस अपडेट। ये गाइस अभी हमने डिस्कस कर लिया। ऑन प्रोग्रेस अपडेट कौन सा है, जैसे डाउनलोडिंग हो रही है या फिर कोई और हमारी फाइल प्रोसेस हो रही है, तो उसकी इंफॉर्मेशन कौन देता है हमें, ऑन प्रोग्रेस अपडेट। उससे के बाद एक आता है हमारा ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट और, और एक आता है प्री एग्जीक्यूट। अब guys post execute and pre execute में डिफरेंस ये होता है कि जो पोस्ट एग्जीक्यूट होता है, पोस्ट एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट होने के बाद जो हमारे पास रिजल्ट आता है वो देखता है, जबकि जो प्री एग्जीक्यूट होता है, प्री एग्जीक्यूट हम यूज करते हैं कि अगर हमें यूआई में कोई चेंजेस करने हैं बैकग्राउंड थ्रेड के स्टार्ट करने से पहले। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है सुनने में, तो इसे थोड़ा ग्राफिकली समझ लेते हैं, एक डायग्राम की हेल्प से समझ लेते हैं। बेसिकली मैं कह क्या रहा हूँ एंड इसको एग्जीक्यूट कैसे करते हैं गाइस, एग्जीक्यूट की हेल्प से। ओके, ये हम प्रोग्रामिंग में समझेंगे कि ये एग्जीक्यूट क्या है एंड एग्जीक्यूट कैसे करेंगे इन वाले फंक्शंस को। अब पहले इस देख लेते हैं कि जो, जो हमारा मेन थ्रेड है और यूआई थ्रेड है, ये इन वाले जो फ़ंक्शंस हैं इस पे वर्क कैसे करता है। तो गाइस हमारा सबसे पहले आ गया प्री एग्जीक्यूट। प्री एग्जीक्यूट जैसे इसके नाम से आपको समझ में आ रहा होगा, एग्जीक्यूट होने से पहले प्री। अब जो हमारा ये क्या है, मेन थ्रेड है गाइस, तो यहाँ पे प्री एग्जीक्यूट रन हुआ किससे, यूआई थ्रेड पे, किससे, अपडेशन से पहले। अब आप यहाँ पे देखो अभी हमने बैकग्राउंड टास्क स्टार्ट नहीं करा है। अब मुझे कोई यूआई टास्क पे दिखाना है गाइस बैकग्राउंड से पहले, तो मैं किसे उस पे किस पे रन करूंगा, ऑन प्री एग्जीक्यूट फंक्शन पे रन करूंगा। अब इसके बाद हमारी यहाँ से ब्रांच डिवाइड होती है, एक दूसरी ब्रांच शुरू होती है जो क्या होती है, हमारी बैकग्राउंड थ्रेड होती है। एंड बैकग्राउंड थ्रेड पे अगर हमें प्री एग्जीक्यूट में कुछ नहीं दिखाना, हम क्या स्टार्ट कर सकते हैं, अपना बैकग्राउंड टास्क स्टार्ट कर सकते हैं। तो हमारा कौन सा मेथड रन होगा यहाँ पे या फंक्शन रन होगा, डू इन बैकग्राउंड। तो डू इन बैकग्राउंड का बेसिकली काम क्या होता है कि जो भी हमारे टास्क जो अब हमें मेन यूआई थ्रेड पे नहीं करने, जो नेटवर्क टाइप के या रिक्वेस्ट टाइप के जो हमारे फंक्शन है या टास्क हैं, वो किस में करेंगे हम पूरे डू इन बैकग्राउंड पे। एंड ये जो डू इन बैकग्राउंड है गाइस, आप देख लो एक हमारा मेन थ्रेड अलग चल रहा है, बैकग्राउंड थ्रेड अलग चल रहा है, और इसके मेथड में बस एक जो हमारा प्री एग्जीक्यूट मेथड है वही किस पे चलता है, मेन थ्रेड पे चलता है, बाकी सब किस पे चलेंगे, बैकग्राउंड थ्रेड पे चलेंगे। एंड इसके बाद बेसिकली गाइस हमारे कौन सी पूरी जो पूरा का पूरा जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है कि सिंपली हम क्या, जो अगर पब्लिश प्रोसेस है तो वो हमारे मेन जो यूआई थ्रेड है तो वो उस पर शो करेगा और फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, पोस्ट एग्जीक्यूट आ जाएगा। अब एक बार देख लेते हैं कि पब्लिश प्रोग्रेस कैसे वर्क करता है। तो बेसिकली गाइस अगर मैंने यूआई थ्रेड पे प्री एग्जीक्यूट चल रहा है, राइट, प्री एग्जीक्यूट से किस पे गया, डू इन बैकग्राउंड पे गया। तो डू इन बैकग्राउंड में गाइस हमारा कोई ना कोई प्रोसेस हो रहा है। अब मुझे दिखाना है कि यूआई थ्रेड पे उसकी अपडेट आती रहे कि अच्छा अब टू परसेंट डाउनलोड हो गया, अब टेन परसेंट, अब ट्वेंटी परसेंट। तो वो किसकी हेल्प से करते हैं हम, प्रोग्रेस, पब्लिश प्रोग्रेस मेथड की हेल्प से। एंड बेसिकली हम क्या करते हैं, डू इन बैकग्राउंड से उसकी जो अपडेट होती है वो किसमें भेजते हैं, जो मेन यूआई थ्रेड होता है। ये गाइस फाइनल रिजल्ट नहीं होता है, खाली अपडेशन होता है जो थोड़े थोड़े टाइम में यूआई पे जाके शो होता रहता है। जब इसमें कोई चेंजेस हुए, इसने क्या दिखा दिया, यूआई पे शो कर दिया है। एंड जो हमारा लास्ट स्टेप होता है वो क्या होता है, ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट होता है, जैसे हमने बात करी थी। एंड बेसिकली इसमें शो क्या होता है हमारे ऑन ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट में, क्योंकि ये आप देखो ये किस पे गाइस, हमारे मेन थ्रेड पे है। तो ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट में जो हमारा रिजल्ट होता है, जो हमारे डू इन बैकग्राउंड में होने के बाद गया, वो किस में शो होगा, ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट में होगा। तो ये क्या है, हमारा पूरा थ्रेडिंग का क्या है, डायग्राम है। सबसे इजी डायग्राम है गाइस, इससे ज्यादा इजी एक्सप्लेनेशन इसकी नहीं है कि बेसिकली वर्क कैसे करेगा एंड इसके अलग अलग प्रोसेस क्या है। और आपको अब डिटेल में तब समझ में आएगा गाइस जब हम इसे किसमें चलेंगे, अब एंड्रॉइड स्टूडियो में चल के इसे अप्लाई करेंगे तो आपके थोड़ा बेटर समझ में आएगा। तो अब देख लेते हैं गाइस इसमें क्या क्या चाहिए हमें, क्योंकि हमें कुछ परमिशंस भी चाहिए होंगी। एंड अब क्या कर लेते हैं, एसिंक टास्क को अपने अप्लाई कर लेते हैं किसमें, एंड्रॉइड स्टूडियो में।
तो गाइस हम किसमें आ चुके हैं? अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में आ चुके हैं एंड अब क्या करना है हमें एसिंक टास्क क्रिएट करना है। अब गाइस ये चीज़ हम नेटवर्क में भी डिस्कस कर चुके हैं कि एसिंक टास्क क्रिएट करने के लिए हमें क्या क्रिएट करनी पड़ेगी, एक इनर क्लास क्रिएट करनी पड़ेगी। एंड इनर क्लास बेसिकली होती क्या है, कोई भी एक क्लास जो दूसरी क्लास के अंदर हो, जैसे हमारे नेस्टेड क्या थे, Layout थे, ऐसी क्या होती है यहाँ पे इनर क्लास होती है। तो अब किस पे देख लेंगे गाइस कि कैसे हमें इनर क्लास क्रिएट करनी है एंड कैसे उस पर हम वर्क करेंगे। तो सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर लेंगे, किस नाम से, पब्लिक नाम सोचते हैं गाइस, गिटहब क्वेरी टास्क कर लेते हैं, क्योंकि ये हमारा क्या है क्वेरी के लिए टास्क क्रिएट करें। तो यहाँ पे पब्लिक क्लास आ गई हमारी एंड यहाँ पे इसे नाम दे देते हैं गिटहब गिटहब क्वेरी टास्क। ये कौन सी एक क्लास रखी है हमने जिसका नाम क्या है, गिटहब क्वेरी टास्क। एंड इसका मेन फंक्शनैलिटी क्या होगी गाइस कि ये क्वेरी लिख जो हमारी, हम यहाँ पे ऊपर का देखो मेक गिटहब सर्च क्वेरी में ये हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, नेटवर्क से रिक्वेस्ट कर रहे थे, राइट। तो अब हम ये नेटवर्क से रिक्वेस्ट जो यहाँ कर रहे थे वो आप किसमें करेंगे, इस वाली क्लास में, इनर क्लास में करेंगे। तो मैं किसको कर लूंगा, एक्सटेंड कर लूंगा एसिंक टास्क को। एंड यहाँ पे मेरा क्या आ गया, एसिंक टास्क ये आ गया गाइस। अब आप देख सकते हो यहाँ पे क्या आ रहा है, ये कटा हुआ आ रहा है, राइट। एंड यहाँ पे मैंने क्या लगा दिया, एंगल ब्रैकेट्स लगा दिए, क्योंकि इसमें मुझे क्या देना है, पैरामीटर्स देना है। तो गाइस यहाँ पे अगर आप इस पे करोगे तो बेसिकली क्या लिख के आ रहा है कि एसिंक टास्क इज डेप्रिकेटेड। तो गाइस बेसिकली ये लिख के इसलिए आ रहा है क्योंकि जो ये वाला मेथड होता है हमारा करने का, जो हमारा बैकग्राउंड वाला, अब इसके लिए हम फ्रेगमेंट्स यूज करते हैं एंड थोड़ा डेवलप मेथड आ चुका है। बट मैं अभी भी आपको एसिंक टास्क क्यों बता रहा हूँ, वो इसलिए बता रहा हूँ गाइस क्योंकि पहले हमें बेसिक समझना है। ये अब भी ऐसी चीज़ है गाइस जो पहले ये समझोगे तो आप फ्रेगमेंट्स वाला जो नेटवर्क फ्रेगमेंट्स वाला है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो जब हम इसे ओवरलैप करेंगे तो आपके बहुत बेटर, अगर आपकी ये समझ में आ गया गाइस तो आपके वो बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा एंड आपको कोई इशू नहीं होगा उसमें समझने के लिए। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसके पैरामीटर्स दे देंगे गाइस, क्योंकि यहाँ पे हमारे क्या आएंगे, तीन पैरामीटर आएंगे। एक क्या आएगा मेरा यूआरएल आएगा, तो यहाँ पे मैंने क्या दे दिया, यूआरएल दे दिया एक पैरामीटर। दूसरा पैरामीटर है मेरा यहाँ पे वॉइड, यहाँ पे क्या आ गया, वॉइड आ गया। एंड तीसरा पैरामीटर है हमारा स्ट्रिंग। तो बेसिकली मैंने यहाँ पे तीन पैरामीटर क्यों दिए हैं गाइस, क्योंकि अगर आप सोचो तो एसिंक टास्क में एक तो लेगा वो यूआरएल लेगा, जो हम क्या करेंगे सर्च करना है हमें, राइट। तीसरा गाइस हमें कोई आ, तीसरा जो पैरामीटर है ये किस लिए होता है, जब हमें कोई प्रोग्रेस अपडेट शो करनी है तो वो हम इसमें शो करेंगे नहीं, तो इसके लिए क्या दे दिया मैंने यहाँ पे वॉइड दे दिया। एंड एक चीज़ का और ध्यान रखना गाइस, यहाँ पे जो वॉइड है वो किससे स्टार्ट होगा, कैपिटल वी से स्टार्ट होगा, क्योंकि ये मैंने बहुत डिटेल में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि जो हमारी जेनरिक क्लास होती है उसमें हम हमेशा किससे शुरू करते हैं, कैपिटल से स्टार्ट करते हैं, अपर केस लेटर से स्टार्ट करते हैं। एंड इसका रीजन भी हमने बहुत डिटेल में डिस्कस करा, तो जिसने मिस कर दिया गाइस वो Networking में जाके जेनरिक क्लास में आप देख सकते हो, वहां पे मैंने बहुत डिटेल में इसे एक्सप्लेन करा है। एंड जो हमें रिटर्न चाहिए होगा गाइस, जो हमारे पास क्वेरी आएगी रिटर्न होके सर्च रिजल्ट्स की, वो किस टाइप में आएगी, स्ट्रिंग टाइप में स्टोर होगी। तो यहाँ पे तीसरा पैरामीटर किस लिए है, वो स्ट्रिंग उस क्वेरी को स्टोर करने के लिए। अब गाइस हमें इसका क्या करना है, डू इन बैकग्राउंड वाला मेथड अप्लाई करना है। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, डू इन बैकग्राउंड लिख सकता हूँ। एंड आप देखो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, protected string do in background. ये भी इसे डेप्रिकेटेड दिखा रहा है बट कोई इशू नहीं है गाइस, इसमें टेंशन नहीं लेनी है हमें। अब इसका फॉन्ट थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि बेटर दिखे। एंड ये जो रिटर्न नल है मैं इसे क्या कर दूंगा, कैंसिल आउट कर दूंगा। अब गाइस यहाँ पे आप देखोगे क्या ले रहा है, यूआरएल ले रहा है एंड थ्री डॉट्स है। तो मैंने आपको बताया था जो थ्री डॉट्स होते हैं ये किस लिए दिखाते हैं हमारे, ये बेसिकली एरे की उस कहता है कि ये क्या है, एरे को रेफर करता है कि इसके पैरामीटर क्या है, एरे टाइप है। अब गाइस यहाँ पे एक चीज और, जैसे ये यहाँ पे यूआरएल्स ले रहा है, जरूरी नहीं है यहाँ पे यूआरएल्स ही लो, यहाँ पे आप पैरम्स भी ले सकते हो, यूआरएल्स भी ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे यूआरएल टाइप बना लेते हैं, जो क्या लेगा, यूआरएल लेगा हमारा। तो यहाँ पे क्या आएगा, हम लिख लेते हैं सर्च यूआरएल टाइप का एक वेरिएबल बना, ऑब्जेक्ट बना लिया है यहाँ पे। एंड यहाँ पे हम क्या पास कर देंगे, जो हमारा क्या है, यूआरएल है। यहाँ पे यूआरएल्स आ गया हमारा और इसकी क्या कर देंगे, इनिशिएट कर देंगे वैल्यू को। ये भी गाइस मैं बहुत डिटेल में समझा चुका हूँ कि ये हम ऐसा क्यों करते हैं, पैरामीटराइज क्यों करते हैं। तो जिन लोगों ने मिस कर रखा है तो गाइस सिंपल आप क्या कर सकते हो, Networking में जाके आप इसे कर सकते हो। अब गाइस जो हमारा आगे का प्रोसेस है, यहाँ पे मैंने यूआरएल पास करवा दिया है, स्टार्ट करवा दिया मतलब, ठीक है। अब जो हमें क्या करना है, क्वेरी करनी है। क्या क्वेरी करनी है कि जो हमारा Networking है उससे जो हमारा, जो हमने क्या दी थी गिटहब में जो क्वेरी दी है उसे रन करवाना है, किसमें, एचटीटीपी रिस्पॉन्स में। तो गाइस ये चीज़ हम ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, कर चुके हैं। तो अगर आप यहाँ पे देखो तो स्ट्रिंग गिटहब रिजल्ट्स ये क्या है, यही चीज़ हमें क्या करनी है, यहाँ पे करनी है, क्योंकि सेम ही है गाइस। हमें सिंपल क्या करनी है, अब रिक्वेस्ट करना है अपना जो क्वेरी हम ऊपर कर रहे थे वो क्वेरी अब हमें किसमें करनी है, बैकग्राउंड में करनी है। तो इसलिए हम कौन से उसमें कर रहे हैं, एसिंक टास्क के डू इन बैकग्राउंड में कर रहे हैं। तो यहाँ पे सिंपल जो मैंने ऊपर ऑलरेडी यूज कर चुका हूँ गिटहब सर्च रिजल्ट्स वही यूज करेंगे। एंड यहाँ पे गलत टाइप हो गया एंड एक और गलती इसे सही कर लिया हमने। एंड यहाँ पे क्या आ गया, गिटहब सर्च रिजल्ट्स एंड मैंने यहाँ पे क्या पास कर दिया, नल पास कर दिया है। तो ये तो हो गया हमारा ये। अब क्या करेंगे गाइस, इसमें ट्राई कैच ब्लॉक लगाएंगे। तो सिंपल मैं यहाँ पे ट्राई लगा दूंगा। मुझे क्या करना है, सिंपल वही है गाइस जो हमने ऊपर करा था, कोई डिफरेंस नहीं है। गिटहब जो सर्च रिजल्ट्स थे हमारे वो कर लेंगे एंड इस पे क्या सेट कर देंगे हम, जो हमारा मेथड था, कौन सा, जो get H T T P response from U R L था वो वाला है। एंड यहाँ पे हमारा कौन सा है, सर्च यूआरएल। अब गाइस इस चीज का आप ध्यान रखना, जो हमारे ऊपर यहाँ पे क्या था, गिटहब सर्च यूआरएल, ये क्या दूसरा आ रहा था, यहाँ पे जो हमने यहाँ पे स्ट्रिंग लिया था वो आ रहा था, राइट। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि यहाँ पे हम डायरेक्टली पास नहीं कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे गाइस तो यहाँ पे हम पहले फेच कर रहे थे फिर उसे अप्लाई कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे जब हम एसिंक टास्क को यूज करेंगे तो हम ये वाला जो यूआरएल है गिटहब सर्च यूआरएल है डायरेक्टली पास नहीं कर रहे हैं हम इसमें एसिंक टास्क में। हम क्या कर रहे हैं, फिलहाल अभी हमने यहाँ पे इनिशिएट करा है और किसके थ्रू करा है हमने, सर्च यूआरएल वेरिएबल के थ्रू करा है। अभी इस पर डिस्कस करेंगे कि बेसिकली ये वाला जो यूआरएल है इसमें आएगा कैसे। ओके, तो ये तो हो गया हमारा ये, यहाँ पे ये सेट हो चुका है।
यहाँ पे गाइस हमारी क्या आ रही है, एक एरर आ रही है, क्या कह रहा है, एक्सेप्शन। तो बेसिकली हमें यहाँ पे एक्सेप्शन कैच करना पड़ेगा। तो simple input out, input output exception है, तो मैं यहाँ पे Input आउटपुट एक्सेप्शन ले लूंगा एंड इसे क्या करवा लेंगे, कैच करवा लेंगे सिंपल यहाँ पे। एंड इसे सिंपल मैं क्या कर दूंगा, प्रिंट स्टैक ट्रेस कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमारा प्रिंट हो गया है। एंड रिटर्न क्या कर दूंगा मैं यहाँ पे, हमें रिटर्न क्या करना है जो हमारा रिजल्ट है ये वाला गिटहब सर्च रिजल्ट्स, राइट। तो मैं ये क्या कर दूंगा, रिटर्न कर दूंगा। यहाँ पे सिंपल क्या आ गया, हमारा रिटर्न आ गया। एंड ये हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया किसका, जो हमने एसिंक टास्क सेटअप किया था। अब गाइस इसमें ये चीज़ समझने गया सिंपल, इस एसिंक टास्क में हम एक ही इसका कॉल बैक मेथड यूज कर रहे हैं एंड वो कौन सा कॉल बैक मेथड है, बैकग्राउंड वाला। अब इसको गाइस ये हमारा अभी क्या हुआ है, खाली सेटअप हुआ है, हमने इसमें कुछ अभी इसे कनेक्ट नहीं करा है। किससे, हमारा जो मेकअप मेक गिटहब क्वेरी मेथड है उसमें कोई सेटअप तो नहीं किया है अभी। तो गाइज ये हमारा जो क्या था, जो नेटवर्क रिक्वेस्ट कर रहा था यूआरएल के लिए, अब वो वाला लॉजिक क्या है मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो मेरा जो मेक गिटहब सर्च क्वेरी वाला मेथड था, इसमें ये वाला क्वेरी वाला जो लॉजिक था, अब मुझे इसकी ज़रूरत है नहीं, तो मैं इसे क्या कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा, क्योंकि अब मुझे क्या करना है, एसिंक टास्क यूज़ करना है। तो गाइज इसके लिए मैंने आपको बताया था एक एग्जीक्यूट कमांड थी हमारी जो यूज़ करते हैं हम। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या यूज़ कर सकता हूँ, GitHub query task dot execute, और इसमें एग्जीक्यूट होगा क्या हमारा, अब एग्जीक्यूट होगा गाइस क्या, जो हमारा गिटहब सर्च यूआरएल था। तो सिंपली मैं यहाँ पे सर्च यूआरएल Input कर दूंगा। अब यहाँ पे तो क्या एरर आ रही है गाइस, दो एरर आ रहे हैं। एक तो मेरी यहाँ पे एक गलती हो गई कि मुझे यहाँ पे इंस्टेंस क्रिएट करना है, ओके। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये हो गया। एंड इंस्टेंस कैसे क्रिएट करते हैं, अब भी क्या आ रहा है, नेवर एक्सपेक्टेड, राइट। तो यहाँ पे न्यू इंस्टेंस कैसे क्रिएट करते हैं आप, सिंपल न्यू लगा के यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या इंस्टेंस क्रिएट कर लिया इसका, किसका, अपनी क्लास का। तो सिंपल मैं यहाँ पे इंस्टेंस क्रिएट करके क्या कर दिया मैंने, एग्जीक्यूट कर दिया एंड उसमें गिटहब सर्च यूआरएल पास कर दिया। अब बेसिकली यहाँ पे गाइस हो क्या रहा है, हमारा सब सेटअप हो चुका है। अब सिंपल क्या होगा, जैसे ही यहाँ तक का तो गाइस हम लोगों ने समझ रखा था कि क्या हो रहा था, राइट। अब क्या होगा, जो हमारा गिटहब सर्च यूआरएल था वो किस में आया, हमारे एसिंक टास्क में आया। किस में रन हुआ, हमारे एग्जीक्यूट मेथड में रन हुआ। एग्जीक्यूट मेथड किस पे गया, हमारे गिटहब क्वेरी टास्क में गया, जिसका हमने क्या कर रखा था, इंस्टेंस क्रिएट कर रखा था। एंड बेसिकली वो किस में गया, हमारे डू इन बैकग्राउंड में गया। तो इसमें गिटहब सर्च यूआरएल में ऑलरेडी गाइस क्या था, हमारा यूआरएल अवेलेबल था, जो किस में गया, यूआरएल में गया। एंड गाइस यूआरएल को कैसे पता कि कौन सा यूआरएल है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखो तो गिटहब सर्च यूआरएल ऑलरेडी हमने क्या यूआरएल टाइप का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रखा था। तो यूआरएल क्या ले रहा है, यूआरएल टाइप का ऑब्जेक्ट ले रहा है। तो सिंपल हमने इसीलिए यहाँ पे क्या करा है, इसे इनिशियलाइज करा था गाइस। फिर इसके बाद मैंने गिटहब सर्च रिजल्ट जो क्वेरी वाला था, जो हमने ऊपर कर ही रखा था वही कराएगा। इस, इसके नीचे प्रोसेस पूरा सेम है। सिंपल क्या हुआ, यहाँ पे गाइस हमने क्वेरी करी एंड उसने क्या दे दिया, रिटर्न दे दिया गिटहब सर्च रिजल्ट्स में। तो गाइस वही पूरा प्रोसेस है, बस अब क्या कर रहे हैं हम इसे एक इनर क्लास लगा के उसे क्या कर रहे हैं, बैकग्राउंड में कर रहे हैं, ना कि फ्रंट एंड में। तो अब आप इसे रन करोगे गाइस तो हमारी एरर नहीं आएगी। ओके, कौन सी मेन थ्रेड एक्सेप्शन वाली एरर अब नहीं आएगी, क्योंकि अब क्या कर रहे हैं हम बैकग्राउंड में रन कर रहे हैं। लेकिन गाइस अगर आप यहाँ पे देखो सब कुछ हमने सेटअप तो कर दिया है, राइट, लेकिन आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन होना चाहिए कि हमने सब कुछ तो कर लिया, प्रोसेस कर लिया, लेकिन हमने जो हमारा क्या था, जो डिस्प्ले था, राइट, जिसमें हम किसमें डिस्प्ले करवाए थे, M search result text view में हम सेट करवाना था, राइट। तो यहाँ पे आप देख, आपको कहना चाहिए हमने सेट तो करवाया ही नहीं, क्यों नहीं करवाया? एंड अगर सेट नहीं करवाया तो बेसिकली गाइस हमें दिखेगा भी नहीं रिजल्ट, राइट। तो गाइस इसके लिए अभी हमने क्या करा, पहले उसे कैलकुलेट करा बैकग्राउंड में, फिर एग्जीक्यूट मेथड से उसे एग्जीक्यूट तो कर दिया, लेकिन अभी हमने सेट नहीं करा है, मतलब शो नहीं होगा अभी। अभी सिर्फ हमने उसकी एग्जीक्यूशन पूरी करी है, शो नहीं करा है। तो शो करने के लिए गाइस एक दूसरा हमारा मेथड था, अगर आपको याद हो तो, तो वो था पोस्ट एग्जीक्यूट। पोस्ट एग्जीक्यूट मतलब एग्जीक्यूट होने के बाद क्या होना चाहिए। पोस्ट एग्जीक्यूट में क्या था गाइस, जो ऑलरेडी हमारा प्रोसेस हो चुका है एंड अब उसका जो क्या मिला हमें, रिजल्ट मिला, उसके साथ हमें क्या करना है। तो हमें जो ये रिजल्ट है गाइस, रिजल्ट तो मिल चुका है, अब हमें उस पर क्या करना है, पोस्ट एग्जीक्यूट भी लगाना है, ताकि हमें उस रिजल्ट का कुछ वो भी मिले कि उस पर वर्क क्या होगा। तो सिंपली गाइस मैंने यहाँ पे कमेंट ऐड कर दिया है कि अब हमें क्या करना है, पोस्ट एग्जीक्यूट वाला मेथड लगाना है यहाँ पे। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या लिख दूंगा, पोस्ट एग्जीक्यूट मेथड। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो अपने आप क्या क्रिएट हो चुका है, ओवरराइड मेथड क्रिएट हो चुका है। एंड यहाँ पे प्रोटेक्टेड वॉइड है। वॉइड क्यों, क्योंकि इसका कोई क्या नहीं है, रिटर्न टाइप वो नहीं है गाइस, हमें कोई आउटपुट शो नहीं करना है इस पे। एंड आप इसमें देखो गाइस ये क्या ले रहा है, स्ट्रिंग एस ले रहा है, राइट। अब गाइस यहाँ पे आपको सोचने की बात ये है, क्योंकि ये एक स्ट्रिंग टाइप ले रहा है, तो मैंने क्या बताया था आपको कि जो हमारा ये गिटहब सर्च रिजल्ट्स है ये बेसिकली क्या है, एक स्ट्रिंग टाइप है। अगर आप यहाँ पे देखो हमने इसे क्या करा था, यहाँ पे इस वेरिएबल को किस टाइप को बनाया है हमने, स्ट्रिंग टाइप का। तो ये रिजल्ट स्टोर कर रहा है किसमें, टेक्स्ट व्यू में स्ट्रिंग टाइप के। तो गाइस यहाँ पे ये स्ट्रिंग टाइप यहाँ पे क्या ले रहा है, पोस्ट एग्जीक्यूट में यही वैल्यू लेगा ताकि ये क्या कर सके, दिखा सके। तो यहाँ पे अब हमें कौन सी, अब एस तो नहीं है गाइस हमारी, क्या दिखाना है हमें, गिटहब सर्च रिजल्ट्स में है हमारा सारा डेटा। तो मैं यहाँ पे सिंपल क्या पास कर दूंगा, गिटहब सर्च रिजल्ट्स। यहाँ पे मैं सिंपल टाइप कर दूंगा सर्च, या फिर आप सिंपल क्या कर सकते हो, यहाँ से ऊपर से कॉपी भी कर सकते हो एंड सिंपल यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। अब इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना है गाइस, हो सकता है जो हमारे गिटहब सर्च रिजल्ट्स हो ये क्या हो, नल हो, मतलब हमारा यूआरएल आया ही नहीं हो। और क्योंकि इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है कि जैसे अगर ये ट्राई हमारा यहाँ पे गिटहब सर्च रिजल्ट्स हमने क्या करा था, नल करा था, राइट। तो अगर ये जो ट्राई ब्लॉक है ये चला ही नहीं, राइट, मतलब इसमें कुछ ना कुछ एरर आई, हमारा यूआरएल
या तो नल होगा या कोई एरर आई तो एक्सेप्शन कैच कर लेगा उसे, या फिर गिटहब सर्च रिजल्ट्स में क्या आएगा नल। तो गाइज अब यहाँ पे अगर हमारा स्ट्रिंग में क्या है, गिटहब सर्च रिजल्ट्स में नल है, तो हमें एक यहाँ पे कंडीशन भी लगानी पड़ेगी जो नल स्टेटमेंट को भी हैंडल कर सके। तो यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, इसके लिए हम इफ कंडीशन का यूज कर सकते हैं एंड कंडीशन लगा सकते हैं कि अगर नल हो तो बेसिकली क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं GitHub search results not equals to null, और यहाँ पे क्या यूज करेंगे, एंड लॉजिकल ऑपरेटर यूज करेंगे। यहाँ पे क्या यूज करेंगे, GitHub search results is equal किसके, ब्लैंक स्पेस के। अब गाइस इसमें क्या है, अगर हमारा नल भी नहीं होगा और एम्प्टी स्पेस भी नहीं हो, सिर्फ तब, तब क्या होना चाहिए हमारा, जो हमारा कौन सा था गाइस ऊपर देख लेते हैं कौन सा सर्च बॉक्स था, M search result text view. तो यहाँ पे हमारा इस पे सेट कर देंगे M search result text view. Okay, इसे लेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, सेट टेक्स्ट करेंगे। कौन सा वाला करेक्टर चूज करना था गाइस हमें, यहाँ पे मैंने आई थिंक ओके करेक्टर ही चूज करा था। और हमें क्या सेट करना है गाइस इस पे, जो हमारा गिटहब सर्च रिजल्ट जो स्ट्रिंग था हमारा वो सेट करना है। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, इसे सेट कर देंगे गिटहब सर्च रिजल्ट्स। एंड यहाँ पे क्या इस क्या हो गई हमारी पूरी हो गई है अब क्वेरी। अब यहाँ पे गाइस इस, इस वाले स्टेटमेंट को आप सही से देख लेना, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो हमारा जो गिटहब सर्च रिजल्ट्स है वो या तो होगा नल, जैसे मैंने ऊपर बताया आपको कि यहाँ पे स्ट्रिंग क्योंकि हमने नल दिया है तो नल होगा, या फिर क्या होगा उसमें व्हाइट स्पेस होगी, बेसिकली एम्प्टी स्पेस होगी, एम्प्टी होगा वो, तो वो वाली कंडीशन है। अगर इन दोनों कंडीशन में से कोई सी भी कंडीशन ना हो, मतलब हो उसमें गिटहब सर्च रिजल्ट में कोई स्ट्रिंग हो, तब हम क्या करेंगे बेसिकली इसे सेट कर देंगे। तो अब गाइस जब हम इसे रन करेंगे तो बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ, पहले बैकग्राउंड में टास्क हुआ, वो कहाँ गया, यहाँ गया एग्जीक्यूट पे, इसने एग्जीक्यूट करा और फिर जो हमारा ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट है बेसिकली उसने क्या कर दिया गाइस, सेट कर दिया। और क्या सेट करा, जो हमारा स्ट्रिंग की वैल्यू थी। तो गाइस हमारा ऐप कुछ ऐसा दिख रहा है इस टाइम पे। अगर जैसे मैं कोई यहाँ पे क्वेरी Input करूँ, ओके, एंड सिंपल सर्च के बटन पे क्लिक करूँ तो थोड़ा सा हमें टाइम लग रहा है इसे सर्च करने में। एंड जैसे ही ये सर्च होगा हमारे पास क्या आ जाएगा, एक रिस्पॉन्स आ जाएगा गाइस थोड़ी देर में। और जैसे ये आ चुका है, ठीक है, ये क्या है, एक अभी फेक क्वेरी थी गाइस, इसमें अभी हमने कुछ सर्च नहीं करा। एंड इसमें एक चीज़ और गाइस, अगर आप देखो ये जो हमारा सर्च होके आया राइट, ये अभी जेसन के फॉर्म में आया है, जेसन के फॉर्म में आया है। एंड हमने इसे क्या नहीं करा है अभी, सॉर्ट आउट नहीं करा है कुछ, इसमें से हम क्या नहीं कर रहे, कोई एक्सट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं इंफॉर्मेशन, राइट। ये सिंपल जैसा हमारी इंफॉर्मेशन थी हमने वैसे ही फेच कर लिया। तो ये क्या है, अभी एक प्रॉब्लमेटिक वाली बात है। एंड ये तो हो गई गाइस एक प्रॉब्लम। इस चीज़ को हम दूसरे उसमें देखेंगे, दूसरे ऐप्स में, कि इस चीज़ को कैसे सॉल्व करना है, कि कैसे हमारे जो जेसन का डेटा है उसे कैसे हमें एक्सट्रैक्ट करना है। दूसरी लेकिन इसमें एक इशू की बात और है गाइस कि ये है अभी हमने इसे परफेक्ट कंडीशन में टेस्ट कर लिया कि नेट है हमारा एंड हमने टेस्ट करके देख लिया। उस कंडीशन में क्या होगा, अगर नेट नहीं होगा एंड हम उसमें सर्च क्लिक करें तो हमारे पास कोई डेटा आएगा भी नहीं, राइट। तो एक वो कंडीशन और चेक कर लेते हैं, क्योंकि गाइज अभी तो हमारे पास परफेक्ट कंडीशन है तो हमारी एक्टिविटी भी शो हो रही है, सारी चीज़ें सही से वर्क कर रही हैं। बट जब हमारे पास नहीं होगा इंटरनेट कनेक्शन, सही से उसकी फंक्शनैलिटी वर्क नहीं करेगी, तो क्या होगा हमारे लिए ये प्रॉब्लमेटिक वाली बात है, क्योंकि वो वहाँ पे कुछ शो नहीं करेगा और डेटा भी हमारे पास नहीं आएगा। तो आप किस पे चलते हैं, एंड्रॉयड स्टूडियो पे चलते हैं और इन चीज़ों का इम्प्लीमेंटेशन देख लेते हैं कि अगर हमारा इंटरनेट ना हो तो उस सिचुएशन में हमारे ऐप में क्या इम्प्लीमेंटेशन करें कि वो शो करे कि अच्छा एरर मैसेज शो करें। तो गाइज यहाँ पे आ गया किसमें, अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में। एंड सबसे पहले अब गाइज मुझे क्या करना है, एक एरर मैसेज शो करवाना है, राइट। क्योंकि अगर हमारे ऐप में नहीं है इंटरनेट तो उसे जैसे ही हम क्लिक करें सर्च पे, वो क्या दिखा दे, एरर मैसेज दिखा दे कि नो इंटरनेट इज अवेलेबल और it's fail to retrieve information error, ऐसा कुछ, ओके।